हेलो एंड वलकम गाइज बाकस्तान वर्स जिम्बावे पहला टी-20 मैच जिसका आगाज अब से कुछ ही लम हाद के बाद होने वाला है और आज जो है वो दोस्तों एक बड़िया मैच, एक अच्छा मैच होते हुए उन्रण टीम्स के दर्मयान हमें देखाई देने वाला है जहां पर बाद बारी हैं दोनों टीम्स के दर्मयान होने वाले इस कहलीजे के पहले T20 मैच की जहाँ पर एक अच्छा एक्साइटिंग मैच जो है वो गाइज होता हुआ देखाई देगा इन दोनों टीम्स के दरम्यान टॉस जो है वो गाइज मैच का हो चुका है और टॉस को विन कर लिया है टीम जिमबाववे ने और उन्होंने इस मैच के अंदर टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला कर लिया है जी हाँ गाईज टॉस के अब्डेट जहाँ आ चुकी है जहाँ पर जिम्बाववे के टीम ने आज किस मैच के टॉस को विन कर लिया है और हुनों ने टॉस को जीते हुए इस मैच के अंदर पहले बैटिंग करने का फैसला किया है और अब देखना होगा कि ऐसा फैसला जो है उनका ये साबित होता है जहाँ पर एक इंटरस्टिंग एक बड़िया मैच जो होता हुआ हमें दिखाई देगा इन दोनों टीम्स के बीच आपके स्पोर्ट कर रहे हैं इस मतलिक आप बता सकती है जहाँ पर राज याद रहे दोस्तों के जिम ने टॉस को विन किया और उन वो इस मैच के अंदर आप कह सकते हैं कि 40% हैं कि वो इस मैच को विन करें बरहल ये क्रिकेट है गाईज और क्रिकेट के अंदर कुछ भी हो सकता है so that's why we will see and witness के कौन से टीम जो है वो इस मैच को विन करती है जहाँ पर राब मैच का टास जो है वो गाईज सोच का है और टा जिंबाबवे ने और रुणों ने पहले बैटिंग करने का फैसला किया है दोनों टीम टीम के लिन क्या है यह जानने के लिया अब तमान दोस्तों को हमारे साथ ही रहना होगा चैसे ही दोनों टीम की लिन में आपको कह लीजे कि आपके साब आज आएगी तो मैस सप्टलिंग 11 के बारे में भी आपको बता दूगा जहाँ पर एक इंटरस्टिंग मैच एक बड़या मैच होता हुगा आमें दिखाई देगा जिंबाबवे के टीम ने याद रहे दोस्तों के टॉस को विंद कर लिया और तोस को विंद करते हुए पहले बले बादी करने का फैसला के लिया है आज के समयाच के अंदर रंड उनका ये फैसला याकिनी तोर पर एक बेहतरीन फैसला जो है वो साबित हो सकता है हारी लाल सर हमार साथ मौजूद है और नेक्स दोनों टीम्ज कीपने लेखने के बारे में बता दूँ के दोनों टीम्ज के अंदर कॉन कॉन से प्रियर्ज शामिल हैं याद ऺहे दोस्तों कि याद रहे कि ये मैच जो है वो खेला जा रहा है रावल पिंडी इंटरनेशल क्रिकेट स्ट्रेडियम से मैच जो है इन दोनों टीम्स के देमान जारी है जहां पर आज मैच के स्टाइट्स के बारे में आपसे मैं इन्फरमेशन को शेर कर देता हूँ कि मैच के स्टाइट्स जो है मैं आपके साथ शेर कर देता हूँ जहां पर टॉस को विंड करते हुए यहां पर टीम जो है वो जिंबाबे ने उन्होंने बैटिंग पहले करने का आपका एसला कर लिया है और आपके हैल से कौन से डी माच के स्टाइट्स को विंड करेगे तीसरे मैच के गाईज अगर हम बात कर लेते तो तीसरे मैच सूपरवर में गया जहां जिंबाबबे के टीम ने इस मैच को विंड किया और विंड करते हुए पाकिस्तान की टीम को पीछे बिचाड दिया यहां पर बारी है कि मैं आपके साथ दोनों टीम के स्टाइट्स के बारे में शेर करूँ कि दोनों टीम के पिछले 5-5 मैचेज के अंदर जो है वो पर्फरमिंस क्या है तो यह जानने के लिए भी आप तमांग दोस्त हमाज साथ ही रहेगा जहां पर रहा अगर हम बात कर लिते हैं guys toss की तो toss हो है वो इस match का हो चुका है Zimbabwe के team ने जो है वो toss को win कर लिया है और toss को win करते वो पहले batting करने का फैसला किया है first of all जैसे ही कोई दोनों teams की plan 11 मेरे सामने आ जाएगी तो दोनों teams की plan 11 के बारे में मैं भी आपको बता दुगा लेकिन first of all आप जो है वो जान लीजिए आज किस match के stats को important stats को जान लीजिएगा के performances क्या रहने वाली हैं और key player क्या रहेंगे जी बिल्कल गाइज key player जो है वो कौन-कौन से रहेंगे आज किस match के अंदर जहां पर first of all अगर हम बात कर लेते हैं guys पाकिस्तान की team ने पिछले 5 में से तीन matches को जीत रखा है और एक match को ज़के अगर हम बात कर लेते हैं जमबाबे की तो उने पिछले 5 में से तीन matches को हार रखा है दो matches को उन्होंने win-र रखा है team stats की यहां पर और पिछले दो साल के अंदर जो रिकार्ड्स हैं वो कुछ यू है कि अरे भाई ये क्या रिकार्ड्स है आजी दोस्तो चार मैचेज पिछले पांच दो साल के अंदर पाकिस्तान ने जीत रखे हैं जबके पांच मैच जिम जिम्बावे ने जीत रखे हैं पहले बैटिंग कर चांसेज 29% रहते हैं जबके बाद में बैटिंग करते हुए आकसान के जो है वो कह लीजे के चांसेज 25% रहते हैं जिम्भावे की बाद कर लेते हैं इस तो जिम्भावे के पहले बलेबादी करते हुए चांसेज जो है वो रहते हैं 25% जबके बाद में अगर वो चेस करते है तोटल को तो फिर उनके चांसे बढ़कर 40% हो जाती है जहाँ पर रावल पिंटेंट इंटरनाशनल क्रिकटर स्टेडियम से मैच जो है वो इन दोनों टीम्स के दर्मयान अब खिला जाएगा और दोनों टीम्स के प्लिंग 11 जैसे ही मुझे शो होती है तो मैं आपको बता लेगा 35 दोस्ते हों है वीडियो को लाइक कर चुके हैं बहुत बश्यों कि आपका साथ रहने के लिए वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब करने के लिए लाइन अप नहीं आई तो भाई मेरे लाइन आप पा चुकी है लाइन आप के बारे में भी आप जो है वो आप संवेगा तो इसर भजेसे कह सकते हैं आपके इतना ज्यादा जो है वो इसका शोर और वन जो है वो इस मैच के लाइन दर हमें होता रिखाई नहीं दे रहा बरहल पाक्तानकी टीम के अंदर जो प्लेयर इंकलूड रहेंगे उनके नाम पहले आपके साथ करता हूँ पर जिबाबवे के प्लेयर के बारे में भी हम वह बात कर लेंगे विलकल गाइज सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाक्सान की तो पाक्सान की टीम के अंदर जो प्लेयर राज रहने वाले हैं उनके दाम कुछ यूँ है फखर जमान ओपनिंग करते हुए हमें फखर जमान टीम पाकस्तान का हिसा रहने वाली हैं और लेफ्टर अंडर प्लेयर हैं पहला वणे मैच जो है उनको खिलाया गया था और वंडेय मैच के अंदर निकी परफॉमेंस इतनी अची नहीं रही थी और जल्दी ही आउट हो गये थे ये पहले वंडेय मैच के अंद मुहम्मद हफीज की दोस्तों अगर हम भात कर लेते हैं तो अरे बाबर आजम कपता टीम का हिस्सा है कपता नहीं करेंगे आज नमबर तीम पर हैदर अली जहा है वो टीम का हिस्सा रहने वाले है तमाम दोस्त जो भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं बरहल कोई बाप नहीं बाबर आजम की पॉजिशन जो है वो आज़ी ओपनर ठीक है तो इसलिए बाबर आजम को आप आज़ी ओपनर खिला सकती है आज के इस मैच के अंदर और वो कप्तान है अपनी टीम के और यकिनी तोर पर वो बड़े रंज को बनाने की कोशिश करेंगे नमबर वन पर रहेंगे बाबर आजम चैप्टम रहेंगे अपनी टीम के हैदर अली जो हो नमबर तीन पर रहने वाली है जाए जार रही बात हैदर अली की तो क्या ही बड़िया प्लेयर है यह PSL से इनको select किया गया है और PSL के अंदर इनकी performance का माल दमाल की रही दोस्तों यहाँ पर इनको इसी कारण इसी वज़ा से जो है वो टीम पाकिसान का हिस्ता बनाया गया है और अब देखना होगा कि आज किस मैच के अंदर इनकी performance कैसे रहने वाली है हैदर इनकी नमबर तीन पर खेलेंगे अग्रेसिव खेलते हैं और तेज खेलते हुए दूस्तों टीम को तीम के कह लिजे के मैच से आते ही बाहर करने की इसलाहियत रखते हैं यह प्लेयर रेंड रही बाद इनके बाद आनेवल प्लेयर की गाइस तो वो होगे नन अदर देन मुहमद हफीज जो के नमबर चार पर टीम के अंदर शामिल होगे और मुहमद हफीज को दुबारा से चांस दिया गया है टीम के अंदर वनडे सीरिस याद रहे के आई थिंक उन्हें वनडे मैचे से रिटार्मेंट ही ले रखी है तो अब मुहमद हफीज जो है वो गाइस हमें आज के इस मैच के अंदर खेलते वो दिखाई देंगे और रही बात मुहमद हफीज के बाद आने वाले प्लेयर की तो वो होंगे बला कौन वो होंगे गाईस नंबर पांच पर मुहमद रिजवान सर्फराज जहमुद को टीम का हिसान नहीं बनाया गया तो इस वज़ा से एक है लीजे कि यहाँ पर मुहमद रिजवान जो है वो टीम का हिसा रहेंगे और अब देखना होगा कि रिजवान की बले बादी और परफॉर्मेंस आज के इस मैच के अंदर कैसी रहने वाली है आपका 74 दोस्तों है वो टीम का हिसा रहने वाली है और हफीस के बाद अगर हम बात कर लीते हैं अंगले प्लेयर की तो वो होंगे मुहमर रिजवान विकेट केपिंग करेंगे यार मुहमर रिजवान की परफॉर्मेंस मुझे बिलकुल भी अच्छी नहीं लगी थी जो मैचेस हुए थे ना वंडे मैचेस उनके अंदर इनकी परफॉर्मेंस जरा बराबर भी अच्छी नहीं थी बरहल क्या कर सकते हैं टी है वो कह लीजे के यहां पर जो मैच हुआ था ना लाइक वंडे मैच आखरी वंडे मैच के अंदर इन्होंने इतना बड़िया परफॉर्म नहीं किया था और अब देखना होगा कि इनके परफॉर्मेंस कैसी रहती है हमार साथ हमारा गेमिंग चैनल मौझूद है मुझारबानी गुड बॉलर है हां जी पिछले मैच के अंदर उन्होंने साथ विकर्स को जब उकल मिला कर अपने नाम किया था और अब देखना होगा कि उनके परफॉर्मेंस कैसी रहेगी और रही बात मौहमर रिज्वान की गाईज तो रिज्वान के बाद खुश दिल शा के अंदर आपको लिंक मिल जागा और रही बात जाईज इसके बाद आने वाले प्लेयर के तो वह होगे फाही मश्राफ मिडल ओडर में खेलेंगे ये प्लेयर और टीम के अंदर टबदीलियां के गई है टीम के अंदर जो हैं हो गाईज कुछ ना कुछ चेंजिस के गए है और अब देखना होगा कि कैसे चेंजिस यहां पर साबित होते हैं टीम पाकिस्तान के अंदर यहां मुहमद अफीस के बाद मुहमद इज्वान हुश्दिल शाफ वही मश्राफ वहाब र्याज को टीम के अंदर रखा गया है वहाब र्याज के बारे में दोस्तों अगर हम हो गयाज टीम का हिस्सारे रहने वाली हैं राजस miser के बारे में वाली है तो दोस्तों यह रहने वाली है टीम पाकस्तान की अपके साथ SHARE कर चुका हो और अब बारी है के टीम Zimbabwe को भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँ कि जिम्बाबवे के टीम के अंदर भी जो हैं वो कौन-कौन से प्लेयर शामिल है लेकिन तब तक तमान दोस्ट जो हैं वोडियो को लाइक करते जाए और चैनल को सब्सक्राइब कर दें चाहिए नहां पर जिम्बाबवे के टीम के दोस्तों अगर हम बात कर लेते तो जिम्बाबवे के टीम के अंदर चीम उचाबाबा जो हैं वो क्याप्टन होंगे और एजी ओपनर खेलते हुए में दिखाई देंगे और महम्मद इस्नयान को टीम के अंदर खिलाया गया है देखना होगा कि उनकी परफॉर्मस कैसी रहेगी और आज जो हो दोस्तों टीम के अंदर उस्मान कादिर को खिलाया गया है तो ये एक अच्छी खबर रहेगी टीम जी बिलकल आईज ये एक बहुत अच्छी खबर रहेगी टीम पाकस्तान की इस प्लेयर के लिए उस्मान कादिर के लिए नए प्लेयर को टीम के अंदर शामिल क गया है रियान बुर्ट को जो के सेकंड ओपनर के तौर पर खेलते वह दिखाए दिंगे ब्रांचारी की जगा पर इनको जह वो टीम के अंदर शामिल के आ गया है एंडर रही बात इसके बाद अन्विल्यम्स और सीन विल्यम्स जो है वो गाइज उन्होंने सैंचरी बनाई थी लास्ट वंडे मैच के अंदर और अब देखना होगा कि इस मैच के अंदर इनके परफॉमेंस कैसी रहने वाली है वो इसले मदवीर जो है वो टीम का हिस्सा रहने वाली है एक और बड़ा नाम टीम जिंबावे का जिन्होंने आज अपना डेब्यू करना है T20 मैच के अंदर पाकिसान के खिलाफ शायद और देखते हैं इनके परफॉमेंस कैसी रहती है इस मैच के अंदर एंड मदवीर के बाद जो प्लेयर टीम का हिस्सा रहने वाली है वो है सेकंदर रदा बाट पाकिसान से ही इनका अरबानी टीम का हिस्सा है और मुझा रबानी के साथ जो है वो गाईज टीम के अंदर रिचर्ड नागा राबा जो है वो टीम का हिस्सा रहने वाली है तो गाईज ये रहने वाली है टीम पाकिसान की टीम जिंबाबे के प्लेंग लेमन और रही बात यहां पर टीम के स्ट तो ग्राउंड के स्टाइट्स के बारे में भी आपको मैं शेयर कर देता हूं कि अब तक कितने रंज बने हुए है और इम्स के पर्फॉर्मेंस क्या रही है गाईस तो सबसे पहले अगर हम बात कर लेते ही हैं आपर फंटसी इंसाइट्स की यानिके इस ग्राउंड के तो यानिके इस मैच के तो 60% चांसेट टीम पाकिसान इस मैच को विन करेगी और 40% चांसेट टीम सिंबावी को विन करेगी तो प्लेंग 11 के बारी में आपको बता दूँ के हैदर अली जो है वो एस दिविपनर खेलते हुए में दिखाए दिगे आज किस बलके ऐसे सेकंड बंडाउम की पॉजिशन पर जो है वो यह प्लेयर हमें खेलते हुए दिखाए दिगे और अलर सीन के परफोएंस कैसी रहती ह जो हो गाईस इस मैच का होचका है जना पर रब देखना होगा के सिचुएशन इस मैच के क्या रहने वाली है और जिबादे के अगर हम दूसरे प्लेयर के बाद कर लेते हैं तो वो होंगे आलर रौंडर प्लेयर सीन विलिम्स जिन्होंने पिछले मैच के अंदर ताबर तो पाकिस्तान की टीम ने तीन मैच को विन कर रखा है एक मैच को उन्होंने लोज किया हुआ है और रही बात टीम जिम्बावे की तो उन्होंने दो मैच को विन कर रखा है तीन मैच को उन्होंने लोज कर रखा है जहां पर अब मैच का आगाज होने वाला है टॉस को जीत लि काफ फैसला कर लिया है इस मैच के अंदर पाकस्तान ने दो साल के अंदर पिछले दो साल के अंदर चार मैचेस को विन किया हुआ है इन जम्बावे ने पिछले पांच दो साल के अंदर पांट मैचेस को विंका रखा है पिंडी क्रिगेटर स्टेडियम से यह मैच जो है वो दोनों टीम्स के दर्म्यान अब शुरू होने बाला है जहां पर अगर हम बात कर लेते एक दफा फिर इन दोनों टीम्स की प्लिंग लवन की जाई है जो प्लिंग लवन की वो तीम का ही सा रहने वाली है I'm वो टीम का ही सरे रहने वाली हैं और ब्रेंडन टेलर नवर तीन पर खेलेंगे वन डे हैं जो है वो मैच्श के अंदर एक सेंचरी उन्होंने लघार की है और बहुत यह बड़ाई परफ चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दोस्त का important सवाल आया है कि match का आगाज कब होगा तो बाई मेरे match का आगाज जो होने वाला है कुछी समय जो है वो हो यानि कि कुछी वक्त जो है वो match का आगाज होने में मजीद बाकी है लगबग और toss की बात कर लेते हैं तो toss को win कर लिया है team zimbabine और toss को जीते हो पहले balling करन सामने आएंगी तो एक अच्छी हबर है आप तमाम दोस्तों के लिए यह देख लीजिए जी हां गाइस अप्लेयर की पिक्चर्ज वगारा जो है वो आपके सामने आ चुकी हैं प्लीज स्पोर्ट करो mzw gamers हमारा gaming channel जिसको जाकर आप चेक कर सकते हैं free fire का जो भी बंदा शो आज किस मैंच के नर दिखाई देंगे guys और फकर जमन ने 37 T20 मैंचस खेल रखे हैं बाबराजम जो के T20 क्रिकेट के नंभर 1 प्लेर हैं वो हमें गेलते हुए दिखाई देंगे guys और नंभर 2 पर रहेंगे 14 मैंच कταक्षोग रहें हैं बाबराजम ने हैदर पार नंभर 3 के posit पर एंड देखना होगा कि कैसी performance रहती है हैदर अली की उन्होंने एक match I think है एक से दो match जो है वो T20 के खेल रखे है और उन्होंने टीम जो है वो इंग्लैंड के खिलाफ अपना debut किया था नंबर चार पर मुहम्मद अफीज रहेंगे टीम पाकस्तान के अंदर जिन्होंने बा इसके तो पहला ओडिया मैच इंगलैंड पाकिस्तान ने विन क्या दूसरा ओडिया मैच पाकिस्तान ने विन क्या तीसरा ओडिया मैच पाकिस्तान ने विन क्या खिए अपनाश। झाल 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 पाकिस्तान वर्सेज जिम्बावे का ये मैच है जहां पर पाकिस्तान की जान से और अगर हम बात कर लेती हैं टीम जिम्बावे की तो जिम्बावे के प्लेयर्स भी जो है वह अब ग्राउंड के अंदर उतर चुके हैं गाईज और एक इंट्रेस्टिंग मैच एक बड़िया मैच जो है बोगोते हुए हमें इन दोनों टीम्स के दर्म लेकिन अनफोर्चुनेर्ली के यहां पर प्रॉब्लम्स आ गई कुछ जो है वो यहां पर मसले मसाइल आ गए जिसके वज़ए से लाइस्ट्रीम स्टक होगी थिर लेकिन अब जो है वो दुबारा से मैं आपके साथ आ चुका हूँ एंड देखना होगा क्या साना आच रहत इम जम्बावे के जानिम से आते ही चौका लगा दिया गया है और इसी चौकि के लगते ओए अब जम्बावे जो है वो इस मैच के अंदर अपना खाता खोले की जहां गाई जाने जाने बाउंडरी लाइन के बाहर चौकि के लिए चौका मिलेगा इसकेन के उपर चौके के चलते हुए चार रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान थे अगी गेंद और वाइट डिलिवरी हो सकती थी पर हल लखी रहेंगे ये प्लेयर गेंद बले के बिलकुल बाहरी किनारे के पास से गुजरते ह जागी विगट के पर के आप में डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए चार रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान थे और बले को बीट करते हुए गई ये गेंद विगट के पर के आप में डॉट डिलिवरी और डॉट गेंद अगली गेंद इसके इन को डिफेंट कर दिया है कवर और पॉइंट की जाने ब्रान आउट होने का खत्रा लेकिन सिंगल लेंगे यह दोनों प्लेयर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर अब टीम जिंबाबे का पांच बिना किसे बिगट के पर जिंबाबे के तीम निल जिंद टास्स बिन किया और तास्सट को जिते हुए टीम जिंबावे ने इस मैच के अंदर पहले जो है वो बारींग करने का फैसला कियार और अब देखना और अब देखना огा कि उनका ये फैसला eg होता है जहां पर एक इंटरस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते हुए हमें दिखाई देगा और जिंबावे के टीम के प्लेइर्ज जो है वो गाई यहां पर हमें बैटिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं जहां अगली गेंद विकर तुट आते हुए गेंद चौका होएगा अब पांच टीम जिंबावे का बिना किसे विकर के नुकसान पे बेहतरीन मैच बड़िया मैच जो होते हुए हमें दिखाई देगा इन दोनों टीम्स के बीच यहां पर मुहम्मध अस्नान अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे दोरना शुरू किया तेज टीम जिंबावे को गाज यहां पर रिव्यू लेने का सोच रही है टीम जिंबावे और रिव्यू जैबो उनकी जानीच से लिए अगया है यह बिल्कल गाई जै टीम जिंबावे के प्लayős जो है वो रिव्यू लेते हुए अब देखना होगा के रिव्यू के अंदर जिं जीम जनी को इंसा एज को चक्किया जा रहा है तो ये गेंद इंसाइज को मिस्स करते हो जाकर टक्राईगी इनने ड़की लाएज जो है वो इस टूरम एंडर बिल्कुल भी अच्छा नहीं खेल सके लेकिन अब देखना होगा कि उनकी परफ़ोंसि समाच के अंदर कैसी रहने वाली है लाइक हम ये गेंज वह दोस्तों अंदर आती हुए गेंज इंपक्टिन लाइन पिचिक इन लाइन एंड विकेट सेटिंग जी हां दोस्तों विकेट को हिट करते हुए ये गेंज और इस तरह जिमबाबबे के टीम जो है वो पहलादस का महसूस करेगी जिमबाबब के टीम जो है वो गाइज पहला दश का महसूस करते हुए कप्तान कप्तान जो है दोस्तों इस सीरीज के अंदर बिल्कुल भी काम्याब नहीं रह सकते जहां पर अपनी विगट का लूस करेंगे कप्तान भाया और जाएंगे पबिलियन के तरह वापिस पहला दश का लगते और अब इस मैच के अंदर बरतावस को जो रहेगा गाई इस ओवर रहेगा कह लीजे के इम जिंबाबे का पांच एक विगट के नुकसान पर पहला दिसका लगते हुए टीम जिंबाबे को जहां पर कप्तान जो है वो आउट होच कही है और आज चिकंग बुरा को भी जो ह पहला नुकसान जो है वो करते हुए जहां पर विगट के लूस कर दिया है टीम जिंबाबे ने हारी लाल सर हमार साथ मुझे अर सल्थोर भाई हमार साथ मुझे वेल्कम तो इस लाइफ्रीम जिंबाबे के टीम को लगा है बड़ा दसका जहां पर अब पांच रहेगा टीम जिंबाबे का स्कोर एक विगट के नुकसान पर आगर इगेंद होगी इस सवर के और सामना करेंगे सेन विलियम्स जो के कप्तान ही अपनी टीम के और अब देखना होगा के इनकी परफ्फरमेंस आज किस मैच के अंदर कैसी रहने वाली है गाईज क्योंकि ये कप्तान नह रहेंगे नौट आउट और नौट आउट के चलते हुए पांच रहेगा टीम जिंबाबे का स्कोर एक विगट के नुकसाम पर रिवीव का सोच रही थी टीम पाक्स्तान लेकिन रिवीव हो जो है इनकी जान से नहीं लिया जाएगा और अब पांच रहते हो टीम करने के लिए जहां पर एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच जो होते हुए दिखाई दिगा इन दोनों टीम के दरम्यान ना टेलर जो है वो पांच पर मौजू ने तीन गिनों का सामना कर रखा है चीवुच अबाबा ने अब तक कोई रंदी मनाया दो गेनों काम की तो वो आएंगे और सिकंदर रजा के बाद अच्छे सारो जो है वो बाटिंग करते वो दिखाई देंगे जहां पर अले गेन अंदर आते हुए और इंसाइड आज होने के बाद गेन जाए कि लेक साट की जानी बेकरन आएगा इस गेन के उपर दूस्टरे प्रन के नुक्सान पर आते हुए गेन थी फ्लिक कर दिया था इस गेन को लेक साट की जानी बहुर अब आट रहेगा स्कोरिक विगट के नुक्सान पर वालेकम असलाम वेलकम टुट इस लाइश्ट्रीम बहुत शूक्री आपका भी साथ आने के लिए और जितने दोस्ट जांगे इस बारे में आपको बताऊंगा लेकिन मुहममध असने पिसले अवर के अंदर कमाल कर दिया विगट को प्राप किया मुहममध असने और जिंबाबे के टीम स्ट्राइक पर मौजूद जिसक बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे हार इस राउफ दोर ना शूरू किया थे लाजवाब और बेहतरीन किसम की गेंद बादी करवाते हुए हाँ पर हार इस राउफ जिनकी अंदर आती हुई गेंथी और अंदर की अंदर आती हुई गेंद जो है वो बल्ले के इंसाइडाइज को मिस करते हो जाएगी विकट के पर क्या आप में जो करेंगे सकेंद को एक और यानिके कैज करने की कोश्चिश लेकिन गेंद रहा वो इंसाइडाइज को मिस करेगी और अब रहेगा स्कोर आठ टीम जिंबावे का एक विगर के लुक साम पे बालर तयार पैर्स पर आले विगेंद बहुत बढ़ी अपील लेकिन अमपार जिनका नाम है लीमडा अलीम डॉर नाडाउट का इशारा देते हुए और अब देखना होगा तीम पाक्सान रिव्यू लेती है या नहीं अपील हुई है अल्बी डड्यू की और पाक्सान के प्लेयर्स पाक्सान की गफ्तान जो आपस में डिसकस करते हुए बाबर आजम को कन्विंस करते हुए और टीम पाक्सान लेगी यहाँ पर रिव्यू पाक्सान की टीम जो आप बाइस रिव्यू लेते हुए बहुत दौस्चे के आप तमाम दोस्तों का 400 दोस्तों वोडियो को लाइक कर चुके हैं बहुत भँत धने बादा एंड शो कि आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल क को मिस्स कर रही थी और गेंद उनके लेक्स्रम को मिस्स करते हुए यानि कि जब ये गेंद पिच की थी तो लेक्स्रम की लाइन के बाहर पिच की थी तो इस वज़े से नौट ओड का इशारा ही जो है वो अमपार के जान से दिया जाएगा बरहल अभी भी रिव्यू लिया गया है इंसाइड ऐज को चक्किया जा रहा है तो ये गेंद बिल्कुल भी इंसाइड ऐज नहीं हुई है गेंद जाकर टक्राई है जो बिल्कल गाईज अगेंद जो है वो सीधी सीधी जाकर टक्राई है पैर से और अब देखना होगा कि क्या दिया जाता है हम पार्क के जान से और इनल डिसीन नॉट आउट एंड पिचिंग आउटसाइड लेक्स्ट्रम पर आउटसाइड लेक्स्ट्रम पिच करने के कारण यहां पर पाकस्तान के टीम अपना रिव्यू लूस करते हुए जहां पर आठ रहेगा टीम जिंबाबे का स् लूस कर दिया है वापिस वादर की जानेब आक्ष्ट्रम करेंगे इस सिंगल आएगी सिंगल के जलते हुए ना रहेगा टीम बलके सिंगल लेना चाहते थे लेकिन रहेंगे नाकाम और रभ नौर रहते हुए टीम जिंबाबे का स्कोर इक विकट के नुकसान पे कॉन से ट कर सकते हैं बता सकते हैं लाइफ चैट के अंदर यहां पर एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते हुए दिखाए दिगा पाकिस्तान और जिंबाबवे के टीमों के दर्मियान ये मैच जारी है गाईज और लेट सी विच टीम तो विन इस मैच जहां पर अपने लेन नुकसान पर जहां पर एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान पहला मैच है गाईज पहला T20 मैच जोई इन दोनों टीम्स के दर्मियान जारी है और अब देखना होगा ऑनसेरी मिस मैच को विन करती है आपके हैं को टीम इस मैच को विन करेगी, इस मतलिक आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, बता सकते हैं, लाइफ चाट के अंदर जहां हारी स्राउफ अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे, दरना शुरू किया थेज़ वे, अम पार को रवास क्या गेंट क्या आपर दभी गड बेहतरीन चौका और चौके के लगते हुए स्कोर रहेगा, इस मैच के अंदर अब 10 टीम जिंबावे का एक विकर्ट के नुकसान पे, इस टीम बता दियें, दोनों टीम्स की, हाँजी हाँजी, दोनों टीम्स की प्लेंग 11 मैं आपको बता देता हूँ गाईज, यहां पर पाकस्तान की टीम के अंदर फखर जमान, बाबर आजम, हैदर अली, मुहमद हफीज, मुहमर रिज्वान, इसके साद साथ, खुश दिलश्या, फाहीम अश्रफ, वहाब रियाज, उस्मान कादिर, हारिस रौफ, मुहमद हसनयान, जो हैं वो पाकस्तान की टीम का हिस्ता है, जहां अपने अबर के लिगेन लेकर तयार रास्टन के बाइट जाता अगेन स्मैश कर दिया स्केन को एक्ष्ट्रा कवर की जाने बुंदा शॉट लगेगा सिंगल आएगी स्केन के उपर और सिंगल नहीं बलके चौका मिलेगा इसकेन के उपर रख क्योंके गैप में खिला था इसकेन को और गैप में रहते हुए गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर चौके के जलते हुए अठारा रहते हुए टीम जिंबावे का स्कोर एक विगट के उकसांपी मिडल अप तब बैट इसकेन को स्मैश कर दिया था एक्ट्रा कवर की जाने बार कोई मौका नहीं बना किसी प्लेएर के बास के वो करी है इसकेन को फिल्ड और गैन जाएगी बाउंडरी लाइन के ब सिंगल के चलते हुए उननी स्कोर एक विगट के नुकसां पर आपके खाल से कौन सी टीम इसमास को विगट करेंगे इस मतले का तमान दोस्ता अपने एक इज़ार कर सकते हैं बता सकते हैं लाइफ चार्ट के अंदर जहां पर एक इंटरस्टिंग मैच बढ़िया मैच चलत लेकिन फिर भी उन्होंने चौदा गिनों के उपर उन्नीस रंज बना रखी हैं और देखना होगा विकट को ले पाएंगी यह प्लेयर्स यहां फिर नहीं बॉलर तया रख दी गेंग दपार्स पर आते भी गेंग दफ लेकर दियास गेंग को फाइन लग की जाने मिस के लिए और चौके के चलते हुए इसमयाच के अंदर स्कोर रहेगा अब टीम जंबावे का गाईज अब टेइस एक बिकट के नुकसाम पर बेहतरी इन रॉनिंग जो है वो कह लिए के बैटिंग करते हुए दोनों प्लेयर और की प्लेयर हैं सीन विलियम्स और टेलर जो है अब अपनी टीम के बहुत ही अच्छे प्लेयर है और अब देखना होगा कि किस किसम की क्रिकट जो है वन की जान से खेली जाती है तेज रहेगा टीम मा जिम्बावे का स्कोर एक बिकट के नुकसाम पर मुझारबानी जो है वो इस मैच के अंदर मौजूद है अर अब इस टीम जिम्बावे का एक बिकट के नुकसाम पर वीडियो की उपर जो है वो इस वकत 500 लाइक सोने वाले हैं 500 लाइक सोने में 15 की जरूरत है तमाम दोस जल्दी से जाकर वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे जहां पर एक बहतरी इन मैच जो हो बहतरीन और लाज जवाब चौका क्या ही कहने है सीन विलियम्स के जिन्होंने इस गेन को स्मैश कर दिया था एक्स्ट्रा कावर की जाने बर गेन दो फिल्डस के दर्मयान में से होते हो जाएगी बांबरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरा चौका और आज सीन विलियम् जिन्होंने फ्रंट फूट पाल आते हो इस गेन को स्माश कर दिया था और कोई मोहका नहीं बना किसी प्लेयर के बास के वो इस गेन को रोखेंगी और गेन जाएगी बांबरी लाइन के बाहर चौके के लिए और चौके के जलते हुए सताइस रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर एक विगर्ट के नुकसाम पे हसनयान की खुब दोलाई होते हुए जहां अगवी गेन्द मिडल एन ऑफ संपर पिछ वी गेन्द पढ़ने के बाद मजीद बाहर के जान निकली यह गेन्द और बल्ले के बाहरी किनारे को मिस्ट क सब्सक्राइब करते हुए और जिम्बावे की टीम आपके ख्याल से कितने रंज बनाएगी इस मुदलिक आप तमाम दोस्त अपनी राय का इजार कर सकते हैं बता सकते हैं लाइचार के बाटनर्शिप 18 रंज की चलते हुए इन दोनों प्लेयर्स के बीच 11 गेनों का इन दो फैमली का हिस्ता बने के लिए जहां पर रब 27 रहते हुए स्कूर एक बिगर के नुकसां पेकुल मिला कर तेरा रंज आए सबर के अंदर जहां बैस्वें दिन का नाम है टेलर वो स्ट्राइक पर माजूद करेंगे सबर के लिगेन का सामना बालर है फाहीमा श्रफ दॉर न अठाइस टीम जिम्बावे का एक विगर के नुकसां पे फाहीम अश्रफ को बॉलिंग के लिए लाया गया है और फाहीम अश्रफ ने अठाइस मैच इंदर 24 विगेर्स को अपने नाम का रखाए देखना होगा कि इस मैच के अंदर उनकी परफोर्मेंस कैसी रहने वाली है तीन आश्रिया ये कवर का खेल मुकमल होच का अठाइस रहते हो टीम जिम्बावे का स्कोर एक विगर के नुकसां पे टेलर 15 पर मौजूद है विलियम्स 13 पर मौजूद है जो करेंगे सबर के लिगें का सामना पैट पार आदे वी गेंद फ्लिक कर दिया इस गें को मिदल अब सिंगल आते हैं इनके उपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा यहां पर 29 टीम जिम्बावे का एक विगर की नुकसां पे सीन बीलियम्स बढ़िया फ़्म में है पिछले मैच केंदर इंथोने संचलिक लगाई थी और रब लिखाती है है इस मैंच के अंदर जहां पर अपर एफसीन विलियम्स अच्छी क्रिकट खेलते हुए दोनों प्लेयर्स बलके अच्छी क्रिकट खेलते हुए पार्टनर्सिप बढ़ते हुए बगद 22 की ओच कि जहाँ इस गेंको लाप कर दिया था फैनलक की जानिक जानिक प के लिए आपर गई है या फिर नहीं को रोखने की कोशिश की लेकिन अब देखना होगा कि वह चौका रोखने में कामयाब रहेंगे या नहीं जी नहीं दोस्तो गेंद जाएगी बांपरी लाइन के बाहर चौके के लिए और चौके के चलते हुए स्कूर रहे एकसा हमाद अरसल थोर भाई जितने दोस जांगे इंसे मौझूद हैं वल्कम एवर्वन टो इस लाइफ इम और अब चौका देते हुए अंपायर इसकेन के उपर मुहमद अरीब भाई भी हमार साथ मौझूद हैं और चौके के चलते हुए स्कोर रहेगा 23 टीम जिंबाविगा इत विकर के नुकसाम पे तीन अशरीय थी नवर के बाद जहां फ़हीम अश्रफ अपनी बॉलिंग के सिसले को जाड़ी रखेंगे दोना शुरू किया तेज हुए अंपायर को ग्रॉस का गेन का शॉट पिज ज कर दिया है कवर और पॉइंट की जाने अब फिल्डर रहेंगे माजूद करेंगे स्केन को फिल्डे का और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए 23 रहेगा टीम जिंबाविगा स्कोर इट विकर के नुकसाम पे इना शरीय चार अवर का खेल मुकमल हुज का रहें ब्रेंडन टेलर की दोस्तों बात कर लेते थे ओडियाई सीरीज जो उन्होंने पाकिस्तान के खिलाव खेली उन्होंने तीन मैचेस के अंदर 204 रंस बनाए और 68 किन के आवरेज रही 88 काम का स्ट्राइक रेट रहा 112 का बैस को रहा जहां पर अब देखना होगा कि किस किसम की क्रिकट खेलती हैं टीम जिंबावे टीट्वंटी मैचेस के अंदर जहां अपने अवर के लिगें लेकर बॉलर तयार दौना शुक्या थेस वेंपार को क्रॉस का अगें क्या पढ़ने के बाद अंदर की जाने बाए अगेंद इसकिन को डिफेंट कर दिया है कबर और पॉइंट की जाने अब फिल्टर रहींगे माजूद करेंगे स्केन को फिल्डेक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा इस वेंच के अंदर तैंती स्टीम जिंबावे का एक विकट के नुकसाम पी 500 से उपर दोस्ट जोने वीडियो रहेंगे माजूद करेंगे स्केन को फिल्डेक और डॉट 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 डिलिवरी बलके सिंगल आती वर्ट सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैंच कन और चानती स्टीम जिंबावे का विकट के नुकसाम पी और अब फाहीम अश्रफ ने पहली ही अवर के अंदर उनकी इतादाद बला कितने रही साथ रंस देते हुए फाहीम अश्रफ अपने पहली अवर के अंदर ब्रेंडन टेलर उननीस पर मौझूद है स्टीम बिलियम्स चाला पर मौझूद है फाहीम अश्रफ ने चार गेने करवाई और कोई विकट जो है वो गाईज उन्होंने जिम्बावे के प्लेयर जिन्होंने अर्ली ओन विकट कर लूज किया लेकिन विकट कर लूज करने के बाद उनकी जान से अची क्रिकट खेली गई जहां इन दोनों प्लेयर्स के दर्मयान अठाइस्टों की पार्टन्शिब लगते हुए लिग लिगेन को फिलिक कर दिया लक्साग की जाने बा हवा में है गेंद और हवा में रहने के बाद गेंद आगी बैकवर्ट स्कुल लगके फिल्डर के आथों में करेंगे इसके इन को कैच और इस तरह टीम जिम्बावे जो है वो अपनी दूस्टे विकट का लूज करते हुए बड़ा दचका लगेगा टीम जिम्बावे को जहां इसके इन को फिलिक कर दिया था लक्साग की जाने बा हवा में रही ये गेंद और हवा में रहने के बाद गई सिधा बैकवर्ट स्कुल लेके फिल्डर के आथों मौजूद थे वहां पर हैदर रली हैदर रली करेंगे इसकीन को कैच और इस तरह टीम जिम्बावे जो हैं वो अपनी बड़ा दच का लगते हुए टीम जिम्बावे को जिम्बावे के टीम के प्लेयर जिनका नाम है ब्रेंडन टेलर चका लगाने की कोशिश में आउट होकर पविलियन के तरफ वाविश आएंगे जिन होने इस स्केन को कर दिया था फिक फाइनलेक की जानिब और गेंड हवा में रहने के बाद गई सीधा फिल्डर के हाथ हो में करेंगे स्केन को क्या चाच यह फिल्डर और इस तरह टीम जिम्बावे जो है वो विगके दूसरा दच का लगते हुए टीम जिम्बावे को जहां पर देखना होगा कि इसा रहता है टीम Zimbabweka या किनी तौर पर उनको ये match जो है वो लाजमी तौर पर बिन करना चाहिए और अगर वो इस match को win करते हैं गाई इस तो match को win करने के साथ वो series के अंदर एक से फर्की बरट को जहां बने नाम कर लेंगे वरहल अब देखना होगा कि ऐसा रहे गा या फिर नहीं रहेगा जहां गाइज देखने वाली बात जो यहीं होगी कि ऐसा हूप आई गाइंगी जहां पर अब हारी स्थ अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे नौर रन्स देते हुए एक दिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर अब टीम जिंबावे का चौंतीस दो विगट के नुकसान पे चार देशन लब दो बर के बाद अब चौका लगाना चाहते देशन के ओपर अक्षा कवर की जाने लेकर रहेंगे नाकाम और बले का आउटसाइड यानिके मिडल लेते हो जाएगी अक्षा कवर की जाने अब फिल्डर है मौजूद करेंगे इस दिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा अब इस मैच के अंदर चौनती स्ट्रीम जिंबावी का दो विगट के नुकसान एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़ा मैच चलते हुए दोनों टीम्स के बीच आपके खाल से कौनसी टीम इस मैच को विन करेगी इस मोतलिक आप अपने राइगाइज आर कर सकते हैं बता सक के अंदर जहां पर पाकस्तान और जिंबावी के टीम होगे दर्मयान ये मैच जारी है गाइस और इस मैच के जहां तक बात रही तो इस मैच को वो जो है वो अब तक जिंबावी के टीम ने अच्छा के रखा है पुल करना चाहते थे इस गें को लकसाट की जानिब लेकिन लेने के बाद जाएगी वह आप इस बॉलर की जानिब डाट डिलिवरी और डाट डिलिवरी के चलते हुए पैंटिस रहे का स्कोर दो विगट के निक सांपी और वाइस के अंदर अगर कोई भी प्रॉब्लम कोई भी मसला आ रहा है तो आप मुझे बता सकते हैं ताके हम जो है वो इस प्रॉब्लम को इस मसले को सॉल्व करें जहां पर एक इंटरस्टिंग मैच एक बड़िया मैच चलते हुएं दोनों टीम्स के बेचा तीन मैच खेले हुए हैं ओडियाइस सीरीज के अंदर सीन विलियम्स ने और 90 की बल्के 99 की आवरी से उन्होंने पाकिसान के खिलाफ जो रंज बनाए हुए हैं गाइस उनकी उनकी तादाद बला कितनी है एक सो सतान में रंज बनाए हुए हैं उन्हें और बेहतरीन बले बाद एक सेंचरी भी लगा रखी वन डे सीरीज के अंदर उन्हें पाकिसान के खिलाफ चाट पी जगेंड फूल कर दिया इस गेंड को लेक्सार की जानिब गाप में है गेंडर सिंगल आते हुए सिंगल के हो रहेगी गाइस के स्कोर बड़ते होई चला जाएगा पैंतिस टीम जिंबावे का दो विगट के नुकसाम पर चार दी शमलब चार अवर के बाद जहां एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच होगा क्यूंके जिंबावे के टीम जो है वो अच्छा खेल रही है इस बिल्क के सैंती सोटेव स्कोर दो विगट के नुकसाम पर अब पांच अवर्स का खेल मुकमल होचका है एंड पंदरा आवर्स का खेल होना बाकी है देखना होगा कि पंदरा वर्स के इंदर कितने रंज बनाती है जिंबाबी के टीम आर्ची बीगी टीम कल बाहर होगी दोस्तों और अब कल को दिल्ली कैपिटल और दिल्ली कैपिटल के साथ जो है वो दूस्तों टीम का फाइनल होगा जी बलकल गाईज एक बड़िया मैंच होते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान और अब बॉलिंग में तबदीली की गई है वहाब र्याज को गेन बादी करने के लिए लाए गया है देखना होगा के वहाब र्याज जो है वो किस किसम की बैटिंग करते हैं अलिगेन को ड्राइब करना चाहते थे एक शो अगवर की जाने बले का अंदर नहीं किनारा लेगी अगेन दार इंसाइड एच लेने के बाद जाएगी लेक साट की जाने मिड विकट की पॉजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे इस गिन को क्या फिल्ट और एक अब तक मुकमल हो चुका है चैक आउट बड़ी चैक आउट जीतो दोस्तों और तीस रहते हुए स्कोर दो विकट के नुकसां थे पांच अशरिया एक अबर के बाद वहाब की गेन दपाट्स पर आते बिगेन दफ्लिक कर दिया इस गेन का लग साट की जाने अब सिंगल पर दूसरों रॉन के लिए दोनों प्लेयर रापिस आएंगे लाजवाबर बेहतरीन अरॉनिक बितनों विकट्स करते हुए दोनों प्लेयर और दो रंस के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैंच के अंदर अब 40 तीम जिंबाबे का दो विकट के नुकसां पर जिंबाबे के खेल मुकर्ण होचका बॉलर तैयार बहाब की गेंद अंदर आती हुए गेंद और अंदर आती हुए गेंद याक ठकडाएगी यहां पर पैर्स है और पैर्स हर कराने के बाद रहेगा स्कोर 40 चीम जिंबाबे का दो विकट के नुकसां पर कि चालिस तरह तरहती हो टीम जिंबावे का स्कूर विगत करने खिलाघां पर है कि इस तरह थे शक्रदुपिए कंगे खिल के आप जाता हुगा इन शड़ेंड डिपरण्ट कर दिया इस गिन को कवर और फॉर्ण के जाने अब वहां अब रियास के एक और स्लोर बंगींती बलके गेंद और सिंगल लेंगे यह दोनों प्रे रची रंग बिटना वेकर्स करती है वर रहा सिंगल के जलते हुए एक तालिस रहेगा स्कोर दो वेकर के नुकसान पे एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के भी इचा है मतब वीर दो पर मौझूद है जिन्होंने वंडे सीरिस के अंदर बड़िया परफॉर्म किया था और अब देखना होगा कि किस किसम के रिकट खेली जाती हुए उनकी जाहन से पार आते ओपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा, बयाल इस्च्छे इंबाविका दो ब्कट के नुकसां पर 42 रहते वे स्कोर, दो विगर्ट के नुकसान पर एक अच्छा मैच, एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के बीच आपके ह्याल से कौन छेटी में इस मैच को विन करेगी इस मतलिक आप अपने राय का इजार कर सकते हैं, बता सकते हैं लाइफ चैट के अंदर जहां पर अपने अबर के लिगे लेकर बॉलर जो हैं वह गाईज रहें गए ता यार दारना शुरू किया तेज हुए, अमपार को ग्रॉस के अगेन किया, विकर्ट हुए गड़ाद अव अगेन इस किन को ड्राइब कर दिया है 530 के करीब दोस जोन आमार साथ मुझूद है और अब बस सिच्वेशन को चीओ है के बयाली से स्कूर दो विकर्ट के नुकसाम पी अगली गेन को उठा दिया है, लॉंग ओफ की जाने भावा में है गेन, फिल्डर गेन के पीछे और बिल्कुल बाउंडरी लाइन के बाहर जाएगी ये गेन क्यूंके फिल्टर ने की है मिस फिल्डिंग और आब रहेगा चाली स्कूर दो विकर्ट के नुकसाम पी छे आशर ये कवर का खेली स्माइट के अंदर मुकमन होच काहिं, यहां स्माश किया था इसके इनको एक्ष्रा कवर की जाने भार, सिंगल जो है वो दोस्ता, दो रन जानी थे लिकिन फिल्डर ने की मिस फिल्डिंग और गेन जाएगी बांडरी लाइन के बार, चौकी हिल बॉलर तयार, आस्रम के बाहर जाता हुआ, फाहीम का एगेन, इस गेन को डिफरेंट कर दिया है, थर्ड मैन की जाने ब सिंगल के लिए जाएगी एगेन, सिंगल आते हुए स्केन के ओबर, और सिंगल के जलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर अब 46 टीम जिम जिम ज बलके 47 टीव स्कोर दो विकट के नुकसाम पिया और अब 6 आशर याद ओवर का खेल मुकबन होचका है, और हमारी साथ यस वगत 500 के ओपर दोस्त मौझूद है, और साड़े 500 दोस्त जो है वोडियो को लाइक करते हुए बहुत बहुत शूर के आपका वोडियो को लाइक ए इन दोनों टीम्स के बेच, जिंबावे ने अच्छे रंज बना रखी है, लेकिन अब देखना होगा के वो इस मैच के अंदर टोटल रंज जो है, वो कितने बनाते हैं, यही जो है वो गाइस देखने वाली बात होगी है, और इसे बेच स्किन को कट कर दिया है, एक्स्ट् आपके ख्याल से इस मतलिक आप तमान दोस्तों ने बता दिना है, लाइफ चाट के अंदर, क्योंकि लाइफ चाट जो है वो आपके पास एक ऐसा जरिया है, जिसके अंदर आप बताएंगे हमी तो आपके कमेंट्स को मैं रीड भी कर सकता हूँ, वड़ भी सकता हूँ, जह पहली विगेट जो है वो चिबाबा की गिरी थी जहां पर चिबाबा अलबी डवी आउट हुए थे और रही बात अगले आने वाले प्लेयर की तो गाईज, वो थे ब्रेंडन टेलर जो के आउट हुए, फिलिक किया था उन्होंने लेक साट की जाने ब और गेंधावा में रहने के बाद गई थी सिधा, फिल्डर के हाथ में जिन्होंने किया इस गेंग को कैच और इस तरह जिंबाबे के टीम ने विगट को लोज किया गाईज और अब अर्था आलिस रहते हो टीम जिंबाबे का स्कोर दो विगट का नुकसाम पे, कमेंट्स रीड करते हो क्या, ह अब जो है वो देखते हैं क्या सिच्वेशन बनती है, जहां आफस्टरंग के बाद जाता होगे इन शॉट्पिछ गेंडिफरेंट कर दिया इस गेंग को कवर की जाने, फिल्डर मौज़ूद करेंगे इस के इन को फिल्ड सिंगल आएगी सिंगल के चलते हुए स्कोर रहे लेकर अब देखना होगा कि जिंबावे के टीम आज के इस मैच के अंदर कितने रंज बनाती है, जहां फाहीम अश्रॉफ अपनी गेंबादी के सिसले को जारी रखेंगे, फाहीम अश्रॉफ बिल कंटिनू इस बॉलिंग जहां शॉट्पिछ जे गेंड, फॉल करना चाहत लेकिन रहींगे ना काम और गेंड जाएगी विकट के अपर काप में एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते वो इंचास रहेगा स्कूर दो इकट के निक साम पे तो गाइज विश्टीम इस गोई टो इन डिस मैच यू किन टेल में लाइब चाट अपनी राय का इजार कर सकते हैं तुमाम दोस्त लाइफ चाट के अंदर जहां पर एक हैं इंट्रेस्टिंग मैच एक बड़िया मैच चलते हैं दोनों टीम के बीच और जिंबाब देके इसके बाद यूप राएंगे वो होंगे र्यान बोरल और चिंगंबुरा को आज टीम के अंदर शामिल के आगया है सिकंदर रदा बर्ट जहां वोटीम का हिस्सा है तो यह एक चीजा है जह ईक अचीजी चीजा है उनकी टीम के लिए क्योंके चिगंब बुरा जो हैं वो एक्स्टर कबर की जाने फिल्टर रहेंगे माझूद करेंगे इसकें को फिल्ड का दॉड देलिब्री और डॉच दॉट देलिब्री के चलते हुए स्कोर रहेगा इसमैच के लिद उन्चास ट्यम्वे का दो विकर का दॉट का नुख साम पी जिंबाबवे के टीम जो है वो दोस्तों बड़ी अंदास से आगे बढ़ते हुए यहाँ पर अब उंचास रहेगा स्कोर टीम जिंबाबवे का दो विगट के नुकसान पर अले गेंट शॉट फिच अगेंट अफ ट्राकर ये गेंट इस गेंट को फिल कर दिया है लेक्साट के जाने में विगट के पोजिशन पर फिलडर रहेंगे माजूद करेंगे इसके इनको फिल्ड सिंगल आएगी इसके इनके वर सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा पचास दो विगट के नुकसान पर रिजवान को एज़े विगेट के पर टीम के अंदर शामिल के आ गया है और अब देखना होगा के उनकी परफरमेंस आज किस मैच के अंदर कैसी रहती है गाईज जहां उस्मान कादिर आज अपना डेब्यू मैच खिर रहे है टीम जिंबावे के खिलाफ और लेक्स पीन बॉलर है शादाब खान की जगा पर इनको वो टीम के अंदर शामिल के आ गया है और अब देखना होगा के इनकी परफरमेंस कैसी रहने वाली है इस मैच के अंदर उस्मान का दिर पाक्सान की कैप रिसीव करते हुए आज अब अलेट सीन की परफरमेंस जो है हो गाइस कैसी रहने वाली है जहां पर अब पचास रहते हो टीम जिंबावे का स्कोर दो विगट के नुकसान पर बॉलर तयार बॉलर जो है हो गाइस तयार अपने वर के लिगें लेकर जहां लिगेंद पैट्स पर आते हो गेंद इस इन को स्विप कर दिया है लकसार की जाने अब अब देखना होगा की जाने से क्या फैसला लिया जाता है जहां पर एक इंटरस्टिंग डिसियन रह सकता है топ पाइर की जान से बरहलब देखना होगा कि क्या फैसला देते हैं थार अब ल्हुक्तों है ड मॉर्डार और यहां पर अब Sun थूर हम इस पेंड है डेक्ट-थू हुई थी और इस यह ब falta ड्रू तो कि जो हो विगा स्कोर दो विगट के नुकसाम ते जहां बॉलर रहीगा तयार करमाएंगे अपने अबर खेले गेंद सामना करेंगी स्केंट का मदब वीरे और बॉलर है उस्मान कादिर जहां उस्मान की अगेंद विगट विगट आदे विगेंद इस गेंद को स्माश कर दिया प्री लाइन के बाहर चक्का मिलेगा इस गेंद के ऊपर मदब वीरे को और रहें के बहतरीन चक्का लगाते हुए प्लियर जवाब क्रिकेट क्या ही कमाल शॉट लगा अगया अनकी जान से जहां शॉट पिजे गेंद थी पुल कर दिया इस गेंद को लग सार की जाने बार चक्का जो होगा इस मिलते हुए इस गेंद के ऊपर चक्के के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा अब 57 टीम जिंबावे का दो विकर्ट के नुकसान पे बॉलर तया उस्मान का देर जो है वो अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे यहां उस्मान की एगेंद दास्ट के बाए जाते हुए शॉट फिच अगें इस गेंद इस गेंद को डिफरेंट कर दिया है एक्ट्रा कवर के रीजन में फिल्ट रहेंगे माजूद करेंगे इस गेंगो फिल्ट सिंगल आएगी इसी बीच और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर अब 58 ट आगर की जानिव जांट में गयंद और आंडरी लाइन के बार जाते हुए इस गेंद इक और खुब्सुर्पर चाया करेंजि नुकसां है रूँरूर baru है गाईज और अब देखना होगा कि किस टीम का पलड़ा इस मैच के अंदर बारी रहता है कि ट्वंटी सीरिस का यह पहला मैच है गाईज और दूसरा मैच कल को और तीसरा मैच 10 तारिख को IPL के फाइनल के अंदर जो हो गाईज जिस दिन IPL का फाइनल होगा उस दिन यह मैच खिला जाएगा बड़िया कमेंटरी करो आखी कसीम जो है हमार साथ मुझूद है भाई मेरे मैं तो अपनी जानिब से कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जो है वो थोड़ा बहुत अच्छे अंदास से इंटरटेन कर सको लेकिन मेरी हिसाब से आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो माजिरत इस चीज के लिए जहां पर अब बॉलिंग में तबदीली की गई है तो भी मुझे पता चल जाएगा जहां पर इस वीडियो के निचे आपको लाइक और सब्सक्राइब कर बड़ने जाएगा इसी बीच इसी बीच इस गेन को स्मेश कर दिया है फाइनलक की जाने बलके थर्ड बैन की जाने रिवर्ट स्वीप किया था इस गेन को मदा वीरने कर दिया है एक्सरा कवर और पॉइंट की जाने फिल्ट रही वाजूद करेंगे इस गेन को फिल्ड और रेसी के चलते हुए स्कोर रहेगा शर्ट दो विकट के नुकसाम पे जी तो गाइस स्कोर बढ़ते हो जो जाएगा अब 66 टीम जिंबावी का बलके 66 हो जाएगा स्कोर दो विकट के नुकसाम पे जहां अली गेन अंदर आते वो गेन बहुत बढ़ी अपील लगे बहुत बढ़ी अपील लेकिन अंपार का इशारा के बैस्मन रहेंगे नॉट पुल करना चाहते थे इस गेन को लेक्साइट की जाने बैस्मन लेकिन रहेंगे नाकाम और गेंद उनके बल्ले के बिल्कुल पास से वो जाकर टकराएगी उनके पाट से लेकिन ये गेन लेक्षम को मिस्कर रही थी जिसके वजह से नौट आउट का फैसला दिया गया है अ पी आठ दिशमलव चार अवर का खेल या निका आठ अशारिया चार अवर का खेल मुकमन होच का है अलीम डार और आसेफ याकूब जो है वो इसमैश के अंदर अंपारिंग के फ्राइज सरंजाम देते हुए जहां नौवी आवर की पांच वी गेंद स्मैश कर दिया इस ग मौझूद हैं बाइस गेंव का उन्होंने सामना कर रखा है जहां मुहमद हाफीज जो है वो गाईज अपनी बॉलिंग के ससले को जारी रखे हुए है जहां अपने वर के ली गेंद लेकर मुहमद हाफीज तया हफीज के गेंदर रिवार्ट सूट कर दिया इस गेंद को प स्कूर दो विकट के नुकसान थे जहां पर रब इस मैच के अंदर गाईज सिच्विशन कुछ यू है के अभी भी 11 आवर्ट का खेल होना मजीद बागी है और अब देखना होगा के 11 आवर्ट के अंदर कितने रंध बनाती है टीम जिम बावे जहां पर रब अपने वर के लिए गेन लेकर बालर तयार मुहमद अफीज ने एक कवर करवाया है और एक कवर के अंदर उन्हें अच्छी बालिंग करवा रखी है जबके दूसरी जानिब अगर हम बात कर लेती हैं मुहमद अफीज के साथी फ्लेयर की गाईस तो वो है उस्मान कादिर डब्यू मैच क फिल्टर मौजूद करेंगे सकीन को फिल्ट सिंगल आएगी सिंगल के चलते हुए इसको रहे गाइस मैच के अंदर उनातर दो विकट के नुकसाम पर टीम जिमबाबवे का जिमबाबवे के टीम जो है वो गाईस बड़िया खेलते हुए अच्छी क्रिकट खेलते हुए ज जंबाबे के टीम नौ आशारिया एक अवर के अंदर सत्तर रंज बना रखें दो विकट के नुकसान पे जहां अपने अवर के लिए लेकर उस्मान कादिर एक दबाप फिट से आए गेन के और यह बॉल्ड कर दिया है अंदर आती हुए गेम थी इस गेम को स्मैश करना चाहत अंदर आती हुए गेम थी और अंदर आती हुए गेम जाकर टकराई है विकटक्राइए आपने पहली टीटीटी विकट को जो है वो दोस्तों हासल करेंगो उस्मान कादिर के लिए नींताली होनी चाहिए और उस्मान कादिर ने बिला अखिट जो हवा अपनी टीट frost को पतर रहेगा स्कोर तीन विगट के नुकसाम पे नौ आशार ये दो बर के बाद जहां आज इसमान कादिर को टीम के अंदर शामिल के आ गया और इसमान कादिर दें विगट को जहां वो दोस्तों प्राप किया और अब इसमान कादिर अपने अबर के 30 विगन लेकर एक करने के लिए आए हुए हैं और सिकंदर रजा बट का तालुक पाकस्तान से ही और अब देखना होगा कि पाकस्तान से रहते हुए हमकी परफॉर्मेंस कैसी रहने वाली है लाइक यकीनी तोर पर उनको जो है वो गाईज अच्छा खेलना चाहिए अब्दुलकादिर के जहां जहां पर अब सिकंदर अबट आए हुए हैं जिन्हें 35 मैंचेस खेले हुए और 35 मैंचेस के अंदर 13 की आबरीज के साथ उन्हेंने बैटिंग कर रखी है जहां अली गेंद इस गेंद को स्लोग स्विप करना चाहते हैं लोगन की जानिद लेकिन गेंद उनके बले का इस लेने के बाद जाएगे मिड़ विकट की जाने अब फिल्डर रहेंगे माजूद करेंगे सिंक फिल्ड सिंगल आते हुए सिंगल के चलते हुए सतर रहेगा टीम जंबावेका स्कूर तीम विकट के नुक्सांपे अरिलल सर जो हैं हमार साथ मौझूद हैं बदबद शोक्रियापका मुहमाद अरीब उत्म सैम ने हमें ज्वाइन का रखा बदबद शोक्रियापका और यतने दोस्त जांग इन से मौझूद हैं वेल्कम एब्द श्रीम जहां अलिगेंड शॉटपीच अगेंड फुल करना चाहते हैं इस गिन को लेकसाट की जानी बैस्वाइपका बैस्मिके नुक्सांपे एकथर रहते हुए टीम जिम्बावे का स्कोर तीन विगर के नुक्साम ते जहां उस्मान कादिर ने ला जवाब और बेहतरीन किसम की बॉल इंकरबार रखी है पहले मैच पहले अवर के अंदर उनको 13 रंस लेगे लेकिन दूसरे अवर के अंदर उन्होंने अब तक 5 रंस द चलते हुए स्कोर रहे गाब तेहतर टीम जिम्बावी का तीन विगर के नुक्साम पे नौ आशर या पांच अवर के बाद जहां मदवीर 25 पर मौजूद हैं सिकंदर अलबट दो पर मौजूद हैं उस्मान का दिर अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे उस्मान की फिल्डर स्को जीरते हुए बांडरी लाइन के बाहर एक ओर खुर चौका और चौके के चलते हुए बात ना रहेगा टीम जिम्बावी का स्कोर तीन विगर के नुक्साम पे बलके इस स्कोर जो होगा इस सततर होते हुए तीन विगट के नुक्साम पे दस अवर्स का केल मुकमन होच का है जिम्बावे के दोनों बैट्स में अच्छे खेलते हुए जिनकी कोशिश होगी कि वो यकीनी तोर पर इस मैच के अंदर कम से कम 150-160-60 रंज बना सके अगर जिम्बावे के टीम ऐसा ही खेलती है गाईस तो उनका स्कोर 105-160 के आसपास सल जाएगा जो कि एक अच्छा स्कोर होगा टेलर ने आज 20 रंज बनाए हैं 13 गेनों के उपर चिबोच अबाबा ने कोई रनी बनाया 2 गेनों के उपर सीम विलियम्ज ने 25 रंज बनाये हैं 24 गेनों के उपर हम 30 रंज बना रखे हैं सिक अंदर अब अभी तक कोई भी रन ने बनाया और रही बात चिगंबुरा की तो वो भी तेज़ खेलने वाले प्लेयर हैं मैच के दोस्तों के दोस्तों को बात कर लेते तो पहला क्वालिवाइब मैच म Lexe के दर्मयान ओज जा मैच मुलतान सुल्टान और काराची किंस के दर्मयान खिला जाएगा दोस्तों आई boss कह लिए के पेश शावट जलमी की टीमों के दर्मयान खिला जाएगा जो के iliminator match होगा 14 तारीख को ही ये match खिला जाएगा और रही बात क्वालिफायर नॉबर टू की तो वो खिला जाएगा 15 तारीख को loser of kwalifier 1 and winner of iliminator 2 के टीमों के दर्मयान और फाइनल जो हो HPL 2020 का खिला जाएगा 17 तारीख को देना गाइज 17 तारीख को जो हो IPL 2020 का फाइनल खिला जाएगा माज़रत इस चीज़ के लिए वीडियो के उपर 600 लाइक्स भी होने वाले हैं दोस्तों और वीडियो के उपर जो है वो और देखना होगा कि कौन से खुश नसीब 12 दोस्तों होंगे जो के 90,000 सब्सक्राइबर्स को मुकमल करेंगे वीडियो के उपर 87 होते हुए टीम जिंबावे का स्कोर 3 विकट के नुकसान पर 10 सर्वर्स का खेल मुकमल हुआ सिकंदर अबट दो पर मौझूद हैं मदवीर 29 पर मौझूद हैं और अब ये गेंद को जो है वो दोस्तों साफ किया जाएगा टीशू पेपर से जो है वो गेंद को साफ किया जाएगा और अब देखना होगा कि बॉलर किस किसम की बॉलिंग करवाती है जहाँ पर अब 77 रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर 3 बिकट के नुकसान पर 10 अवर्स का खेद मुकमन होच का है 11 मेंबर के पहली गेन लेकर बॉलर जो है वो दोस्तों तयार बॉलर रहेंगे तयार और चैनल के उपर जो है वो अब 8 सब्सक्राइबर्स की मज़ीज जरूरत है 90,000 का माइल स्टून अचीफ होने में बहुत बहुत शुक्रिया आप तमान दोस्तों का वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अब वहाब रियास बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे रांदा विकेट अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे वहाब रियास एंड लेट सी के वहाब रियास की परफॉर्मिस कैसी रहती है गाईस जी हाँ दोस्तों देखने वाली बात यह होगी के वहाब रियाज की पर्फरमिस कैसी रहती है आज के स्मैज के अंदर जहाँ पर अब सतर चलते हुए टीम जिम्बावे का स्कोर तीन मिकट की नुकसान थे 10 वर्ज के बाद 11 मेंबर की पहली गेन लेकर बॉलर तयार दौना श दिखाई देते हुए जी हाँ गाईज बाबर आजम के हाथ से टकराई एगेन जोरदार अंदास से स्किन को ड्राइब किया था एक्स्ट्रा कवर की जानिब और चौका लगाना चाहते थे फिल्डर लेकिन बाबर आजम की उम्दाफर लेकिन गेम जाका टकराएगी उनकी क चलाई से बाबर आजम तकलीफ में दिखाई देते हुए और अब देखना होगा वालेकम असलाम शाहिद हो सेंद बाइब बदबशो के आपका बाबर आजम जो है वगाईज पेन में दिखाई देते हुए जहां अठतर रहेगा टीम जिमबावे का स्कोर तीन मिगट के अगर 9 के रन रेट से खेलती है टीम जिमबावे तो उनका स्कोर 166 रहेगा लेकिन अगर जिमबावे के टीम 11 के रन रेट के साथ खेलती है तो उनका स्कोर 166 रहने वाला है जहां बाबर आजम जो है वो अब टीम फिजियो के हाथों स्नो सप्रे करवाएंगे अपने हाथ क पर आई सप्रे जो है दोस्तों होते हुए उनके हाथ के उपर क्योंकि जोर्दार अंदासी गेंद उनके हाथ से टकराई थी और अब तकलीफ में दिखाई दे रहे हैं बाबर आजम टीम फिजियो जो हैं वो उनको ठीक करेंगे और अब बाबर आजम स्नूस अप्रेक करने के बाद दुबारा से चले गए हैं ग्राम के अंदर पांच सब्सक्राइबर स्टुगो वीडियो के उपर 90 हजार होने में यहां पर अब अठतर रहेगा टीम जिंबावेगा स्कोर तीन विगेट के लिगेट के सामपे दस आशरीय एक अबर का खेली स्माच के अंदर अब तक मुक्त अबर होचका है मदवीर 29 पर मौझूदें सिकंदर अलब तीन पर मौझूदें जहां ऐली गें को ड्राइब कर दिया एक्षा का वर की जाने बंदा शॉट बीयूटीफुली प्लेट बाई इस लेयर मदवीर जिन्होंने स्केन को ड्राइब कर दिया एक्षा का वर क कि जाने बार गें दो फिल्टर्स को चीरते हो जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चॉट के के लिए वह क्या बात है यहां पर कमाल का शॉट खेलते हुए मेरे मेरे ख्याल से यह शॉट जहा है वो सबसे बेहतरीन शॉट रहेगा इस मैच का जहां फ्रंट फूट पर आते इस गें को स्मेश कर दिया था एक्ष्ट रा कवर की जाने बैस्फिन ने और कोई मौका नहीं रहा किसी फ्लेयर के पास के वो इस गें को रोके और गें जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चॉट के लिए और चॉट के चलते हुए ब्यासी रहेगा स्कोर रहेगा तीन इसी बीच चैनल के उपर 90,000 सब्सक्राइबर्स नो कबल होते हुए 90,000 की फैमिली जो है वह हमारी बंचो की है बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का हमारी इस फैमिली का हिस्सा बनने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहा इस फैल जाते हुए एगेंद एक और चौका सब्सक्राइब ऐगारी इस इंदास से खेलती रही तो वो इस मैच के अंदर कम से कम भी जो स्कोर है वो बनाने में एक अच्छा खासा स्कोर चाहों गाईस काम्याब हो जाईगी जी हाँ गाइज एक बड़िया स्कोर एक अच्छा खासा स्कोर जो हो बनाते हो यह में दिखाए दिए कि जहाँ पर अब सतासी रहते हो टीम जिंबावे का स्कोर तीम विकट के निकसान पर बैट्समन सिकंदर अब टॉप साइड की जान भी लेकिन गेंद उनके बले का बाहरी किनारा लेने के बाद जाएगी सिधाव वापिस कहली जिये के विकट कीपर के आप में विकट कीपर करेंगी स्केन को कैच और इस तरह विकट को लोज करते होई टीम जिंबावे तीसरा दश्का लगेगा बलके चौथा दश्का जो है वोगा इस लगते होई टीम जिंबावे को और अब देखना होगा के जिंबावे के टीम क्या 150 की उपर रंज बना पाएगी या नहीं अब देखना होगा के जिंबावे के जानम से कितने रंज बना जाते हैं वहाब की ये गें थी शॉट्पिच गें थी इसके इनको फुल करना चाहते थे बैट्समें इसके इनको डिफेंट करना चाहते थे कवर और प्वांट की जानेब फिल्डर थे मौजूद किया इसके इनको कैच और इस तरह जिंबावे के टीम एक बड़ा विकेट जो है वोगा इस लोज करते हुए जहां पर रब सतासी रहेगा स्कोर चार विकेट के नुकसां पे जहां ब्याज पहला दास्का लगाएंगे टीम लिफावे को अर आज उनको थोड़ा लेट बेजा गया है और अब देखना होगा कि उनकी परफोरिम्स कैसी रहने वाली है इस मेंच के अंदर देखने वाली बात जहां हो यह होगी कि कैसी परफॉर्मिस रहती है आज के स्माच के दर जहां पर रब रियान बुर्द ने 17 मैंचे खेल रखें चौदा इनिंग स्केंदर उने बैटिंग कर रखें वहां रियास ते यार कर भाएंगे ली गेंद सामना करेंगी स्केंद का वृल्ल जहां आज चाहाँ चाहां चलते हैं इन दोनों टीमस के बीच आहां पर जिंबाववे की टीम को एट लीस्ट एक सोपचास रंच को बनाना यह नहीं और mzw gamer हमारा gaming channel जो है वापके सामने मौझूद है साथ मौझूद है live chat के अंदर जो भी बंदे जो भी दोस्त कह लीजे के यहां पर चाहते हैं कि वो free fire के शोकीन है वो जाकर उस channel को check कर सकते हैं जहां पर अब स्कोर रहेगा 87 टीम जिंबावे का चार विकट बलके 88 चार विकट के नुकसान पर और अब इस मैच के अंदर 11 आवर्स का खेल जहाँ वो मकमल हो चुका है 466 के करीब दोस्तों हमार साथ मुझे उद्ध बहुत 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 शुक है आपका साथ रहने के लिए जहां मुहमद असन्यान अपनी बालिंग के ससले को जारी रखेंगा असन्यान की यह गेंद और कि राच आउट होते होते बाल बाल बचेंगे यह फ्लेयर असन्यान की यह गेंद ती पढ़ने के बाद हलकी से बाहर की जान निकली गेंद और बल्ले के बाहरी किनारे को मिस्ट करते हो जाएगी विगट के पर के आप में और अब स्कूर रहेगा 88 टीम जिमबाबबे का चार विगट के नुकसाम पे 11 आवर्स का खेल अब मुकबन हो चका है जहां बॉलर तयार दोना शुक्या तेस हुए अमपार को ग्रॉस का गेंद का गाड कर दिया इस गेंद को थर्ड मैन की जानिब गाप में है गेंद और सिंगल के लिए बढ़ते हुए अगेंद सिंगल के चलते हुए स्कूर रहेगा 89 टीम जिमबाबे का चार विगट के नुकसाम पे जहां पर अब आखरी को यह वर्स क अलकुल अच्छी चीज़ है आप तमाम दोस्तों की यूपी मरादा बार से दोस्तमार साथ मुझे ने शाहिद उसेन जहां आशन के बाद जाता विए इंद कट कर दिया इस गेंद को डीपॉइंट की जाने बंदा शॉर्ट फिल्टर डीपॉइंट की पॉजिशन पर रहे का 89 बलके 90 होते हुए स्कोर चाट बेकर के नुकसाम पे और अच्छी रिगट खेलते हुए जिम्बाबी के ये प्लेयर देखना होगा कि समयच के अंदर कितने रंज बनाती हैं आपके ख्याल से कितने रंज बनाएगे जिम्बाबी के टीम पहला टी-20 मैच जिम्बाबी और टीम पाकिसान के दिर्मेन जारी है जहां अपने अबर केली गेन लेकर बाल अरत याद दोड़ना शूर क्या तेज हुए आपको क्रोस क्या गेन के असना हैं कि ये गेन दॉस्टन के बाट याद ड्राइब कर दिया इस गेन को एक्ट्रा कवर कि जाने फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे इस गेन को फिल्डे का अड़ डिलिवरी और डिलिवरी के चलते हुए नवे रहेगा टीम जिंबाबे का स्कोर चार विकर के नुक्सान पे 11 अश्र ये चार वर के बाद और मैस के अंदर बीवी 50 गिनों का खेल होना मजीद बाकी है 50 गेनों के उपर 60-70 रंज टीम जिंबाबे को लाजमी तोर पे बनाने चाहिए अगर वो चाहते हैं इस केस मैच को विन करें लेकिन अब देखना होगा कि ऐसा हो पाएगा या फिर नहीं बॉलर तयार दोन अश्रू किया तेज हुए अमपार को ग्रास किया गेन क्या वेकर टोवे गड़ा था अगेन दस मैच कर दिया इस गेन को एक्स्ट्रा कवर की जाने अब अपील हो सकती थी अलब रन आउट की लेकिन लखी रहेंगे ये प्लेयर इस गेन को ड्राइब किया था शॉट एक्स्ट्रा कवर की जाने वर सिंगल लेते हुए दोनों प्लेयर तेजी के साथ दोड़ते हुए रन आउट का चांस था लेकिन रन आउट जो है वो गाईज होते हुए बच जाएंगे ये प्लेयर अगर ड्रेक्ट थ्रो हो जाती इस ट्राइकर एंड की जानिब तो नोन स्राइकर एंड की जानिब तो बैक्स्ट्रा यकीनी तोर पर रन आउट हो सकते थे बरह लब एकान मेरे रहे टेवर टीजिंग ब करना चाहते थे दितन को लग्षार की जानिब रन आउट होते होते हैं बाल बाल बाचेंगे मौहमद हसने जो है और गाईज ब्रक्ट थ्रो को मिस्स करते हुए लेकिन अगर ये गेंड ब्रैक्ट थ्रो हो जाती अगर ये गेंड जाकर विक्टो से टकड़ा जाती नोन स्र कि जाने बा सिंगल लेना चाहते थे दोनों प्लेयर लेकिन रहेंगे ना कामार रन आउट होते होते बाल बाल बचेंगे नौन स्ट्राइकर एंट पर मौज़ूद यह प्लेयर और रहेगा इकाम में स्कोर टीम जिंबावे का चार बिकर के नुक्स नाम पे अगर उनका रन रेट नौ के आसपास चला जाएगा तो वो एक्सोर रन रेट बढ़कर 11 के आसपास जाएगा तो वो 189 रन बना सकते हैं अगर उनका रन रेट तेरा के आसपास रहेगा तो वो एक्सोर पिचान में रन आज के इस मैंच के अंदर बना सकते हैं जहां बॉलर तयार उस्मान की अगेंड फ्लाइट डियाएस गेंड के उपर और लबी डबली आउट होते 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 बैर्समें बाल बाल बचेंगे गेंड जाएगी फाइल थर्ड मैंड की जानिब सिंगल आते हो स्किन के उपर और सिंगल के चलते होई स्कोर रहेगा अब एकान में टीम जिंबावे का बलके बान में होते होई स्कोर चार्ड बेकर के नुक्साम पे बॉर्ली स्किन को पुल करना चाहते थे लेक्साट के जानिब लेकिन रहेंगे काम और गेंद उनके बल्ले के आउटसाड आज को मिस करते हो जाएगी थर्ड मैंद की जाने बांद में रहते हैं टीम जिंबावेगा स्कूर रहेंड चार विकेट जो हब तक टीम जिंबावे की गिर चुकी हैं यहां अपने वर की दूस्ट्री इन लेकर रुस्मान कादिर त्यार सामना करेंगे इस जाने आप फिल्टर रहेंगे सिंगल रहेगा चलते हो पी इसको रहेगा तेरा नमे टीम जिंबावे का चार विकेट की नुकसान पे बार आशार या दो वर के बाद आज फ़खट जमान टीम पाकस्तान का हिसा ही और अब देखना होगा के फखट रान में चलते हुए टीम जिम बापदे का स्कोर चार्ट विकर्ट की नुकसाम पे बार आशारिया दो बर के बाद चौथी विकर्ट 87 के स्कोर पर गिरी थी और उस्मान कादर के अक्षन की दोस्तों अगर हम बात कर लेते तो उनका अक्षन मिलता जुलता है कहलीजे के यहाँ पर इम्रान ताहिर से मिलता जुलता उनका अक्षन है और अब देखना होगा के वो विकर्ट को भी इम्रान ताहिर की तरह लेपाएंगी या नहीं यहां शाट पी जे गेंद गुगली गेंथी स्किन को डिफरेंट कर दिया अपसार की जाने अब सिंगल आएगी स्किन के उपर और सिंगल के चलते पर स्कोर रहेगा चोर रन में टीम जिमबावे का चार बिगट के नुकसान पर और अब आखरी कुछी अबस के अंदर कितने रंज बनाती है टीम और इसी बेच 600 के उपर दोस्टों है वीडियो को लाइक करते हुए बदबद शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अपने वर के लिगेन लेकर बॉलर तयार उस्मान कादेर जहां वह बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे जहां उस्मान की ये गेन अंदर आते ही गेंद और यहां पर कोट बिहांड के अपील हुई है बहुत बड़ी अपील स्टम्पिंग की और अब देखना होगा के बैट्समेन आउट हुए है या नहीं ड्रूम बनाते हुए स्किन को स्मेश करना चाहते थे एक्ष्ट्रा कवर की जाने बैट्समेन लेकिन रहे नाकाम गेन गई वेकट के पर के पास बड़ी अपील हुई स्टम्पिंग की लेकिन अब देखना होगा के बैट्समेन स्टम्प आउट हो पाएंगे या फिर नहीं स्टम्पिंग को जो है वो सर्वाइब कर पाएगी तीम जिम्बावी या नहीं मदभीर जो के सैक बैट्समेन थे वो अपनी क्रीस से बाहर मौझू थे और यहां पर स्टम्प आउट हो सकते हैं यह बिल्कुल दोस्तों स्टम्प आउट जो है वो सकती है ये पCreere मदब spirits क्योंकि उनका पाउं उनका पाउंज इसे बाहिर था जब वेंग के पर इस गेंग को थामा वेंगे पर इस गेंग को थामते हुए देमारा स्टम्स में उन इस तरह जिम्बावे के टीमें को और विगेट का लोज करते हुए सेट बैट्समेन मदबीर जो है वो दोस्तों अपनी विकट का दूस कर देंगे जहाँ पर उस्मान का आदे रह जहाँ है वो विकट को प्राप्त करेंगे गाईज अब बड़ा दसका लगते हुए और अब सिच्वेशन को चिनु रहेगी गाईज के स्कोर रहते हुए चार रहन में टीम जिंबावे का चार विकट के नुक साम पे बड़ा दसका लगएगा टीम जिंबावे को सैट बैट्समेन मदबेर जो है वो कहने के ड्राइब करना चाहते थे सकते हैं इस ग civilizations को जाने रही। लेकसार के जाने रहीं लेकसाट के जाने रहीं आ काम और गेन जाके टक गई विकेट कीपर के हाप में विकेट कीपर ने थामा इसकेन को और विकेट कीपर जहां वो गाईज गीन को थामते हुए देमारा स्टम्स में और इस तरह जिमबावे के टीम एक और विकेट को जहां वो लूस करते हुए जी हां गाईज एक बड़ा विकेट को लूस करते हुए प्रीम जिंबाबह्वी जहाँ फिस सामा भीबी, ठाटंपायर जो है, वो इस दोस्तों इस चीज को भीबी चेक कर रहे हैं को बैसमिन आउट है, या फिर नहीं, इस सामसी को पार की जान simply जा रहा है गाईस और क भीविवगेट करूस करते हैं बाँटार है या नाट ओट है यहा गाइस अभीवी सिसको चेक किया जा रहा है के बैसमें जो है वह आउट है या नहीं क्योंकि बालर जो बैसमें थे उनका पाउं बिल्कुल क्रीज के उपर था और अब देखना होगा कि अमपायर की जान से क्या डिसीन दिया जाता है और जब विकेट केपर बैट्समेन ने विक्टों को डिसलॉज किया था तो उस वकत मेरे हिसाब से बैट्समेन का जो पाउं है लाइन के उपर मौली हो था लेकिन अभी इस चीज को चेक करेंगे अमपायर और अमपायर जो है वो दोस्तों फाइनल डिसीन दियेंगे के बैट्समेन आउट है या नहीं अभी इस चीज का फैसला किया जा रहा है इसके बैट्समेन आउट है या नहीं थर्ड अमपायर बड़ी बारिकी के साथ इस सीज का जाज़ा लेते हुए कि उनका पाउँ जी बिल्कल गाईज उनका जो है वो पाउँ पाउँ पीस से बाहिर था या नहीं इस सीज का जाज़ा लेते हुए थर्ड अमपायर अभी भी जो है दोस्तो इस चीज को चेक किया जा रहा है कि बैट्समन आउट है या नहीं और जैसे ही कोई फाइनल डिसीन आएगा तो मैं आपको बता दूँगा अपनी क्रीज से बाहर निकलते विस्किन को खेलने की कोशिश की थी और अब डिसीन पेनडिंग डिसीन पेनडिंग अडिका नॅट आउट जी हां दोस्तो not out का फसला दिया गया है हम पार की जान से एक करीबी मामला था लेकिन not out का इशारा दिया गया है और अब चौर रन में रहे रहे गा टीम जिंभावे का सकोर चार बिकेट के नुइस साम पे 12 चार अवर का खेलब तक मुकमन होचका है जहां नोड आउट का इशारा दिया गया है अमपार की जान से और अब उस्मान का देर अपने डाब्यो मैच के अंदर दो विगेट्स को अपने नाम करते हुए 23 रंस के बज जो है वो उन्होंने मेरे हिसाब से एक विगेट्ट का अपने नाम कर रखा है अब ये दूस्य विगेट्ट भी ले सकते थे लेकिन अनलग्की रहे क्योंकि दो बैक्समें थे सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा अपने अपने वर के लिगें लेकर बॉलर एक तावा फिट से आएगें क्या वो एक विगेट्ट कर दिया है वापिस बॉलर की जाने बेक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए पिचान में रहेगा स्कोर चार बेकर के निक्साम पे एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच चलते हुए दोनों टीम्स के बीच आपके ख्याल से कौन शेटी में इस मैच को विन करेगी इस मतलिक आपने बता दिना है जहां पर बाखरी साथ अबर्स का खेल जहाब गाइस हो विन कर लेगी अब्दुल कयूम भाई हमार साथ मों जोड़े हैं वलकम तो इस लाइव स्ट्रीम एंड शाहिद हुसेंद भाई एक दफा आपका नाम बोल दिया है बार बार नाम बोलूँगा तो फिर दूसरे दोस्त भी बोलेंगे कि उनका नाम बोलूँग तो इसलिए बार बार नाम कुछ है वो नहीं बुलबाती पहले विगट पांच पर गिरी थी टीम जिंबावे की दूसरे विगट चौनतिस पर गिरी थी तीस विगट सतर पर गिरी चौती विगट जो है वो गाईज 87 के स्कोर पर गिरी और अब इन दोनों प्लेयर्स के दर्मयान आठ की एक स्लो पार्टनर्शिप लगते हुए बालर था यार फाही मश्रफ दॉर्ना शूक्या थेस हुए अंपार को क्रॉस का अगेन का स्केन को बाकफर पर प्राते हुए स्माश कर दिया है डी पोइंट की जाने गाप पे है गेंद और बांडरी लाइन के पाह जाते हुए चौके के लिए बड़िया हीटिंग करेंगे फाही मश्रफ की स्केन के उपर बैट्समेन यहोने रोम बनाते हुए स्केन को स्माश कर दिया और चौका मिलेगा और चौके के चलते हुए निन्दान में रहेगा टीम जिंबादे का स्कोर चार्ट बेकर के नुक्साम पे की अचान oldest गाप मीशन ऽा लगाते वे सिंबादे के फेयर्ज प्लेद में लख कर दिया लेक्साटों कि जाना ऑल्राट बर चौके के चलते हुए स्कोर रहेगा अपनी सेंक का रहिए आप है कर रेख बैदूज LEAK जिंबादे के लिए बढ़िया क्रिकट खेलन की पॉजिशन पर फिल्टर थे मौजूद करना चाहते थे इस गेन को कैच लेकिन रहेंगे नाकाम और गेन जाएगी बांबरी लाइन के बाहर चौकी के लिए 103 रहते हुए स्कोर टीम जिम्भावे का चार बेकर कि लिंकसान पे यहां मदवीर 45 पर मौजूद है 28 स्केनों का सामना किया और अपने टैलेंट के साथ जो है वो हर किसी को इंप्रेस कर रहे हैं यह प्लेयर अलिगेन को डिफेंड कर दिया अलेकसार के जाने बार बहतरीन रणिंग बटना विकेट्स करते हुए दोनों प्लेयर चार अबर्स का खेल होना इस सबर के बाद मजीद बाकी है और देखने वाली बाकी होगी के जिम्बाब्वे के टीम इन चार अबर्स के अंदर कितने रंध बनाती है चेसोपट्यस दोस्ट वोडियो को लाइक कर चुके हैं बदबश्यों के आपका वोडियो को लाइक एंड चैनल को सब्स्क्राइब करने के लिए पहली विकेट टीम पहली फिफ्टी टीम जिम्बाबी ने चाबाली सके नों के उपर मुकमल की नौर रंज आते हुए पहली उसमान कादर की बहतरीन फिल्डिंग डाइब करते हुए यकीनी चौका रहो किंगे अपनी टीम के लिए और चौके के सिंगल के साथ बरतावा स्कूर हो जाएगा टीम जिम्बाबी का 105 चार बेकर के नुकसाम पे इस सबर के अंदर को मिलाकर 10 रंज आते हुए और अगर हम हम बात कर लेते हैं गाइज करंट रंडेट की तो करंट रंडेट के चलते हुए टीम जिम्बाबी जो रंज बना सकती है गाइज वो रहने वाले हैं इस मैज के अंदर 154 लेकिन उनको 160 का टोटल अचीव करना चाहिए कम से कम जहां आगली गेन लेकर बालर तयार वेकर टो दर शेवर्स का खेल जहां वो होना मजीद बाकी मदवीर का स्ट्राइक रिक सो तरिपन का है गाइज जहां बर्द ने पांच रंज बनाए हुए हैं मदवीर ने चालीस रंज बनाए हुए हैं जहां वहीम अश्रफ उतनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे आखरी गे किस बेर का और रब इनको तीन रंस की मजीद जरूरत है अपनी 50 को मुक्बन करने के लिए देखना होगा कि वो इस मैस के अंदर अपनी 50 को बना पाएंगी या फिर नहीं आपके ख्याल से जिंबाब्य के ये प्लेयर अपनी 50 को वो जो है वो बना पाएंग या नहीं इस कंदर 151 रंज बनाएगी लेकिन अगर उनका रंडेट बढ़कर 9 का हो जाता है तो 160 रंज बनेंगी अगर उनका रंडेट बढ़ते हुए 111 का यानिके 11 का हो जाता है तो 172 रंज बनेंगे जो के एक बहुत यचा टोटल होगा टीम जिम बावे का अगर वो इतने रंज बना लेते हैं गाईज आज के स्मैच के अंदर जहां मुहमद असनेयन में किस रंज के वजीफ विगट को अपने नाम का रखा है अपना आखरी अबर लेकर ह को सब्सक्राइए ठीम तयार दोरना शूचा टेज हुए अंपार को ग्रॉस का गेंच एलाक्श्ण के भाट जाथा वो गेंच और वाइड बाल का इशारा दिया जाएगा अपार की जानेब से लिक करना चाहते ते इस गेंको लेक्सार की जानेब लेकिन गेंद उनके बिल इस पर मौजूद है बर्ल पांच पर मौजूद है जहां मुहम्मद असन्यान अपने अमर केरी गेन लेकर तयार राफस्टन के बाट जाद आवगे इस गेन को कट करना चाहते थे डीप एक्स ट्राग अबर की जानिव लेकिन गेन उनके बल्ले का बाहरी किनारा मिस्स करते हुए जाएगी विगर्ट के पर के आप में एक और कैच आउट होने का खतरा था लेकिन अब जो है वो सिचुएशन कुछ यहों की 107 रहते वो टीम जिंबावे का स्कोर चाहर विकर्ट के निकसान पर तीन एक्स्ट्राज आ चुकी है इस सवर के अंदर इसके बाद चिगंबुरा बैटिंग करने के लिए आएंगे 120 का स्ट्राइक रेट है चिसारू का स्ट्राइक रेट पिचानमे का है चानमे का है लेकिन चिगंबुरा और यह दोनों प्लेयर अगर लास्ट तक खेलती है गाइस तो एक अच्छी चीज जो है वो गाइस यानिके एक अच्छा मैंच होते वो दिखाए दिगा इसी के अब तक दो रंज बन चुके हैं पहली गेंड वाइड डिलिवरी हुई थी दूसरी गेंड डॉट डिलिवरी हुई और तीस ट्री गेंड के उपर सिंगल आया जहां पर अल्टन चिकंबुरा ने पच्छपन मैचेस के अंदर आर सो बावन रंज बना रखे हैं टीम जिम का होज का है टीम जिमबाबे का जहां पर अब मदभीर अर्टाल इस पर मौलूद है और बरल पांच पर मौलूद बालर रहेंगा तयार बालर जो है दोस्तों तयार सामना करेंगे बालर इनको तेज खेलना होगा तेज खेलते हुए अपने टीम के स्कोर को आगे बढ़ाना होगा जहां पर अब 14 आशारियो दोबर का खेल मुकबन होज का मौहमद असन्यान अपने अबर के लिगें लेकर आगे इनका विकेट विगर आदा बाश शॉट्पिच जेगें डिफेंट कर दिया इस गेंको वापे स्बालर की जाने बहुर एक और डॉट डिलिवरी होते ह हुए कौन होगा बिन अगर एक सो साथ एक सो सतर रंज बना लेती है टीम जिंबावे तो गाईज एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच होते हुए दिखाए दिगा टीट्वन्टी मैचस के अंदर चिगंबुरा के आवरेज 20 की है टैस्ट मैचस के अंदर इनके आवरेज ओड़िया मैचस के अंदर इनके आवरेज 25 की है अच्छा रिकान है ट्रीम जिंबावे के स्वेर का और यकीनी तोर पर इनको ओडयाई मैचस के अंदर भी शामिल करना चाहिए था लेकिन ओड़ इंको incl continent नहीं किया गया जहां पर अब 108 रहते हैं ईनके उपर रोम बनाते है वो इसमाश कर दिया है डी पॉयंट की जाने रिड़ गरेगी दो फिल्टर के बीच जी हां दोस्तों क्याइट होने का खत्रा था यहां पर रहे लेकिन गेंद दो फिल्टर्स के दर्म्यान में गिरेगी और अब 108 रहते हुए स्कोर 4 विकट के नुक्साम पे विकट गिर सकता था टीम जिम्बावे का लेकिन लखी रहेंगे मुहमद अफीस इस गिन को कैच करना चाहते थे और हैदर अली इस गिन को कैच करना चाहते थे लेकिन गेन दो फिल्टर्स के दर्म्यान में गिर जाएगी और अब स्कोर रहेगा इस मैंस के अंदर 108 टीम जिम्बावे का 4 विकट के नुक्साम पे 14 दी शंबलव जाने के 14 शरिया 3 अवर का खेल अब तक कमन हो चका है कितने स्कोर बन सकते हैं जिम्बावे के टीम को कम से कम 160 रंज बनाने चाहिए और अट लिस्ट उनको 150 ज्यादा से ज्यादा 170-180 रंज अगर वो बना लेती है तो एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच होता वो दिखाए दिगा जिसी बीच इसकुन को अच्छे रंज बना रखे हैं और पिंडी क्रिकेट स्टेडियम से ये मैच इन दोनों टीम्स के दर्मयान जारी है जहां मुहम्मद हसनान की सर्वर के अंदर एक चैंस बना हुआ था कैच आउट होने का लेकिन गेंद दो फिल्टर्स के दर्मयान में गिरी वेकट के पर क्या आप में एक और डिलिवरी जी तो दोस्तो जी तो दोस्तो कितने रंज बनाएगी टीम जिंबावे बता दीजिए जरा तमाम के तमाम दोस्त के जिंबावे ही टीम जो हो आज की स्मैच के अंदर कितने रंज बनाएगी जरा अपने राय का इज़ार कर दीजिए तमाम दोस्त आस्टन के बाद जाद आव अगें स्माश कर दिया इस किन को एक्षो अगवर की जानिब गाप में है अगें सिंगल आएगी सिंगल आएगी सिंगल के लिए दोनों प्लेयर वापिस आना चाहते थे लेकिन सिंगल के चलते हुए मैदावीर अपनी 50 को मगमल करेंगी तालिया आउनी चाहिए दोस्तों इस प्लेयर के लिए जिन्होंने लाच जवाब क्रिकट खेल दी है इस मैच के अंदर और अपनी 50 को मगमल करते हुए मदब वेड़ा टीटवन्टी डैब्यू कर रहे है अपना और टीटवन्टी डैब्यू करते हुए लाच जवाब इनिक्स खेल वेड़न्टी डैब्यू कर दिया इस गेन को शॉट एक्स्ट्रा कबर की जानिब फिल्टर होएंगे माजूद करेंगे इस गेन को फिल्ट एक और जो है वो हो डॉट डिलिब्री और डॉट डिलिब्री के चल बलके सिंगल और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 112 टीम ज इलाफ बड़िया बल्लेबादी की है जो गिने बाहर की जानिब जाती है ना उनके उपर तो अपने खूब हाथ साफ किये हैं इस प्लेयर ने जिसका नाम है मदवीर और आप इस सबर के लिए इनका सामना करेंगे इस गेन को लाप करना चाहते थे लेकिन रहेंगे नाकाम जाएगी विगेट के पर के आपने करेंगी इसकेन को फिल्ड एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा 112 टीम जिंबावी का चार विगट के नुकसाम पे और अब 15 आशारिया ती नमर का खेल मुकमल होच का है 4 आशारिया ती नमर का खे है कि अगर 160 के आश पास रंज बना लेती हैं तो ये कच्छा टूटल रहेगा अंदर आती हुए गेंद और बल्ले का इंसाइड एज लेते हुए गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौके खेली इस गेंद को खेलना चाहती थे लोग उनकी जानी बैट्समेन लेकि के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब 112 टीम जिंबा बेका चार वेकर्ट के नुकसांपी पाहीम अश्रफ जो है वो दोस्तों अच्छी बालिंग करवाते हुए लेकिन अच्छी बालिंग का उनको जर्रा बराबर भी फाइदा नहीं रहेगा क्योंके गेंद उनके बल्ले क इंसाड़ाइज मिस करते हो जाएगी वेकर्ट के पर के आप में और इसी बीच साड़े छे सो दोस्त वीडियो को लाइक कर चुके हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं बहुत बश्यों के आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए महम इस गेन होगा खेल हो ना मजीद बाकी फाहीम अश्रफ अपने अबर के लिगेन लेकर एक दावा फेट से था यार स्माश कर दिया इस गेन को एक्स्ट्रा कवर की जानिव और गेन दो फिल्ट इसको चीरते हुए जाएगी बांपरी लाइन के बाहर एक और खुल्पसूरत च चौका और चौके के लगते हुए स्कोर हो जाएगा 120 टीम जिम्बावे का चार वेकर के नुकसान पर चार अवर्स का खेल होना मजीद बाकी है और चार अवर्स के अंदर टीम जिम्बावे यकीनी तोर पर चाहेगी के 40 रंज या फिर 30 से 35 रंज रों है वो लाजमी तोर प चिंड जिम्बावे का जहां पर रब जिशान है अधर भाई हमार साथ मलाइसिया से महुद हैं बदश्रों कि आपका भी साथ रहने के लिए स्यद तन्मीर अबास हमार साथ मौवजू ने हैं कैसर भाई और अली ही हाशमी ने हमें जवायन कर रखा बदश्रों के आपका सा पर रहेंगे माजूद करेंगे स्केन को फ्यूल्ड और रिसी बीच एक और जो है वो गाईज डॉट डिलिवरी मिलेगी और डॉट डिलिवरी के आते हुए स्टोर रहेगा 120 का चार विगट के नुक्साम पी और अब आखरी तीन आशर या पांच वर्स का खेल जो है वो हो न सबसे बेहतरीन प्लेयर है आज शाहिना अफरीदी को रस्टे बादी करते हुए शॉट्विच गेन को फिल कर दिया लेक्साट की जाने बैक्वर्स को लेकी पोजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे सिंगल के चलते हुए स्कूर रहेगा 102 स्रीम जिम्भावे का चार बेकर के निक्साम पिया और यूसफ अली बाई ने हुए जो आइंकर रखा बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी आसिफ जमील बाई वाली कमेंसलाम विल्कम टॉट इस लाइश चालिस के उपर 69 बना रखें एल्टन चेका बुरा इसके बाद बैटिंग करने के लिए आएंगे दोस्तों और उनकी अगर हम बात कर लिती हैं वो जिम्बावे के सबसे बेहतरीन प्लेयर ही आज शाहीना अफरीदी को रस दिया गया है जी है दोस्तों और अब हारिस राउफ कर दिया है हारिस राउफ ने अंदर आती हुए गें थी बर्ली स्किन को ड्राइब कर रहेंगे बड़ा शॉर्ट खेलना चाहते थे बर्ल और लॉंग हैडल का इस्तमाल करना चाहते थे इस गें के उपर लेकिन नाकाम रहेंगे और गेंदुन के बले का इंसाइड एज लेते हुए जाकर टकराएगी विक्टो से और इस तरह टीम जिम बाब एक और विगट कल यह था लेकिन वो अब आउट होचके हैं गाईज जहाँ पर अब नए प्लेयर एल्टन चिकमबुरा जो के एक लाजवा प्लेयर हैं सबसे बहतनीन प्लेयर हैं टीम जिमबाबवे के बैटिंग करने के लिए आएंगे और अब देखना होगा के एल्टन चिकमबुरा की जा इजाज खान एंड आसेफ उस्मान गनी जितने दोस्त नहां गई से मुझोद हैं वल्कम टुदिस लाइफिम बी स्किन के अबरिच है आट सो बावन रंस बना चकी है एल्टन चिकमबुरा एक सो ब्याली स्कन का स्ट्राइक रिट है जहां पर रब मैस के अंदर कुछी है का खेल जहां वहोगोना मजीद बाखी है पाकस्तान की जान से विकट को हासल किया गया हार इस्ट यहां वो व्कट को अपनिया नाम की है यह है कि है राण बावश जहां वो ब्ल्ट हुए इस अवर के अंदर और पाक्सथाँन के टीम जह आपनी बालिंग के सिशले को जा और पांच विकर्ट के नुकसान पे 16 शरीय पांच अबर के बाद आपने से लिए रंडेट जो हो गाइस इस मैच के अंदर होते हुए इस वकत साथ आशरीय तीम दो की 148 रंज बनेंगे टीम जिंबावी के अगर इसी अंदास से केलती है जिंबावी के टीम बॉलर आएगे इन क्या पैट्स पर आता अब अगेन दफलिक कर दिया इसके इनको लैग बाइस के सुरत में टीम जिंबावी सिंगल लेगी और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 122 विकर्ट के नुकसान पे जी हाँ दोस्तों एक बढ़िया मैंच एक अच्छा मैंच चलते हुए एक सोटे सोटे वे स्कोर पांच वेगर के नुकसान पे वे आशार या बलके अब सट्रावर्स का किल मुकमन हुचका है और एक सफ़पचिस होते वे टीम जिंबावी का स्कोर अब सास और दीस के करीब दोस्यों आँ अँरसात मुझूद बद बद शोक्री आपका सुरी गाइस के कुछ देर के लिए मैं जो है वो यहाँ पर नहीं बोल पाया कहाँ चले गए हाँ जी भाई यहाँ पर ही मौजूद हूँ बसना वो एक दो मिनट के लिए चुप हो गया था मैं माजरत इसीज के लिए जहाँ पर रब 124 तेवर टीम जिंबावे का स्कोरर रहा पांच विकर्ट के लिए तीन अवर्स का खेल होना मजीद बाकी है मदवीर साथ पर मौजूद है चिगंबुरा ने अब तक कोई रन नी मनाया बॉलर रहेंगे तयार वहाबरे आज जो है वो बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे जहां वहाबरे आज ने दो वर्स के अंदर 18 रंस दी है और एक विकर्ट को अपने नाम किया है दोरना शुरू किया तेस हुए अब पार को ग्रॉस के अगेन क्या गाइड कर दिया इस गेन को थर्ड मैन की जाने बहुरूर। सिंगल आते हुए स्कीन के ओपर सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 124 टीम जिंबाबे का पांच विकर्ट के नुक्सांपी सब्सक्राइब फिल्टर रहेगे माजोट सिंगल आते हुए फैसल खान भाई हमार साथ मुझे बहुत बहुत बश्योक्रिया आपका मोहिन ने हमें जवाइन का रखा है बहुत बश्योक्रिया आपका भी साथ रहने के लिए जहाँ अब 126 रहेगा टीम जिमबाबबे का स्कोर पांच विकर्ट के नुक्सांपे 17 शरियद ओबर के बाद मैच के अंदर 16 गिनों का खेल होना पहली इनिंग्स के अंदर जो हो 16 गिनों का खेल होना मजीद बाकी देखना होगा के 16 गिनों के उपर टीम जिमबाबबे कितने रंज बनाती है वहाब रियाज अबरदा विकर्ट एक दवाब फिर से तयार वहाब की गेन 10 शॉट पिच गेन पुल कर दिया इस गेन को मिट विकर्ट की जानेब सिंगल आएगी इस गेन के उपरार सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 127 गेन जिमबाबे का 5 विकर्ट के नुकसाम पे 17 आशार या ती नमर के बाद वहाब रियाज की स्लोस्ट वन जो गेन थे वो 132 की है जो उन्होंने आवरिज गेने करवाई हुई है वो 149 की पेस के साथ करवाई गई है जबके उनकी फास्टेस्ट डिलिवरी जो इस मैच के अंदर करवाई गई है वो 142 की है यनके 142 की पेस के साथ उन्हें बालिंग करवार किये स्मैच के अंदर जहां अब 15 गि को बैक्फूट परते हुए स्मैश कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जाने फिल्टर माजूद सिंगल आएगी स्किन के बर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा अब 108 आइस टीम जिंबावे का पांच वेकर के नुक्सान पे एक अच्छा में चलते हुए टीम जिंबावे औ पाकस्तान के दिर मियान पःला टी 20 मैं चाहां एग्ला की 20 मैं इन दोनों टीम्स के दरमान खेला जाएगा कल को और कलको इपयल का भी मैच है तो दोनों मैच इसको हम कवर करेंगे है और उसके बाद 10 तरीख को इस तोनम इस यानिके सीजिए का थीस्चा मैच के लाएगा जहां पर अब वहाब यास बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे वहाब की एगें इसकेन को फुल कर दिया लेक साथ की जानिब मिस फिल्डिंग करते हुए फाइन लेक के फिल्डर एक रन आएगा इसकेन को पर और दूस्ट्रे रन के लिए दोनों पेर वापी साहेंगे चलते हुए 130 वेगा टीम जिंबावे का स्कोर पांट वेकर के नुकसान पे और अब तीरा गेनों का खेल दोस्तों होना मजीद बाकी है तीरा गेनों का खेल जो होना इस मैस कंदर मजीद बाकी जहां वहाब याज अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे वहाब पुल करना चाहते थे इस गिन को लकसाट की जाने मदवीर गेन टकराएगी उनकी गलफ से और अब तक लिफ महसूस करते हुए मदवीर चौका लगाना चाहते थे इस गिन को उपर लेकिन रहे इंगेना काम एक बड़िया मैंच है अच्छा मैंच चलते हुए यहाँ पर छका लगाना चौका लगाना चाहते थे इस गिन को उपर बैट्समन लेकिन रहेंगेना काम रब इस मैज के अंदर सिच्वेशन को चीह है इसके स्कोर रहेगा अब एक सो तीस टीम जिमबाबवे का पांच विकर के नुकसान पे दो वर्स का खेल होना मजीब बाकी है क्या जिमबाबवे के टीम इस मैज के अंदर एक सो पचास रंस को मकमल कर पाएगी या नहीं इस मतलिक आप तमान दोस्त बता सकती है वीडियो के उपर साथ सो लाइक सोने माले हैं साथ सो लाइक सोने में अब जो है वो सिरफ और सिरफ कह लीजे के पंदरा लाइक्स की मजीब जरूर थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक एंड सब्सक्राइब का बटन मिल जाए थी वहाब रियास का ये बांसर था जो कि उनकी बॉडि से कराया और अब काफी ज्यादा तक्लीफ में दिखाए देते हुए ये बैस्मेन मदा भी रहे एक बड़ा दसका लगते हुए टीम जिंबावे के स्टेर को लाइक अगर ये स्मैच के अंदर आउट हो जाते हैं गा पे बैस्मेन इइजट होचके और अब बैस्मेन दुबारा से अपने कदमों के उपर खड़े होते हुए जबल कला इस बैस्मेन जो है बपने कदमों के ऊपर दुबारा से खड़े होते हुए क्योंकि अब फिट होचके हैं ये प्लेयर एंड लट सी वाट विलsecond in इस मैच और कॉन सेटी मिसमैच को विन करेगी, आपकी ख्याल से कॉन सेटी मिसमैच को विन करेगी, इस मतलिक आप तमान दोस्त अपने वराय का इजार कर सकते हैं, बता सकते हैं, लाइफ चाट के अंदर चॉन सट होते हुए मदभी एर 45 गिनों का सामना किया, चिगंबुरा दो पर मौझूद हैं, जो अगले अवर की पहली गिन का सामना करेंगे, और अब देखना होगा किस किसम की क्रिकेट खेली जाती है चिगंबुरा की जानब से, जिनको बाउंडरीज को हिट करना होगा, ब अच्छा टूटल, एक बड़ा टूटल जो है, बनाने में काम्याब रह सकते हैं, इन स्मैश के अंदर रवाइस, उनके लिए मैच जितना असान नहीं रहेगा, कम से कम 150 संज उनको स्कूर करने होंगे, हारी स्राउफ तयार, दारना शुक्या तेज हुए, अम पार को क्रॉ इन साइड एज लेते हुए गई, लाउन की जानेब, सिंगल आते हुए, सिंगल के चलते हुए, स्कूर रहेगा, इस मैच के अंदर अब 130 टीम, 131 टीम जिंबाभी का पांच विकट के नुक्स चांपी, अपने अमर के लिए लिए लेकर बॉलर एक तवा फिर से थे यार द डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए, स्कूर रहेगा, इस मैच के अंदर बलके सिंगल और लेक बाइस के सुरत में सिंगल लेते हुए, दोने प्लेयर सिंगल के चलते हुए, 132 टीम जिंबाभी का स्कूर पांच विकट के नुक्सांपी, अब से कुछी दिर के बाद आएगी और अब देखना होगा कि सेकेंड इनिंग्स के अंदर टीम की परफोर्मिंस कैसे रहती है, आपस्टों के बाहर जाते हुए गेंद को स्मैश कर दिया है, एक्ष्ट्रा कावर की जानिब उम्दा शॉर्ट लगेगी और गेंद जाएग वो जाएगी बांडरी लाइन के बाहर खुब सुर्ट चौका लगेगा और चौके के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा, इस मैश के अंदर अब 131 टीम जिंबाबवे का, पांच वेगर के नुकसां पी, 18 अशारिया एक अवर का खेलब तक मुकमल हो चुका है, टारगेट कम से कम 150 का होना चाहिए टीम जिंबावे का, और जिंबावे के टीम अगर 150 बना लेती है गाईस तो फिर उनके लिए इतना इस मैश के अंदर आसान रहेगा, बलके एक अच्छा में आच वोते हो दिखाए देगा, शौट पीचे गेंद, शौट पीचे गेंद और डॉट डि जिंबावे का पांच विकट के नुकसान पे, शौट रिया तमाम दोस्तों का साथ रहने के लिए, जहां आपने अबर केली गेंद लेकर बॉलर तया, दोनर शूट या तेस वे, अम पार को प्रोस का गेंद, कैसलर रूट रूट ये गेंद उठा दिया, इस गेंद को लेक साथ गेंदों के ऊपर कितने रंज बनाती है टीम जिंबावे, कम से कम 13 रंज जो है वो जिंबावे के टीम को लाजमी तोर पर बनाने चाहिए, 13 रंज बनाएंगे तो उनका स्कोर हो जाएगा, इस मैंच के अंदर कहली जेके, बला कितना गाइज उनका स्कोर जो है वो हो दूसरो चौका, क्या बात है, एल्टन चिकंबूरा के साथ ही प्लेयर मलावीर जो हाँ वो बेहतरीन चौका लगाते हुए जिन्होंने इस गेंद को कट कर दिया था और कोई मौका नहीं बनेगा, किसी प्लेयर के बास के वो करेंद को फिल्ड और गेंद जाएगी, को कट कर दिया था और गेंद बड़ते हुए जाएगी, बान्डरी लाइन के बार चौकी के लिए और चौकी के चलते हुए इसकोर रहेगा, इस मैंच के अंदर अब 107, 645 बेकर के नुक्सांपे और इसी बीच साथ सो दोस्टों है वो वोडियो को लाइक कर चुके है, मत को स्मैश कर दिया, बॉलर के बिल्कुल पास है, और गेंद गैप में रहने के बाद जाएगी, बान्डरी लाइन के बार चौकी के लिए और चौकी के चलते हुए स्कोर रहेगा, टीम जंबाबबे का इस मैंच के अंदर गाईज, आब बला कितना है, 141, 145 होते हुए स्को फिर सिंगल आएगी, सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा, इस मैंच कंदर अब टीम जंबाबे का 145 विगट के नुकसान पे, 19 अशर यद ओवर का खेल, इस मैंच के अंदर अब तक मिकमन होचका है, जहां पर आखरी चार गेनों का खेल जा होगा, इस हो ना मजीद बाकी है, आखरी चार गेनों का खेल जो हो ना मजीद बाकी है, देखना होगा, जिंबाबे की टीम आज के स्मेंच के अंदर के तने रंज बनाती है, जहां पर अब 140 होते होई जिंबाबे का स्कोर पांच विगट के नुकसान पे, अपने अबर के 30 गेन लेकर वहाब, आज एक द जहाँ दोस्तों होना मजीद बाकी है, जिंबाबे के टीम ने याद रहे टॉस को इनके और टॉस को जीते होई पहले बॉनिंग करने का फैसला के लिया, जहां पर वेसले मैद आब ये देने, आज 89 बलके 89 रंस की, आब कह लीजिए के 70 रंस के एक बहतरीन इनिक स्केल रख जहां पर रब 247 होते होई टीम जिंबाबे का स्कोर, पांच वेकर के नुकसाम पे अच्छा, एक बहतरीन टोटल बनाते होई टीम जिंबाबे जहां अल्टन चिकम बुराई सबर के लिए इनका सामना करेंगे बॉलर तैयार, जिबलकल गाए इस बॉलर जो है वो तैयार, लच्छन के बार जाते हो और रब वाइड बॉलर जिशारा दिया जा गया शोर रहेगा टीम, जिंबाबे का 249 पांच वेकर के नुकसाम पे 19 आशरी तीनमर के बात, आफ है और अभी दो रंस की जड़ोटेव्य क्सापचा्स होने में जबकि जिम्भाबे की बात कर लेते हैं तो वह यकीनी तोर पर चाहेगी के 150 कंखल करें जबकि दूसरी जानी पाकस्तान की रीम की कोशिश होगी कि वो इस मैंच कंदर रहो के जिम्भाबे के टीम को जो है गेने का अच्छा फाइटिंग टोटल बना दिया है आज के स्मैज के अंदर टीम जिंबावे ने बॉलर तयार अपने वर की चौती गेन लेकर वहाब्याज सामना करेंगे चेगंबुरा 10 गेनों के उपर 13 रण्स बना रखे हैं वहाब्याज ने 29 रण्स देते हुए एक पिक अपनी बॉलिंग के सिसले को जानी रखेंगे वहाब की एंद शॉट्पिच गेंद इस गेंद को पल कर दिया लेक्साट की जाने मिड़ान की पॉजिशन पर लॉंग की पॉजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजू सिंगल आते पिस गेंगी और इसी के साथ जिंबावे के ल विडियो के उपर अब साड़े साथ सो लाइक्स होने वाले हैं 11 लाइक्स की मिजी जरूर थे बहुत बश्यों के आपका वीडियो को लाइकन चैनलन को सब्सक्राइब करने के लिए 150 होते हुए टीम जिंबावे का स्कूर पांच विगट के नुकसां पे पांच वी गेंग होगी सबर की शाटपिच गेंग पुल किया है इस गेंग को स्मैश किया है मिड विगट की जानिब और गेंग जाएगी चक्के के लिए बांडरी लाइन के बाहर जिंबावबियन प्लेयर जो हो दोस्तों कमाल क्रिकेट खेलते हुए आज की स्मैश कंदर दूसरा चक्का ल लगाते हुए इंपॉर्टन चक्का लगाते हुए 155 हो जाएगा टीम जंबावे का स्कोर और रब कहलीजिए के एक गेंट का खेल जाए वहो ना मजीद बाकी है वहाब र्याज अपनी बालिंग के सिसले को जारी रखेंगे जहां आखरी गेंट होगी सबर के और सामना करे इसकेन का रटन चकंबुरा अगली गेंट शॉट फिच गेंट बले का बाहरी किनारा लेगी ये गेंट और विगट का लूस करते हुए टीम जिमबावे जी हाँ दोस्तों जिमबावे के ये प्लेयर रटन चकंबुरा इस गेंट को खेलना चाहते थे लेक्साट की जानेब लेकिन रहेंगे नाकाम और गेंट उनके बले का बाहरी किनारा चुते हो जाएगी मुहम्मद हफीस के हाथों में जो मौझू थे शॉर्ट पॉइंट की पॉजिशन पर करेंगी इसकेन को कैच और इस तरह जिमबावे के टीम विगट को जाव गाईज लोस करते हुए बड जिमबावे के टीम के इस टोटल को पाकस्तान के टीम चेस कर पाएगी नहीं वीडियो को लाइक करने के लिए चानल को सब्सक्राइब करने के लिए तमान दोस्तों का बहुत बहुत शूक्रिया इस वीडियो के नीच आपको लाइक और सब्सक्राइब का बटन मिल जाएग जी तो दोस्तों एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच जारी है इस वगर टीम जिम्बावे और पाकस्तान के दम्यान पहला T20 मैच के ला जा रहा है आउट होने के बाद जिम्बावे के प्लेयर ने अच्छा कमबाक किया इसमें आज के अंदर टेलर ने आज 20 रंज बनाया 13 गेनों के उपर हारे स्रॉफ की गेन पर हैदर अली के हैथो कैच आउट हुए एल्टन चिकम बलके जो इनके कफ्तान है चिवाबा ने आज कोई रंडी बनाया मुहमद है उसने अनकी गेन के उपर लबी डबली आउट हुए ये प्लेयर रेंड रही बात इसके बाद आने वाले प्लेयर की तो वो थी सीन विल्यम्स गाईज और सीन विल्यम्स भी जो है वाज अच्छा खेलने की कोशिश में थे लेकिन उनकी जानिब से सिरफ और सिरफ 25 रंद बनाया गये उसमान कादेर जो अपना डेब्यू मैच खेल रहे थे उन्होंने इनकी वेकट को अपने नाम किया वैजले मेदबीरी ने आज के इस मैच के अंदर 17 रंस की एक लाजवाब इनिंग्स खेली और उन्होंने अपनी टीम के स्कोर को 150 के उपर ले जाने में अहम किर्दार अद रिजवान के हाथों कैच आउट हुए रियान बर्ल ने आठ रंस बनाए 15 गयनों के उपर एंडर रही बात एल्टन चिकम बुरा की तो उन्होंने 11 गयनों के उपर 15 रंस बनाए पांच एक्ट्रास के मदद से टीम जिंबाब्बे ने आज के स्मैक के अंदर 100 जो है वो कह लिजे के 56 रंस का टोटल बनाया है 157 रंस का हदप दिया गया है अब टीम पाकस्तान को ये मैच विंद करने के लिए वहाब रियास की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उन्होंने 37 रंस के वजए विकट को अपने नाम किया उस्मान कादर ने तीन अवर्ज में 24 रंस के वजए विकट को अपने नाम किया हारी सर राउट ने चार वर्ज में 25 रंस देते हुए दो विकट को अपने नाम किया अपके ख्याल से कौन से टीम आज के इस मैच को विंद करेगी इस मतलिक आप तमान दोस्तों ने अपनी ब्राय का इसार कमेंट बॉक्स के अंदर लाज इस match को win करने के लिए बरहलब देखना होगा कि टीम पाकिस्तान जो है इस match को win कर पाएगी या नहीं कुछी देर के बाद second innings का आगाज होगा जहां पर बाबर आजम और फखट जमान हमें opening करते हुए दिखाई देंगे यहां गाइज बाबर आजम और फखट जमान जो है वो इस match के अंदर हमें opening करते हो दिखाई देंगे और हैदर ली नंबर तीन पर आएंगे टीम पाकिस्तान की जाहन से मुहमद अफिस नंबर चार पर आएंगे टीम पाकिस्तान की जाहन से और अच्छी क्रिकेट होती हुई दिखाई दीगे अबराल इस match के अंदर हमें जी तो दोस्तों एक बड़िया match एक अच्छा match जा लिए इस वगर टीम जिंबाबी और पाकिस्तान के दर्मयान पहला T20 match के ला जा रहा है जहां जिंबाबी के टीम ने आज के इस match के अंदर टॉस को विन किया और टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला किया होने और पहले बैटिंग करते हुए उनकी जानिव से आज अच्छी क्रिकेट खेली गई 156 रंज बनाये टीम जिंबाबी ने 6 विकट के नुकसान पे जहां अगर हम बात कर लेते हैं जिंबाबी के प्लेयर्स की तो उनकी ओपनर्स जल्दी आउट होगे थे लेकिन ओपनर्स के आउट होने के बाद जिंबाबी के प्लेयर्स ने अच्छा कमबैक किया इस मैच के अंदर टेलर ने आज 20 रंज बनाये 13 गेनों के उपर हारेश राउफ की गेन पर हैदर अली के हाथों कैच आउट हुए अल्टन चिकम बलके जो इनके कप्तान है चिवाबा ने आज कोई रंदी बनाया मुहमद है उसनान की गेन के उपर LBW आउट हुए ये प् इसमान कादेर जो अपना डेब्यू मैच के खिल रहे थे उन्होंने इनकी वेकट को अपने नाम किया वैसले मेदबीरी ने आज के समयच के अंदर 17 रंस की एक लाज जवाब इनिंग्स के लिए और उन्होंने अपनी टीम के स्कोर को 150 के उपर ले जाने में अहम किर्दार अदा किया बेहतरीन लाज जवाब बैटिंग की गई नौ चो के और एक चक्का लगाए गया उनकी जान से आज अपना डेब्यू मैच के ल रहे थे ये प्लेयर और क्या ही ताबर तोड किसम की बलेबादी की गई उनकी जान से सिकंदर अबट ने 7 रंस बनाए 5 गिनों के पर और रिज्वान की हाथों काच आउट हुए रियान बर्ल ने 8 रंस बनाए 15 गिनों के उपर एंडर रही बात ऐटन चेकम बुरा की तो उनने 11 गिनों के उपर 15 रंस बनाए 5 एक्स ड्राज की मदद से टीम जिंबाब्बे ने आज के समयर्स के अंदर 100 जो है वो कह लिए ये के 56 रंस का टोटल बनाया है 157 रंस का हदप दिया गया है अब टीम पाकिस्तान को ये मैच विन करने के लिए वहाब रियास की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उन्होंने 37 रंस के बज़ेट विगट को अपने नाम किया उस्मान कादर ने 3 वर्ज में 24 रंस के बज़ का हुआ हमें दिखाई देगा आपके ख्याल से कौन से टीम आज के इस मैच को विन करेगी इस मतलिक आप तमान दोस्तों ने अपनी व्राय का इसार क्मिंट बॉक्स के अंदर लाजमी दोर से करना है और आपको एक और चीज़ बता दूं के रिक्वाइड रंडेट जो है अब कह लिजे कि लगबग आठ का है जो टीम पाक्सीता को बनाना होगा इस मैच को विन करने के लिए बरहल अप देखना होगा कि टीम पाक्सीतान से को विन कर पाईगी या नहीं चुछी दिर के बाद सेकेंड इनिंक का आगाज होगा जहां पर बाबर आजम और फखर जम होने और पहले बैटिंग करते हुए उनकी जानिम से आज अच्छी क्रिकट खेली गई 156 रंज बनाये टीम जिंबावे ने चे विकट के नुकसान पे जहां अगर हम बात कर लेते हैं जिंबावे के प्लेयर्स की तो उनकी ओपनर्स जल्दी आउट होगे थे लेकिन ओपनर्स के आउट होने के बाद जिंबावे के प्लेयर्स ने अच्छा कमबैक किया इसमें आज के अंदर टेलर ने आज 20 रंज बनाये 13 गेनों के उपर हारेस रौफ की गेन पर हैदर अली के हाथों कैच आउट हुए आटन चिकम बलके जो इनके कफ्तान है चिवाबा ने आज कोई की रनी बनाया मुहमद होसने अंकी गेन के उपर LBW आउट हो ये प्लेयर एंड रही बात इसके बाद आने वाले प्लेयर की तो वो थी सीन विलियम्स गाईज और सीन विलियम्स भी जो है वाज अच्छा खेलने की कोशिश में थे लेकिन उनकी जानिब से सिरफ और सिरफ 25 किस रन्स बनाये चौबिस के उनों के उपर चार चौकियम्स ने लगाया है उस्मान कादिर जो अपना डेब्यू मैच्च खेल रहे थे उन्होंने इनकी वेकट को अपने नाम किया वैसले मेदबीरी ने आज किस मैच के अंदर 17 रन्स की एक लाजवाब इनिंग्स खेली औ और उन्होंने अपनी टीम के स्कोर को 150 के उपर ले जाने में अहम किर्दार अदा किया बेहतरीन लाजवाब बैटिंग की गई 9 चौके और एक चक्का लगाया उनकी जान से आज अपना डेब्यू मैच्स खेल रहे थे यह प्लेयर और क्या ही ताबर तोड किसम की बल्लेब बनाएं पांच एक्स्ट्राज के मदद से टीम जिंबाब्बे ने आज के समयाच के अंदर एक सो जो है वो कह लिजे के 56 रंस का टोटल बनाया है 157 रंस का हदप दिया गया है अब टीम पाकस्तान को ये मैच विंद करने के लिए वहाब रियास की दोस्तों अगर हम बात कर लेते उन्होंने 37 रंस के वज़ेक विगट को अपने नाम किया उस्मान कादर ने तीन अवर्ज में 24 रंस के वज़ेक विगट को अपने नाम किया हारी सर राउट ने चार वर्ज में 25 रंस देते हुए दो विगट को अपने नाम किया एक विगट को जब अपने नाम किया जो है वो अब केह ली जए कि लगबग्ध आठका है जो टीम पाकिस्तान को बनाना होगा है इस मैच को ऻुन करने के लिए बरहल बढेखना होगा कि पाई या नहीं कुछी देर के बाद second का आगास होगा जहां पर बाबर आजम और फखर जमान हमें उपनिंग करते हुए दिखाई देंगे जी तो दोस्तों एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच जारी है इस वगर टीम जिम्बावे और पाकस्तान के दमयान पहला T20 मैच खिला जा रहा है जहां जिम्बावे के टीम ने आज के इस मैच के अंदर टॉस को विन किया और टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला किया उने और पहले बैटिंग करते हुए उनकी जानिब से आज अच्छी क्रिकेट खेली गई 156 रंज बनाये टीम जिम्बावे ने 6 विकट के नुकसान पे जहां अगर हम बात कर लेते गाइस जिम्बावे के प्लेयर्स की तो उनकी ओपनर्स जल्दी आउट हो गये थे लेकिन उपनर्ज के आउट होने के बाद जिंबावे के प्लेयर्ज ने अच्छा कमबैक किया इस मैंच के अंदर टेलर ने आज 20 रंज बनाये 13 गेनों के उपर हारे स्राउफ की गेन पर हैदर अली के हैथों कैच आउट हुए ऐटन चिकम बलके जो इनके कप्तान है जानिब से सिरफ और सिरफ 25 रंज बनाये 24 गेनों के उपर चार चौके उन्थो ने लगाया है उस्मान कादिर जो अपना डेब्यू मैच खिल रहे थे उन्होंने इनकी वेकट को अपने नाम किया वैसले मेदबीरी ने आज के स्माच के अंदर 17 रंज किया एक लाज पान्स गेंगाने ने पान्स गेनों के उपर वहाब र्यास की गेन के उपर और रिजवान के हाथों क्याच आउट है रे और रांडल ने आठ रंज बनाये 15 गेनों ये मैच विन करने के लिए वहाब रियास की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उन्होंने 27 रूंज के बज़ एक विकट को अपने नाम किया उस्मान कादर ने 3 अवर्ज में 24 रूंज के बज़ एक विकट को अपने नाम किया आपके ख्याल से कौन से टीम आज के इस मैच को विन करेगी इस मतलिक आप तमान दोस्तों ने अपने व्राय का इसार कमिंट बॉक्स के अंदर लाजमी दोर से करना है और आपको एक और चीज़ बता दूँ के रिक्वाइड रंडेट जो है वो अब कहली जे के लगबग आठ का है जो टीम पाकिस्तान को बनाना होगा इस मैच को विन करने के लिए बरहल अब देखना होगा के टीम पाकिस्तान जो है विस मैच को विन कर पाएगी या नहीं कुछी देर के बाद सकेंड इंक्स का आगास होगा जहां पर बाबर आजम और फखर जमान हमें उपनिंग करते हुए दिखाई देंगे जी दो दोस्तों एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच जारी है इस वगर टीम जिंबाबी और पाकिस्तान के दर्मयान पहला T20 मैच के ला जा रहा है अच्छा कमबाक किया इस मैच के अंदर टेलर ने आज 20 रंज बनाया तीरा गयानों के उपर हारेस राउफ की गेन पर हैदर अली के हाथो क्याच आउट हुए आइटन चिकम बलके जो इनके कप्तान है चिवाबा ने आज कोई रनी बनाया मुहमद है उसनान की गेन के उप अपर LBW आउट हो ये प्लेयर एंड रही बात इसके बाद आने वाले प्लेयर की तो वो थे सीन विल्यम्स गाईज और सीन विल्यम्स भी जो है वाज अच्छा खेलने की कोशिश में थे लेकिन उनकी जानिव से सिरफ और सिरफ 25 रंद बनाया गये 24 गिनों के उपर 4 चार दार अदा किया बेहतरीन लाज जवाब बैटिंग की गई 9 चौके और एक चपका लगाए गया उनकी जान से आज अपना डेब्यू मैच खेल रहे थे ये प्लेयर और क्या ही ताबर तोड किसम की बल्लेबादी की गई उनकी जान से सिकंदर अबट ने 7 रंज बनाये 5 गिन रंज का टूटल बनाया है 157 रंज का हदप दिया गया है अब टीम पाकिस्तान को ये मैच विन करने के लिए वहाब रियास की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उन्होंने 37 रंज के बज़ेक विगट को अपने नाम किया उस्मान कादर ने 3 वर्ज में 24 रंज के बज़ेक अशी देर के बाद जी तो दोस्तों पाकिस्तान और जिंबावे का मैच जारी है जहां पर अब पाकिस्तान की बैटिंग आ चुकी है और रही बात पाकिस्तान की बैटिंग की तो गाइस बाबर आजम नॉन स्ट्राइकर एंड पर मौजूद है और वाबर आजम के साथ लेकिन रहेंगे नाकाम और गेन जाकर टकड़ाएंगे उनके पैट से आउट होते होते बाल-बाल बचे हैं यह प्लेयर और आते ही इर इस पॉसिबल जो हो दोस्तों कि समका शॉट जो है उनकी जाम से लगया अच्छा शॉट बिल्कुल नहीं था इस गेन को खेलना चाहते थे मिड़ विकट की जाने बार अग्ली गेन को देकर बॉल और एक तबा फिर से आएगेन क्या पैट सब्सक्राइब अग के टीम जिम्बावे का बिना किसे विकट के नुकसान पे दो गिनों का खेल अप तक नुकमल होच का है जहां पर अब बदबीरे जो है वो अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे जहां अधी गेन बाबर आजम इस गेन को करेंगे स्ट्रे ड्राइब सिंगल आईगी जो है वो शुडू होच की है और दो है टीम पाकस्तान का स्कोर बिना किसे विकट के नुकसान पे तीन गिनों के बाद अली गेन दा पैट्स पर आते हुँ गेन दा फ्लिक कर दिया है मोर दिया इस गेन को बाउंडरी लाइन के बाहर जाती हुए गेन चौके के लिए तो फ पाकस्तान का गाईज बला कितना चेर हेगा टीम पाकस्तान का स्कोर बिना किसे विकट के नुकसान पे जहां अपने वर के लिए लिए लेकर बालर एक दावा फिट से आएगे इन का हवा में खेला इसकेन को मिडवेकट की जानेब गैच आउट होते होते बाल बाल गेंगे प्लेएर गेंद जाएगी मिडवेकट पर मौजूद फिल्डर के पास करेंगे इसकेन को फिल्ड और अब साथ रहते हो इसकोर टीम पाकस्तान का बिना किसे विकट के नुकसान पे इस सवर के अंदर पहला वर हैं दोस्तों और साथ रंजा चुके हैं जहां बाबर आजम को आती हुई पाकस्तान का आठ आठ रहते हो टीम पाकस्तान का स्कोर बिना किसे विकट के नुकसान पे पहला वर मुकबल हुआ और वीडियो के उपर 800 लाइक सोने में अब सिर्फ और से 10 की मजीद जरूर थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक एंड सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा थैंक यू सो मच गाईज पर स्ट्विंग हैर बहुत बश्चों के आप तमान दोस्तों का साथ रहने के लिए जहां पर रब टीम पाकस्तान की कोशिश के वो इस मैच को विन करें लेकिन अ इसके बाद बैटिंग करने के लिए आएंगे मुहमद हाफीज इसके बाद बैटिंग करने के लिए आएंगे मुहमर इजवान जो हैं वो इसके बाद बैटिंग करने के लिए आएंगे और अब देखना होगा कि किस किसम की बैटिंग की जाती है तमाम के तमाम प्लेयर्स क कि जानिव गाप में है गेन दञेंद और बाबराजम के बली से निकला हुआ सिंगल निकलेगी बाबराजम के बले से जिन होने इस गेन को डैप कर दिया था धर्ड मैन किंदर साथ विकर्ट को अपने नाम किया था बलकि 5% के अंधर टोटल जो है वो साथ विकर्ट के नाम किया था जहां सूपरवर के अंधर दो विकट लेज सके थैं ब्लेसिंग मुज़रमान ही अपनी अवरके लेघन लेकर बालर था यार पकट जमान को आती गET У को ड्रॉप करते हुए टीम जिम्बावे के प्लेयर स्लिप की पॉजिशन पर चीबू चवाबा मौझू थे जो इसकीन को क्याच करना चाहते थे लेकिन रहेंगे नाकाम और गेम दा उनके हाथ से निकलते वो जाएगी थर्ड मैं की जानेब सिंगल जो है वो आएगी स्कीन क ड्रॉप किया गया फखर जमान की कैच को जो है वो ड्रॉप किया गया फखर जमान को अब दो चैंसे मिलते हुए गाइस और अब ब्लेसिंग मुजरबानी एक दवा फिर से यार अंदर आते हुए गेन बहुत बड़ी अपील हो सकती थी लेकिन लखी रहेंगे बाबराजम के गेन जो है वो जाकर टकराएगे उनके पैट से थोड़ी हाई थी ये गेन और अब मैस के अंदर सिच्वेशन को चियोंगे दस रहते हुए स्कोर बिना के सविगर के नुकसान पे ब्लैसिंग मुजरबानी जो है वो दोस्तों बेहतरी इन बॉलिंग करवाते हुए आज के स्मैस के अंदर जहां पर अब कह लीजे के दस रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर बिना के सविगर के नुकसान पे एक आशारीय तीन वर के बाद अपने अबर की चौथी गेन लेकर बॉलर जो है मुतयार ब्लैसिंग मुजरबानी दोड़ना शुरू किया तेज हुए अब पार को क्रोस के अगेन के इस गेन को स्मैश कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जानिब गेन जाएगी बांडरी लाइन के बाहर खुबसूरत चौका एक लाजवाब चौका लगाते हुए इस गेन के उपर बाबराजम जिन्होंने मिडल अफ तॉप बैट इस गेन को स्मैश कर दिया था और कोई मौका नहीं रहेगा किसी प्लेयर के बास के वो इस गेन को करिंक फिल्ड और चौका मिलेगा बाबराजम के बले से इस गेन के और चौके के चलते हुए दस रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कूर्ट बिना के सिविगर के नुक्सान पे एक शरीयती नवर के बाद बैस्ट बैसमें है टीट वन्टी के बाबराजम जिनको जिनके आबरेज अब पचास की होचकी है टीट वन्टी मैसिस के अंदर पहले इनक बासा शरीयत चार साथ की थी लेकिन अब उनकी आवरिज बढ़ते हुए यह अंदर आते हुए गेंद और बल्ले का इंसाइड आइज लेने के बाद गेंजाएगी एक टप आ लिगने के बाद बिकर के पास एक और डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कूर र के बाद है आट सो के ऊपर दोस्टें वीडियो को लाइक कर चुके हैं बद बस्टो के आपके वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां अली गेंड लेक्षम के बाद जाते हैं वगेंद कैच आउट होने का खतरा था लेकिन लगी रहेंगे बा पाकिस्तान का स्कोर बिना किसी विगट के नुकसान थी एक आशार या पांच आवर का खेली स्मैश के अंदर मुकमल होचका है जहां पैट्स पर आते हुई गेंड थी स्किन को फ्लिक करना चाहते थी बैट्स में लेक्षम के जानेब लेकिन गैप में खेलने में रहें ना स्कोर रहेगा सोला टीम पाकिस्तान का बिना किसी विगट के नुकसान पे एरिज स्टार टीवी हमार साथ मुझूद है वलकम तो दिस लाइश्ट्रीम बदबश्यों कि आपका शकील भाई क्या हाल चाल है आपका एंड जितने दोस्त जाहां के इंसे मौजूद हैं वलकम बन टुद इस लाइश्ट्रीम जिंबाबव्दे के टीम ने आज एक बहतरीन टोटल बना दिया इस मैंसके इंदार और पाकिस्तान के टीम इस टूटल का पीछा करते हुए देखना होगा कि पाकिस्तान के टीम जो है वो कितने रंज बनाती है आज इस बड़े स्कोर का पी कितेगी थैंक्यू सो मच गाइज फॉर्स ट्रिंग हेर जहां पर अब सिच्वेशन को चिह हुए गाइस के एक अच्छा मैंच एक बढ़िया मैच चलते हुए उन दोनों टीम के बीचे सोला रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कोर्ट बिना किसी विगर के नुक्साम पे और चा करेंगे स्कीन को फिर्डेक और डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कूर रहेगा इस मैच के अंदर सोला टीम पाकिस्तान का बिना किसी विगर के नुक्साम पे दो आश्वरिया एक अबर का खेल अलब तक मुकबल होच का है अंकन भाई गलत लेंग्विज का इस्तामाल नहीं चलेगा अगर आप गलत लेंग्विज का इस्तामाल करेंगे तो यूव नो प्लेस हीर इजट हो एहतराम के साथ बाचीत करियेगा स्कूर रहते हुए सोला बिना किसी विगर के नुक्सान पे चाट पीच एगेंड बाबर आजम के बल्ले से इंकला हुआ उन्दा शॉर्ट गेंड जाएगी थर्ड मैंड की जाने गाप में है गेंड सिंगल आते हुए बाबर आजम के बल्ले से दूसरे रून के लिए दोनों प्लेवापिस आएंगे और दो रंस के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच कंदर अठारा टीम पाकिस्तान का बिना किस बढल यार में वाबर आजम ने किया है इस गेंको समष मिध विगट की जाने बार गेंड जाते हुए बांडरी लाइन के बाहर खुब्सूरत चॉका क्या ही लाजवाब करिकट खेली गई है बाबराजम की जान से जिन्हें इस शॉट पिछ गेन को पुल कर दिया लेकसाट की जानीब और गेम गैप में रहते हुए जाएगी बांडरी लाइन के बाहर बेहतरीन चौका और चौके के चलते हुए स्कोर रहेगा अठारा टीम पाकसान का बिना किसे विकर्ट के नुकसां पे दो आशरिया दो वर का खेल जाए वो अब तक मुकमल हो चुका है चौका मिलेगा बाबर आजम को बड़ा खेला गया और बाबर आजम जाते हुए चौदा के स्कोर पर रहन की आबरिज जो है वो दोस्तों मजीद बढ़ते हुए स्मैस के अंदर जहां अब फखर जमान जो है वो साथ पर महजुद तीन गिनों का सामना कर रखा बलके उन्होंने जो है वी स्मैस के अंदर पांच के अंदर जहां वो इस सिंह कर दिया है लोंगओं की जाने लेकिन इस दफ़ा फिल्टर लॉंगओं की पॉजिशन पर रहेंगे महजूद करेंगे सब्सक्राइब को फिल्ट सिंगल लाएगी सिंगल के चलते हुए बाबर आजम जाते हुए 15 के स्कोर पार रहा थैंक्यू सो मच गाइज फर्स रिंग हेर बहुत बहुत शुक्री आपका साथ रहने के लिए जहां पर एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच चलते हुए बाबर आजम जो है दोस्तों कलास देर है और जहां पर अच्छी बैटिंग करते हुए बाबर आजम जिन्होंने इस गिन को स्मैश कर दिया था लोंगन की जाने बार अब अगर हम बात कर लेते हैं इस मैच के अंदर सिच्वेशन कुछ ही हुए कि पाकिसान की टीम जो है वो कर दिया है कबर और पॉइंट की जाने फिल्टर हेंगे माजूद करेंगे स्किन को फिल्डिक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए इस को रहेगा थे इस तीम पाक्सितान का बिना की सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू सो मच गाईज पर लाइक इस वीडियो और सब्सक्राइब इन दोनों टीम्स के दर्में जारी है एक बहुत ही हम मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के बीच एंड लेट सी विश्टीम इस विन दिस मैच जहां पर अपने वाखेली गें लेकर बॉलर जो हैं वो गाईज तयार बॉलर तयार अगली गेन को हावा में के लाइल लॉंगन की जानिब क्याच आउट होते होते बाल बाल बचे हैं फगट जमान और सिंगल आईगी स्केन के उपर सिंगल के चलते हुए जो है वो दोस्तों स्कोर होते हुए 24 बिना इसे विकट के नुक्सान पे एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के लिए जहां हवा में खिला था इस गेन को लेक्साइट की जानिब बार सिंगल जहाब गाई जाते हुए इस गेन को बड़ सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 23 रहेगा स्कोर बलकि 24 रहेगा स्कोर बिना किसे विकट के नुक्सान पे आस उनके बाद जाता वगेन इसकिन को स्मेश कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जानिब और गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए चौका में लेगा इसकिन के उपर कमाल के ही टीम करते हुए फखर जमान जहां इसकिन को अपर कट कर दिया था और कोई मौका नहीं बनेगा किसी फ्लेयर के पास के वो करेंगे इस किन को फ्लिड चौके के लिए जाएगी एगें दोर चौके के चलते हुए स्कूर रहेगा चौविस टीम पाकस्तान का बिना किसी विगर के नुकसाम पे बल्के अब आठाइस रहते हुए टीम पाकस्तान का स्कूर बिना किसी विगर के एकबर के बाद एक स्लिप के साथ जो है मोबालर तयार फखर जमान जो के अपनी बैटिंग के सिसले को जारी रखेंगे मज़रवान की एगें दल एक्षम पाराते हुई शॉट्पिच गेन को फ्लिक कर दिया है केल दिया है लेक्सार के जानेब मेट वेकर की पॉजिशन पर जा रहेंगे माजूद करेंगे सिंगों फ्लिडी से बीच सिंगल आते हुए इन दोनों प्लेयर्स के लिए और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा हम तीस टीम पाक्सितान का बिनाके सिविकर के नुकसां पर पहला वंडे मैच पाक्सितान के टीम ने 25 रून से विंग किय सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब इस मैच के अंदर 30 पाक्सितान का बिनाके सिविकर के नुकसां पर रंडे अच्छा चलते हुए और इसके बाद होगी PSL जी हाँ गाईज दस तारीख के बाद IPL का खेल जहाँ समाप्ठ हो जाएगा PSL जहाँ बश्रू हो जाएगे PSL के मुलतान सुल्तान वर्सिस काराची किंग्स एंड लाहोर कलंदर वर्सिस पिशावट जलमी मैच किला जाएगा एक ही दिन के अंदर दो मैच के लिए जाएगे जबके 15 तारीख को जो है वह सेकंड प्ले आफ किला जाएगा जहाँ इस गेन को स्मैश कर दिया था और गेंद ने कहा कि ना भई ना आज मैं किसी का हाथ में नहीं आओंगी और गेंज आते हुए मिट विकेट के जानी बांपरी लाइन के बाहर एक बहुत बड़ा चक्का असी मेंटर का लंबा चक्का लगाते हुए फखड़ जमान और फखड़ जमान को जिम्बावी घडिंग वैसे भी पसंद है फखड़ जमान को इसके इलावा एक आद और टीम भी जो है वो काफी पसंद है तो फखड़ जमान जो है वो अपना बरपूर जो है वो फाइदा उठाते हुए यहां पर टीम जिंबाभी के प्लेयर्स का यानि के इस टीम का जहां अगली गेन को डिफेंट कर दिया है कवर और पॉयंट की जाने पॉयंट की पॉजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे स्किन को फिल्डेक और डिलेवरी और डिलेवरी चलते स्मैश कर दिया था एक्स्ट्रा कवर की जानिब और गेंद हावा में रहने के बाद गई थी कह लिजे के सीधा बांटरी लाइन के बाहर चक्के के लिए और चक्के के साथ अब 36 रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर्ट बिना किस विगट के नुकसां पी पाकस्तान को पखट जमान जो इस गेंद के उपर चक्का लगाना चाहते थे रहेंगे नाकाम और गेंद हावा में रहने के बाद जाएगी सिधा फिल्डर के आथ में जो मौझूद थे इस तरह को छेंडोर नुक्रिए और साकंसा चाहित इंडा करेंगे सिधीन को फिल्ड और इस तरह किया स्वेट शामर्च को विगट करेंगे सिधा और अगर हम देख लेती हैं टीम पाकस्तान को तो उनको बड़ी पार्टनर्शिप की ज़रूर थी लेकिन फगर जमान जल्दी आउट है चतिस के स्कॉर पर पाकस्तान की टीम अपनी पहली बिगट के लोज करते हुए और अलगे पाकस्तान जो है वो इस मैच को विन करने में काम याब हो पाएगी यह नहीं रंडेट तो टीम पाकस्तान का लगबग ठीक चल रहा है लेकिन रंडेट के ठीक चलने से कुछ नहीं रहने वाला दोस्तों आपको बड़ी पार्टनर्शिप को लगाना चाहिए आपक फान से बढ़ना होगा कि विटिस को लोस नहीं करना और रहना बॉल ही चाहिए पार्टनर्शिप जो है वह आपकी चल रही हो तो उस पार्टन्षिप को जो है बढ़ाना होगा यहां आपने वर के लिगेन लेकर बालर जो है वो ठहर ह duhring ए तैयार मुझार बादी ने बल् कि यहां गाइज पुल करना चाहते थे सकेंट को फकर जमान लेका बाहरी किनार लिया और बाहरी किनार लेने के बाद गई सिधा फिल्टर के आत्में जो करेंगी सिकन को कैच और इस तरह टीम जो है वो विकट को लोज करते हुए जी हाँ गाइज जो विकट को जाव लोज करते हुए टीम पाकिसदान और अरब स्कोर रहेगा चतिस चतिस रहते हुए स्कोर इस मैच के अंदर जहां बाबर आजम इस सवर के लिगें का सामना करेंगे बॉलर आएगे इन क्या विकट विकट आता पगेंदर डिफरेंट कर दिया है इस स्केन को एक्स्ट्रा कवर की जानिब सिंगल आएगी इस के उपर बलके सिंगल लेना चाते रीडिट करना होगा टीम पाकस्तान को अपनी इनिंग्स को बाबर आजम बले ही मौजूद है लेकिन बाबर आजम के उपर भी प्रैशर जरूर से आएगा जहां शाट पीचे गेंद सिंग को स्मैश कर दिया कवर और पॉइंट की जानिब कवर के फिल्डर की लाजवाब दाइव करते हुए सिंगरोखेंगे जी बलकल गाईज डाइव ज है वो करते हुए सिंगरोखेंगे और यकिन ही चोगा बचेंगे अपने टेम के लिए आज मैंеюсь बाबर आजम में वह चोगा लिगाना चाहते थी इसे इन के आप स्के नहीं आज टैंक्ना बम काम औ काम होते होते हैं बाल बाल बचे हैं बाबर आजम गेन जाएगी लॉंग अन बिल्ड ऑन की पॉजिशन पर मौझूद फिल्डर के सर की उपर से चौकी के लिए अच्छी गेन करवाते हुए यह प्लेयर जिनका नाम है नागार रावा और रूंकी यह गेन दा वेकर टू एकर आत चौकी का पाकस्तान का स्कोर इनके रंड रेर्ड थोड़ी स्लो हुई थी लेकिन आप जो है वो दुबारा से रंड रेर्ड पिक अप करना शुरू कर देगी बॉलर तयार रास्ट्रंग के बाद जादा वा गेन इस गेन को लैप करना चाहते थे कट करना चाहते थे बाबर आजम लेकिन रहेंगे नाकाम और गेन उनके बल्ले के बिल्कुल बाहरी कनारे को मिस करते हो जाएगे विकर के पर के आपने एक और डिलेवरी कैच आउट होते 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 बाल बाल बचे हैं यहाँ पर बाबर दी आजम जी हाँ गाइस कैच आउट जो है वो बाल बाल बचे ही हैं कैच आउट होते होते अगर ये गेंद हलका से भी बला चूजाती तो गेंद जानी थी विकर्ट के आप में और विकर्ट के पर ने बिना किसी गलती के उनको जो है वो आउट कर देना था और अब 40 रहते वेटिंग पाकसान का स्कूरिक विकर्ट के नुकसान पे चार आशर ये पांच अवर के बाद अपने वर के आखरी गेंद लेकर बालर तयार इस गेंद को स्लैश कर दिया है पॉइंट की जाने भावा में है गेंद और क्याच आउट होते होते बाल बाल बचेंगे एक दवा फिर बावराजम गेंद हवा में रहने के बाद जाएगी थर्ड मैं की जाने थर्ड मैं की पॉजिशन पर फिल्ड रहेंगे माजूद करेंगी स्किन को फिल्ड और रब सिच्वेशन को शियों चलते हुए है कि 40-41 हो कि आपको बताता रहूंगा कि बाबर आजम के शुरू होने से पहले अब अगर हम देख लेते हैं गाईज उनके आवरेज को उनके आवरेज यकीनी तोर पर बढ़ रही है जहां स्ट्राइक पर मौझूद है बाबराजम में किस पर मौझूद है अच्छी बैटिंग करते हुए और इनको अपनी टीम को यह मैच जित्वाना होगा पिछले मैच क अंदर भी अच्छा खेला था बाबराजम ने और अब बाबराजम के आवरेज बढ़कर पचास आशार यह चे की होचकी है लगबग 0.9 का फर्क पड़ चुका है उनके आवरेज के अंदर हलाकि उन्होंने अब तक 21 स्केनिंग्स खेली हुई है इस मैच के अंदर अगर वो 50 बना देंगे क्यों तो उनके आवरेज 51-52 के पास हो जाएगी पैट्स पर आते हुए इनको फ्लिक कर दिया है लक्सार के जाने से उन्होंने इट विकट्ट अब तक लूज कर रखा है है और हैदर अली पहली दफा जो है वो फ्राइक पर मौझूर रहेंगे इस मैच के अंदर पहली दफा इस ट्राइक का सामना करेंगे है आदर अली और अब देखना होगा के हैदर की जान से किस किसम के बाटिंग की जाती है यॉर्क लेंच गेंद और इस गेंद को फ्लिक कर दिया लाइक साट की जाने इप सिंगल लेंगने की कोशिश इन दोनों प्रेट्स के दर्मियान लेकिन रहेंगे नाकाम और अब रहेगा स्कोर 42 से विकट के नुकसान पी पांच आशार याद ओवर का खेल अब तक मकमल होच का है साड़े जो हैं वो हो साथ सो लाइक सोने वाले हैं वीडियो के उपर जहां तेरा लाइक स्टीम अजी जुरू थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक एंड सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा जिम्बाबवे के टीम ने याद रहे 156 रंज बनाए और रोजनों ने चे विकट को लोज के आपकस्तान के टीम इस बड़े टोटल का पीछा करते हुए और अब देखना होगा पाकस्तान के टीम कितने रंज बनाती है आज के स्मैच के अंदर जहां धर्ड बैंड के फिल्डर को डारेक अंदर लाया गया है चिंडरी चितारा की अगें दो विकट विकट आते हुए स्किन को स्मैश कर दिया है लोगन की जानेब गैप में है गेल सिंगल आईगी स्किन के उपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 43 टीम पाकस्तान का एक विकट के नुकस्तान पे पांच आशरीय तीन अवर के बाद और अभी भी इस मैश के अंदर के लिजे के जो आवर्स बचे हुए है गाईज वो 14 आवर्स का खेल जा है वो होना मजीद बाकी है और अब देखना होगा के 14 आवर्स के अंदर कितने रंज बनाएगे टीम पाकस्तान तेन तालिस रहते हुए टीम पाकस्तान का स्कोर एक पिकट के नुकसां पी को स्माश के आख कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेयर के बास के वो स्कें को रोके और गें जाएगी बार्ण प्रेलाइन के बाहर चौकी के लिए और चौकी के चलते हुए चलते हुए गेंग तेस हादों के साथ इस गिन को फिर से फ्लिक कर दिया है लेकिन इस दफाए गेंग जाएगी और चौकी के लिए बाल्ड्ड रिलाइन के बाहर दो लगातार चौके लगाते हुए рьृष से इस गेंग और प्रेट पर आती हुए इस गेंग को तेज हाथों के साथ लिक कर दिया इंगी बाकवर्डável की जानए बाल्ड्ड रिलाइन के बाहर चौकी के के लिए और चौके की साथ बरताभवा स्कोर हो जाएगा है इस मैस के इंदर से निश सीं पाकिसान का इक विकट की जानेब शिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा पाईकावन से बावन टीम पाकिस्तान का एक वीगट के लिए उकस्तान पे चे वर्स का खियल मुकमिख मुख़ा पावर प्ले के अंदर पाकिस्तान की टीम ने अच्छे रंज बना दिये 85 गिने और 85 गिनों के उपर 100 बलके 84 गिने और 105 रूंस की ज़ूड़त है जहां पिछले अबर के अंदर चितारा की गिन बादी के उपर बाबराजम ने लगा थार दो चौके लगाए दो चौके जो है उनकी जान से लगाएगे और अब situation कुछ यूँ है इस मैस के अंदर के बाबराजम इस बैटिंग ओन 30 और बाबराजम के अबरिज को गाईज अगर हम देख लेते हैं तो उनकी अबरिज जो है जो है जो मुसलसल बढ़ते हुए जहां अगर हम बात कर लेते ह उनकी आबरिज जो है वो गाईज बढ़ चुकी है बाबन रहते हो टीम पाकस्तान का स्कोर एक विकट के नुकसान पर थैंक्यू सो मजच गाईज फो और स्ट्रेंग हीर ओ भई ओ भई लंकन प्रियमर्ड लीग भी जो हो दोस्तो 27 तारीक से शुरू हो रही है अंदर आते विगेन इस गेन को स्माश कर दिया है वापिस बॉलर की जाने बेक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा यहाँ पर अब सत्रा टीम पाकस्तान का दो विकट के नुकसान पर अलिगेन दपाट पर आते विगेन को फ्लिक कर दिया अलेक साथ की जाने मिट विकट की पॉजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजूद सिंगल आएगी स्किन के उपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा तरी पनीक विकट के नुकसान पर बड़ी ख़बर दे दूँँ आप तमाम दोस्तों के तमाम दोस्तों को कि यहाँ पर जी हाँ दोस्तों 23 मैचिस के ले जाएंगे स्री लंकन प्रिमेर लीक के अंदर और उसका आगास हो जाएगा मेरी हिसाब से बलाब कब जी हाँ गाइज स्रिलंकन प्रीमिर लीग का आगास हो जाएगा 27 नमबर से उस लीग का आगास होगा और 27 नमबर को हमें 5-6 मैचिस होते हो दिकाए देंगा अगली गेंद आस्टों के बाट जाता है वगेंद इस गिन को गाइड कर दिया थर्ड मैं की जान सिंगल आएगी सि सिंगल के चलते हुए चापन रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर एक विकर के नुकसां पे 6 आशारिया थी नमब के बाद था थैंक यू सो मच गाइज फॉर स्विंग हीर आपके ख्याल से कौन सी टीम जीतेगी यह आपने बताना है और इसी बीच साढ़े आट सो दोस जाओं 51 की होते हुए बाबराजम के आवरेज जहां हैदर अली ने स्केन को फिर से कट किया है डी पॉइंट की जानिब सिंगल आएगी जी पीजी अंदासे और सिंगल के जलते हुए स्कोर रहेगा चापन टीम पाकस्तान का एक विकर के नुकसान पे सिरिलंकन प्रीमेर लीग का आगाज 27 तारीख को होगा और 27 तारीख को ही जो है वो दोस्तों मैच खिला जाएगा यहाँ पर प्यों सीपियल का अगास कब होगा तो सीपियल अब कहले साल में अगस्ट सेप्टम्बर में जाकर खेली जाएगी असीगेन 102 रंज के जरूरत हैदरली मौझूद है और हैदरली का साथ देने के लिए जो प्लेयर आज के समयच का हिस्सा है गाईज वो वला कौन है हैदरली के साथ बाबर आजम मौझूद है 33 पर और अब देखना होगा के बाबर दी आजम जो है वो कितने रंज बनाते हैं आज के समयच के अंदर और क्या वो अपनी टीम को जित्वा पाएंगी यह मैं आच या फिर नहीं बाबर आजम 34 पर माजूद और अब वो अगले अवर की पहली गेन का करेंगे सामना जहां पर टिंडाई चितारा ने जो है वो दो वर्स करवाए और टिंडाई चिसारू ने जहां वो यह कवर करवाया एक अचावर करवाते हुए जहां पर अब नगारावा जो है वो बाबर आजम के पास एक बड़ा मौका होगा के वो इस सीरीज के अंदर सिरुफ और सिरुफ उनको जो है वो आट पॉइंट्स लेने होंगे अगर बाबर आजम आट पॉइंट्स ले लेंगे तो वो फिर से नंबर वन की पोजिशन को अपने नाम कर लेंगे और इस मैच के बाबर आजम फिर से हमें नंबर वन पर जाते हुए दिखाए दिए पाट पर आजम की तो उनको सिरफ और सिरफ आट पॉइंट्स के जरू थे और आट पॉइंट्स उनके होच के हैं दोस्तों जितनी उन्होंने इनिंस खेल दी है ना 35 रंस की तो उनको आट पॉइंट्स अब तक मिल चुके हैं लेकिन वह भी एड्ड नहीं होंगे उनके जो है वो पॉइंट्स टेबल में 58 रहते हुए स्कूर एक विगट के नुकसां पर शाट पी जिगेन पुल कर दिया स्केन को लगसार के जाने मिट विगट के पॉजिशन पर फिल्टर रहेगा माजूद कर साथ आशर यती नुवर का केल जो है वब तक मुकमन होच चुका है जहां अपने वर केली गेन लेकर बॉलर एक तबा फिर से आगे इन का स्मैश कर दिया इस गेन को मिट विगट की जाने ब फ्लैट चौका लगाते हुए हैदर अली क्या ही बड़िया शॉट लगा गया उन चौका लगा गया है एदर अली के बले से और अब बासर रहते है वो टीम पाकिसान का स्कोर एक विगट के नुक्सान पे साथ आशर ये चार वर का खेल इस मैच के अंदर अब तक मुकमन होच का है अली गेंद बड़िया गेंद और आई थिंक विगट को लोज कर दिया है टीम पाकिसान ने विगट को लोज करते हुए टीम पाकिसान हैदर अली के बले का बाहरे किनारा लेगी ये गेंद और हैदर अली का बैट चूते हुए जाएगी विगट के पर के हाथ में और अब जो है वो विगट को लूज करते हुए बहुत ही बेहतरीन कैश नाम आ गया है विगट केपर की जान से जिन्हें डाइब करते हुए सके इनको कैश किया और इस तरह पाकस्तान की टीम विगट को जो है वो गाईज लूज करते हुए टीम पाकस्तान बड़ा दसका पाकिस्तान पे 7 आशरीय पांच बच के बाद जिबिल कुल गार इस विकट कर लोज करते हुए हैदर अली आउट होगे है और हैदर अली के आउट होने से यकीनी तोर पर पाकिस्तान की टीम को जहाँए फेक्ट लाजमी तोर पर पर पड़ेगा और अब मैच के अंदर सिचुएशन कुछ ही हूँ के 62 होते हुए स्कोर दो विकट के नुकसान पे 7 आशरीय दो आवर का पांच आवर्स का खेल मुकमन होचका नगारावा की गेंद थी बढ़ने के बाद हलकी सी बाहर की जान निकली गेंद और बल्ले का बाहरे के नारा चूते हुए गई विकट के पर के आपने करेंगे इस किन को कैच और इस तरह पाकिस्तान की टीम विकट करने के लिए लाया गया है और देखना होगा के हफीज की जान उससे किस किसम की बैटिंग की जाती है विचानमे मैचेस खेले गए है 2147 बना रहे हैं मुहमद अफीज ने और यकीनी तोर पर वो चाहेंगे कि अपनी टीम को ये मैच जित्वाएं क्योंके सीनियर प्लेयर हैं प्रो प्लेयर हैं और अगर उनके होते हुए भी टीम मा पाकिस्तान ये मैच नहीं विन करती गाइस तो फिर कह लिजिए के उनके होने का जो है वो कोई भी फाइदा नहीं रहेगा इस टीम को बॉलर तैयार दाना शुक्या तेज हुए अमपार को प्रोस के अगेन के अलक्षम परादव अगेन दफलिक कर दिया इस गिंग को लेक्साट के जाने मिड़ विगर की पॉजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे स्किन को फिल्ट सिंगल आएगी सिंगल के चलते के क्रीब दोस्तों हैं वो हमारे साथ मुझूद हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंड चानल को सब्सक्राइब करने के लिए जी तो दोस्तों तेहत्तर बलके बहत्तर गेने और चौरान मेरंस की जड़ूरत कौन से टीम आपके हैल से इस मैज को विन करेगी इस मुतलिक आप अपने व्राय का इसार कर सकते हैं बता सकते हैं लाइफ चाट के अंदर जहां पर मुहमद अफीज एक पर मौझूद हैं बाबर आजम 35 पर मौझूद हैं इंडाइच चिसारो ने एक कवर करवा रखा है रिचर्ड नगारावा ने जो है वो इस मैज के अं आप तक मौझद है रिचार के बाहर निकलते हुए चौका लेगा चाहिए विच्टा रहेगा आप तक मौझूद ही एक निकलते हुए चौका लगाना चाहते थे इसकेन के उपर बैट्समें लेकिन रहेंगे नाकाम और अब 63 सेट रहते हुए स्कोर दो विकट के नुकसाम पे आस्रंग के बाद जाता हुए इसकेन को ड्राइब कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जाने बफर्ड रहेंगे माजूद करेंगे इसकेन को फिल्ड और अब सिच्वेशन को चीओं के 63 सेट रहते हुए टीम पाकसान का स्कोर दो विकट के नुकसाम पे आठा शर्या 3 नुमर के बाद आस्रंग के बाद जाते हुए इसकेन को फिल्ड से स्मैश किया सिंगल आएगी इसकेन के उपर इजी पीजी अंदास से सिंगल लेंगे ये दोनों फ्लेयर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा अब 64 पाकस्तान का दो विकट के नुकसाम पे आठा शर्या 4 के बाद एक और सिंगल आईगी बावराजम के बल्य से और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा आप चान तीम पाकस्तान का दो विकट के नुकसाम पे स्मेश किया है इस गेन को मुहम्माद अफीज ने एक्स्ट्रा कवर की जानिब और गेन जाएगी बार्मरी लाइन के बाहर जी बिल्क लगा है इस एक बेहतरीन चौका लगेगा और चौकी के लगते हुए अब स्कूर रहेगा हुना तर्टीम पाक्स्तान का दो विगर्ट के लुकसान पे कि थैंक यह सो मज़ गाइज आफर स्विंग है रहुल दास ने हमें जोइन करका बिलाखर बहुत बहुत शोक्री आपका आसे भाई हमार साथ मों जो दें बहुत बहुत शोक्री आपका भी साथ रहने के लिए लगार आप बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे पैर्स पर आती हुए इनको फ्लिक कर दिया अलेक साइट के जाने सिंगल आएगी इसके इनको फरावर सिंगल के चलते हुए स्कोर रही गाई स्मैस कंदर सतर टीम पाकिसान का दो विगट के नुकसान पर सतर रहते हो टीम पाकिसान का स्कोर दो विगट के नुकसान पर नौ आशर यही कवर का खेली स्मैस के अंदर अब तकम कमल होच का हैं जिंबाब्वे की टीम का स्कोर भी सिस्टेज के उपर सतर था और पाकिसान का स्कोर भी सतर रहते हुए यहां मुहमाद अफीज को आएगी यह शॉट पिच के इंद और पुल कर दिया है स्केन को मुहमाद अफीज ने लेक साट की जानिव सिंगल आएगी स्केन के उपर और सिंगल जहां दोस्तों आते हुए सिंगल के साथ बरतावर स्कोर रहेगा इक तरदो विकट के नुकसान पे कि अच्छी कमेंटरी करो और एक्टिंग ना करो भाई मेरी हम ऐसे ही करते हैं सुनना चाहते हैं तो आपको हजारों लाखों वेलकम और नौब आ इशारा दिया जाएगा अंपार की जाए जान से प्रीए हिट होगी और फ्रीज़ का सामना करेंगे बाबर आजम एंड लेट्सी के बाबर आजम जो है वो इस गिन का बरपूर अंदा से फाइदा उठा पाएंगी या फिर नहीं जी हाँ गाइज जी हाँ गाइज यहाँ यहाँ गाइज यहाँ पर नो बोल का जो है वो इशारा दिया गया अब रहेगा स्कोर बाबर आजम लगाएंगे एक बेहतरीन चक्का वाह क्या बात है बाबर आजम ने स्मैश के इस गेंड को और अब फॉर्टीज में दाकिल होते हुए बाबर आजम जो चले गई है गैप में है गेंड और एक और खुबसूरा चौका क्या बात है कट किया था इस गेंड को और कोई मौका नहीं बना फुर्टर के पास गेंड तो बल्ले से ऐसे निकली जैसे गोली जो है वो पिस्टल से निकलती है और गई डी पॉइंट की जाने भालां के फुर्टर मौजूद थे दो फुर्टर्स डाइब करते हुए अब बे यासी रहते वे टीम पाकसान का स्कोर दो विगट को नुकसाम थे नो आशर ये ती नुवर के बाद नागार अब अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे अल्डी गेंड लेकर जो है वो बॉलर तयार वेकर टो विकर आता वो गेंड इसकिन को स्मैश कर दिय अमिड ओफ की जाने इब सिंगल आएगी स्किन को पर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा तेरा सी टीम पाकस्तान का दो विगट को नुकसाम थे नो आशर ये चार अबर का खेली स्मैश के अंदर अब तक मुकमल होचका है हफीज साथ पर मौजूद हैं बाबर आजम 42 पर मौजूद हैं 32 गिनों का सामना करका है दो रंस की उनको जरूर थे अपनी 50 मुकमल करने के लिए और ला जब आब 50 रहने वाली है बाबर आजम की गाईज और उनकी आवरीज मुसलसल बढ़ते हुए आवरीज जो है वो बाबर आजम के होचकी है साड़े 32 के आवरीज होते हुए गाईज बलके साड़े है जो है वो 51 के आवरीज होते हुए बाबर आजम की जो कि इस मैच के शुरू होने से पहले साड़े उनकास की थी और इसी बेचे स्किन को स्मैश कर दिया है मौहम्मद हाफीज के बल्ले से निकला हुआ उमदा शौ दोस्तों बाबर आजम की बात कर लेते हैं तो वो थर्ड मैन की जाने जब भी खेलने की कोशिश करते हैं तो वो आउट होने की कोशिश में रहते हैं लेकिन अगर हम बात कर लेते हैं है तो नागारावा की गेंद स्विंग होती है दोस्तों और नागारावा की गेंद को ज पाक्स्तान कबल के अंजी 84 होते वे स्कोर 85 होते वे माफ के जगा स्कोर 2 एकर किनुकसां पे साथ येने 72 तरवन के जरूर रट कॉंसे टीम जितने वाली है जल्दी से बताईगा वोडियों के वपर 900 लाइक्स होने वाली है पर दोस्तों फिर से चलते हुए बाबराजम अची फोर्म में हैं डूसरी जाने बा ब्रैंडन टेलर चीफल में हैं एंड रही बात इसमैच की गाइस तो एक अच्छा मैच जो है वो दुस्तों चलते हुए इन दोनों टीम्स के बीच यहां प्रफिंट बाइब रहींगे माजूद करेंगे स्कीन को फिल्ट और इस बीच बाबर आजम करेंगे अपनी 50 को मकमल तालिया होनी चाहिए गाईज बाबर आजम के लिए और अगर आपको बाबर आजम की निग्स जड़ा बर अच्छी लगी तो इस वीडियो के निचा आपक 50 को मकमल कर लिया है बाबर आजम ने जिन्होंने 34 किनों का सामना कि अपने 50 को मकमल किया एका लाज जवाब और बेहतरीन इनिंग्स जो है वो खेले गई उनकी जानम से 86 रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कोर दो वेकर के नुकसान पे 10 अशर या दोवर के बाद अपने अवर की 30 ट्रीगन लेकर बालर जहां वो टहरेंगे तयार सामना करेंगे इसके इनका मुहमद हाफीज आठ पर मुझूद है मुहमद अफीज जो के सीनर प्लेयर है प्रो प्लेयर है अपने टीम के और अब देखना होगा किस किसम के बाटिंग की जाती है मुहमद अफीज की जाम से पाकिस्तान का यूनिफॉर्म बिल्कुल वही उनिफॉर्म है जो के इन्होंने यूस किया था इंग्लैंड के खिलाफ T20 मैंक्सिस के अंदर और इन्होंने अच्छी सीरीज खेली थी वो शाट भी जगेन कट कर दिया स्केन को डी पॉइंट के जाने बुम दा शॉर्ट सिंगल आएगी स्केन के उपर और दो स्ट्रेट रण के लिए दोनों प्लेयर वापीस आएगे दोर रंस आएगे स्केन के उपर और दोर रंस के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब 89 टीम पाकस्तान का दो विकट के नुकसान पर स्यद बहाज जैदर ने हमें जो इनकर रखा है बदबश रोकिया आपका भी साथ आने के लिए गलत लेंग्विज का इस्तामाल नहीं चलेगा अमान सिंग यहाँ पर अब 86 होते है वो टीम पाकस्तान का स्कोर दो विकट के नुकसान पर अरे बाई चौके को चक्किया जा रहा है कि यह इन्द चौके के लिए बांवरी लाइन के बाहर गई थी यह नहीं अब देखना होगा कि चौका जो है बुंद को मिलेगा या फिर नहीं 86 होते हो टीम पाकस्तान का स्कोर दो विकट के नुकसान पर अब भी चौके को चक्किया जा रहा है कि यह इन्द चौके के लिए बांवरी लाइन के बाहर गई है या फिर नहीं और जैसे ही कोई result आएगा तो आपको ज़रूरू बताऊंगा इस राडूल मलिक भाई हमार साथ मौईवद है हेलो और वेलकम टो दिस लाइफ स्रीम सेयद बहाज है जो है वो हमार साथ मौईवद है एलो एंड वल्कम टू दिस लाइव स्ट्रीम एज वेल बहुत शुक्री आपका भी साथ आने के लिए डाइव करती हुए फिल्टर ने स्किन को रोका था लेकिन अब चेक करना होगा कि चौका बनेगा या फिर नहीं संदीब शर्मा बाई माफ करो जाओ जो बोलना है बोलो हुँँँ नाइटिव माइंड सेट वाले बंदे ऐसी ही हुँद जी तो दोस्तों यहाँ पर 89 रहेगा स्कोर दो लिगट के नुकसान पर मुझे किसी के खिलाफ बात करने की आदत नहीं है लेकिन अगर मेरे हो गये थे बाद में याद है ना आपको फिर तो इसलिए आप से मैं बोलता हूँ बार-बार के सिरफ और सिरफ अपने टीम किसी स्पोर्ट किया करें किसी टीम के खिलाफ ना बोला करें लेकिन आप जो है ना समय नहीं आती पता ने क्यों कौन सी मटी लगी हुए तो दोस् स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर तेरान में टीम पाकिस्तान का दो विकट के नुकसांब गाली की बात नहीं होती भाई बात होती है कि आपने अपना मैंड सैट कैसा रखा हुए लेकिन आपका मैंड सेट यहीं है कि आपने आकर बाबर आजम और पाकिस्तान के टीम के करेंगे दोनों के एर और सिंगल के साथ दूस्राइन भी आएगा दो रूंस के साथ वरतावा स्कूर हो जाएगा पी चानमे टीम पाकस्तान का दो विकट के नुकसां भी दस आश्वारिया पांच अवर का खेल मुकमल होच का हैं अब दी बकार इन सारी भाई हमार साथ महुझूद हैं वलकम टुदिस लाश्ट्रीम पार आते हुए इंद फ्लिक कर दिया सिंगल के साथ की जानेब सिंगल आते हुए सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा अब चानमे टीम पाकस्तान का दो विकट के नुकसां पे ग्या कि वोस्मेंट को जित पाएंगे यह नहीं है वीडियो की ऊपर वीडियो के ऊपर जो हो गाई जब 8 लाइक्स की मजीज जरूड़त था नौस्व होने में अब देखना होगा कि आप वीडियो के उपर नौस्व लाइक्स कर पाएं यह तो आज हमारा टार्गेट पैसे हजा है ना उसका रुत्बा बराबर होता है अगर आप वर्ड कप के अंदर या फिर ये जो लीग स्टेज चल रही थी ना पिछले दिनों के अंदर जिम्बावे के टीम ने पाकस्तान को हराया था सुपरवर के अंदर जाकर तो उनको भी 10 पॉइंट्स में ले थे और इस तरह पा अगर वो इंटरनाशनल टीम है तो इट मैटर्स ब्रो यह चीज जो है वो मैटर करती है और इसी तरह बाबर आजम जो है वह यहां पर दो रंज को अपने नाम करेंगे अंदा रंग बढ़ नवेकर्स करते हुए दोना प्लेयर मुहमाद आफीज जो है वो सिंगल कमकमन के लेकिन दो स्ट्रेडरन के लिए वापिस आना चाहते थे बरहल सिंगल ही आएगी और सिंगल के साथ बरतावा स्कूर रहेगा 97 टीम पाकिसान का दो विगर के नुकसान पे और इसी बीच बाबर आजम की बढ़ती हुए आबरेज चली गई है 51.77 की बहुत इंदा अबरेज होते हुए बालर आएगे न क्या पैट्स पर आथा अब अगें दा फ्लिक कर दिया सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा 98 टीम पाकिसान का दो विगर के नुकसान पे और इसी बीच 911 दोस्त 9-11 दोस्त अरे-अरे गल्त नीं बोलते हैं वो ना हो के YouTube वाले आखर मुझे पखल नहीं यह क्या बोल रहा है यह तो दोस्त आपको बता दूँगे हैं पर 911 दोस्ते हैं वीडियो पर लाइक कर चुके हैं इसी बीच बावराजम कायक और मुझा शॉर्ट इसकिन को खेल दिया लोंग उनकी जाने ब्रान आउट होने का खतरा था लेकिन मना किया कि पारे लीच साल आपको इस चीज की दे दी कि जिमभावे नहीं जीता था उनको दस फइंट मिले इस चीज के उनको पांच पांच पॉइंट नहीं मिले कि वो चोटी टीमरा ला आजिडितिम को 20 दो मैचेस को जीतने के तो यही सूर्सरे हाल होती है इंटरनेस्ट कर कर की रूल जार रूल पैट्स पर आते हुई गेंड इस गिन को खेल या है लॉन की जाने बार सिंगल आएगी इस मैच के बाद बाबर आजम चले जाएंगे नंबर वन पर टी-20 बैट्समें बंकर जो है वो नंबर वन पर चले जाएंगे बाबर आजम तो कोई उनको नहीं जो ह बाबर आजम के जिन्होंने बैकफूट पराते हुए इस गिन को कट कर दिया कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेयर के बास के वो इस गिन को रोकेंगे और गेंड जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर चौके के लिए एक सोचार होते हुए टीम पाकसान का स्कोर दो विगट के नुक्साम पर यहां अपने अवर के लिगें लेकर एक तबाप फिर बॉल अपता यार और मैं कीट जो है वो दो सोट होने वाली थे हाँ पर महमद अपीज लेकिन अपनी क्रीस के अंदर बापसी करेंगे यूँकि यह जिंबावे के टीम के प्लेयर जो है वो उनको थोड़ा बहुत पता है कि प्लेयर को वर्निंग देनी चाहिए पहले उन्होंने आते ही मैं की डाउट नहीं किया प्लेक कर दिया है लक साथ की जाने सिंगल आगी सिंगल के साथ बरतावर स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब पांच टीम बल्के कह लीजे के स्कोर हो जाएगा 105 पांच विकट की नुक्साम पी जी तो दोस्तो अरताद इसके ने तरिफ पर रंस की जो रूट एंड लट सी वोच रिम इस गूंग तो विन दिस मैच बाबराजम जो है वो मौजूद है इस वागत चॉंसर्ट के स्कोर पर और वो स्ट्राइक का सामना करेंगे तेज खेलना चाहिए बाबराजम को और मेरे हिसाब से अपनी सेंचरी को जो है वो सोचना चाहिए 320 मैचस के अंदर उनकी ये सेंचरी जो हो जाना चाहिए और इसी बेच 920 दोस्तों वीडियो को लाइक करते हुए बदबश शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक है चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अब सिकंदर रदाबट को गेनबादी करने के लिए लाइगा है देखना होगा कि सिकंदर रदाबट की जानिब से किसकिसम की बैटिंग की जाती है तो भैस Сिर्वे-Lanka की टीम जो है वो वर्ल्ड चैंपियन है वेस्टर इएाः वेस्टर इस की टीम दो दफ़ा जो है वो डाफा जब वर्ल्ड चैंपियन है और जिंबावे की टीम के खिलाफ भाबराजब ने एक दफ़ा सैंच्री बना रखी है मेरा आपके साथ बोलना इतना बनता नहीं है क्योंकि मैं कमेंटेटर हूँ तो इसलिए है मैं आपके साथ इतना दमाग नहीं खपाऊंगा और भाई वो हैं वो बरते हुए स्तारे हैं 54 की आवरिज है उनकी ODI matches के अंदर Kodra T20 matches के अंदर 52 की आवरिज हैं आपके कहने से ना कहने से उनको कोई फरक नहीं पढ़ने वाला You can only You can only do that kind of a stuff in live chat, nothing else आपके कहने से किसी को कोई फरक नहीं पढ़ेगा 106 होतेवे score 2 wicket के नुखसान पे तो आप अपना दिल हलका कर द लीजिए बाबर आजम के खिलाब 932 दोस्ट जो मैं वीडियो को लाइक कर चुके बहुत शुक्रिए आपका वीडियो को लाइक है इंचानल का सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अब एक सोचे होते हो इसको दो विकट के निक साम पे बार आशारी आई गवर के बाद बाब फिर वो ही आजाती है कि वेस्ट अडीज चाहे किस पोजीशन पर भी हो लेकिन है तो इंटरनेशनल टीम ना पॉइंट्स तो बराबर ही मिलेगे न आपको जी तेंग उनके खिलाब तो पॉइंट्स तो आपको बराबर ही मिलेगे ना एसी बीच ये स्केन को ड्राइब कर दिया है एक्स रागावर की जाने सिंगल आएगी स्केन के उपर और रहा सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर 172 विकट के नुक्साम पे जो मान खान हमार साथ मोजो ने बहुत बहुत शुक्रिया आपका सेव समूर भाई ने हमिजवाइन कर रख्या बहुत शुक्रिया आपका जी बिल्कुल क्रिकेट निउस जो हैं बोलते हुए कि मैं इंगलेश अच्छी नहीं बोल पाता ठीक हो गया और कुछ अगर आप बोल ही नहीं पाएंगा ठीक हो गया गलत बोल रहा हूं कोई बात नहीं कोई दिन आएगा ना जब बच्छी भी बोलूँगा इसकिन को स्लाग स्विप करना चाहते हैं बेट विगट की जाने मुहमाद अफीस लेकिन रहेंगे नाकाम सिंगल आएगी सिंगल के साथ बढ़ता सिंग भाई अर्क मुझे क्यों पड़ेगा मैं तो अपना काम कर रहा हूं मैं अपना काम करता रहूंगा लेकिन आप जो है वो अपना इसी किसम की बात ही करेंगे और इसी बेच बाबाराजम जो है वो आउट हो सकते थे लेकिन कैच को ड्रॉप करते हुए मुजारबानी बड़ा शॉट के ना चाहते थे बाबराजम लेकिन बले का सप्लाइस लिया और गेंड जाएगी लॉंग आफ की पॉजिशन पर फिल्टर हेंगे मौजूद करेंगे स्कीन को फिल्ड एंड एक बड़ा चांस जो हो दोस्तों बन सकता था यहां पर टीम जिंबाबी के पर जो मान अखान भाई हमार साथ मुझे दें वल्कम टो दिस लाइश्विम बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी साथ आने के लिए तो गाइस अगर हम देख लेते हैं पर पाकस्तान के टीम को तो पाकस्तान के कापतान बाबाराजम के अवरिज बढ़ते हुए 52.06 की होचकी है कमाल अंदा से आवरेज बढ़ते हुए इस मैच के शुरू होने से पहले इनके आवरेज 49.76 की थी लेकिन अब जो है वो दोस्तों आवरेज बढ़ते हुए इनकी सबसे बेहतरीन आवरेज होचकी है आज कल के जो भी प्लेयर खेर रही है इनके जिन्होंने लंबी क्रिकट खेर रखी है 1000 से उपर रंज बना रखी है उन तमाम के तमाम प्लेयर में से बेहतरीन आवरेज होते हुए बाबर आजम की जहांपर अब 111 रहेगा बाबर आजम का स्कोर दोवे पाकिस्दान का स्कोर दो विकट की नुकस्तान पर 13 वर्स के बाद देखने वाली बात ये होगी के 50 बनाएंगे ये प्लेयर या नहीं मुश्किल लग रहा है के 50 बनाएंगे लेकिन फिर भी क्रिकेट है गाई और क्रिकेट के अंदर कुछ भी हो जाएगा पैट्स पर आते विगें इस गेंगें को खेल दिया है वापिस बहुत अखी जाने बे का डाट डिलेवरी डाट डिलेवरी के बाद रहेगा स्कोर 111 दो विकट के नुकस्तान पर क्रिकेट न्यूज भाई बहुत बहुत शूकरी आपका हाऊसला अवजाई करने के लिए अमान सिंग भाई पॉइंट इस दाट के तमाम के तमाम टीम्स बराबर हैं जो क्रिकेट खेल रही है आजकल पॉइंट के ताद बराबर हैं आपकी रंडेर बड़ती है आपको फर्क नहीं पढ़ता कि कोई टीम कैसी है तो फिर इस दिसकस करने का पॉइंट ही निबनता कि किस प्लेयर ने किस टीम्स के खिलाब कैसा खिला हुआ हाँ अगर कोई प्लेयर अच्छा परफॉर्म करता है बड़ी टीम के खिलाफ तो फिर यकिनी तोर पर कह लीजिए कि उसकी कदरों कीमत मजीद ज्यादा बढ़ती है लेकिन अगर आप किसी वे टीम के खिलाफ सेंचरी 50 स्कोर करते हैं तो भाई मेरे आपकी रैंकिंग बहतर होती है चाहे वो अस्ट्रेलिया के टीम हो चाहे वो ज किसी टीम के खिलाफ बाबराजम ऐसा कर रहे है और इसी बेच मुहम्मध हफीज लगाएंगे चौका एक्स्ट्रा कवर की जानेब इस गेन को ड्राइब कर दिया खुबसूरत शॉट और इन दोनों प्लेयर्स के दिरमें चती स्कीनों के उपर त्रिपन रंस की जो है वेक लाजवाब और बेहतरीन किसम की जो है वो पार्टनर्शिम में करते हुए ताबर तोर्ड और कमाल क्रिकट खेलते हुए दोनों प्लेयर्स जहां अगली गेन दपाट्स वारादे विगेन दिस गिन को फ्लिक कर दिया है लेक्साट की जानेव सिंगलाईगी स्कीन के उपर सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा 111 तीम पाकस्दान का दो विगेट का नुक सामपी थैंक यू सो मच गाइस ऑफर सिंग हेर क्या बात है साइद भाज हैदर यी तो दस्ते 116 होते हुए स्कोर दो विगेट का नुक सामपी इस सारू की अगेन दपार्स वारादे हुए इनको फ्लिक कर दिया है मिड विगेट की जाने सिंगल आएगी और सिंगल के चलते हुए 117 रहेगा टीम पाकस्दान का स्कोर दो विगेट का नुक सामपी और अब सिचुएशन ये है कि आप तमान दोस्तों ने बताना है पाकस्दान के टीम साथ विक्टो से जीतेगी या और फिर आठ विक्टो से जीत सकती है पाकस्दान के टीम इस मैंच को क्योंकि अब सिरफ और सिरुफट बालिस बदें की जो जाएंगे जी हां गाइस तीन आउट जो हो भी सकते हैं जिंबावे के टीम को विकट को लेना होगा मजी बली भाई हमार साथ मोजुद हैं वल्कम टुदिस लाइश्रीम बहुत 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 शोक्रिया आपका भी साथ रहने के लिए एक रन से पाकिस्तान की टीम हारी की ऐसा गया ना क्रिकेट न्यूज का तो भाई मेरे देख लेती हैं हम जो है वो कुछ नहीं बोलेंगे अंजी अंजी सेद भाज है दर बाई बाई बदश्योक्रिया आपका सिकंदर की गेंद ड्राइट की आहा है स्केंड को एक्स्ट्रा कवर की जाने मिडल आफ ता बैट एक और अंदा शॉर्ट सिंगल आएगी स्केंड के ओपर राहुल दास बोलत पूछते हुए कि सेकंड टी ट्वंटी मैच की डेट क्या है तो बाई मेरे आपको बता जूँ 17 बलके 14.1 आवर के बाद मुहम्मद हफीज 21 पर मौझूद है जो कि इस अबर के रिगें का सामना करेंगे बाबर राजम 69 पर मौझूद है जहां इस अबर के रिगेंद यॉर के लेंच अगें इस गिन को डिफरेंट कर दिया है वह आप इस बॉलर की जाने वनादर डॉट और डॉट डिफरेंगे चलते हुए स्कोर हो जाएगा एक 108 राटीम पाकस्तान का दुबिकर के लिफरेंगे वीडियो के ऊपर हमने लाइक करने है वाला कितने हजार लाइक्स करने है और अभी 55 लाइक्स की जरूर थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक और पाकस्तानी बार रहा है एक और चक्का जो हो मिलते हुए गाईस अमान सिंग आपके कहने से कोई फरक नहीं पड़ रहा किसी को बोलते रहिए लाइफ चैट के लिफ जब तक आप गलत नहीं बोलेंगे आपको जो हो नहीं रोकेगा कोई लेकिन जब भी आप गलत बोलेंग आप जो है वो जान सकते हैं यहां शॉट पीछे गेन फुल कर दिया इस गेन को लेक्सार के जाने बेक और अंदा शॉट सिंगल आएगी इस गेन के उपर मुहम्मद हफीज के बले से और सिंगल के साल बरताव स्कूर हो जाएगा अब इस मैच के अंदर 125 चीम पाकिसान का दो विगट के नुक साम पे 14.4 अवर के बाद मुहम्मद हफीज is बैटिंग उन 28 बाबराजम इस बैटिंग उन 69 एक बहुत इमदा पार्टन्शिप लगते हो इन दोनों प्रेर्स के दरमेयान बाबराजम ने किया है इस गेन को स्वीप और गेन जाएगी एक और चौके के इतनी बाला बावन से उपर के आवरीज होते हुए ग्रेट बैटिंग एंड ग्रेट बाइग प्लेयर नंबर बन पर जाते हुए टी ट्वटी मैंचेस के इंदर बाबराजम जो के नंबर दो पर मौझूद है और डेवर्ड मिलॉन को क्रास करते हुए नंबर बन पर चले सिंगल के बड़ते हुए स्कोर हो जाएगा पाक्सान की डिंग का 122 वेकर के नुकसां पे 32 गिने और 32 रंस की जरूर थे बलके कह लिए यहां पर चौका लगा था और अब 30 गिनों के उपर 27 रंस की जरूर थे वाव यह तो दोस्तो 137 स्कोर 2 वेकर के नुकसां पे बलके 137 स्कोर 2 वेकर के नुकसां पे एंड अन्नादर कुछी अवर्स का खेल जाओ गाईज यहां पर मजीद बाकी है और अब जो है वो दोस्तो आखरी पांच अवर्स के अंदर 30 गिनों के बड़ सताइस रंस की जरूरत है बाबराजम में वजूद हैं 74 के स्कोर पर सैंसरी इनकी नहीं होगी लेकिन यह है कि नॉट आउट रहना होगा इनको नॉट आउट रहेंगे तो यह इनके लिए एक बड़ी चीज हो जाएगी क्योंके इनका कॉंफिडेंस जो है मजीद बढ़ेगा इंडाई शिसारो जो है वो चार्ट पर माँजूद है और इसी बेच साड़े 900 दोस्त जो है वीडियो को लाइक करते हुए और सिंगल और सिंगल के चलते हुए जाएंगे वो पिजत्तर के स्कोर पर और अब पाकिस्तान की टीम को 39 गयनों के ओपर 26 रंस के मजीद जरो रहत है बहुत बहुत शोक्रिया आपका फाहीम सेयद भाई जान से अलीम डार इसकेन के ओपर वाइड बॉल का इशारा देंगे और वाइड बॉल के चलते हुए स्कोर रहेगा यहां पर 132 स्कीम पाकिस्तान का दो विकट के नुक साम पर 15 शर्या एक अवर का खेलब तक मुखबन होच का है मुहम्मद हफीज 28 पर महलूद ही और वो करेंगे सवर के इलिगेन का सामना असनल सारी भाई आपका भी बदबश्यों किया आईजा अजीजी या जैनब भाई आपका भी बदबश्यों किया जहां पर अब्दर राउफ भाई भी हमार साथ मुझेद है पाकिसान का दो इक सब्सक्राइब कर दिया है कबर और पॉइंट की जानेब अनुदर डिलिवरी और डिलिवरी के चलते हुए स्कोर एंगा 132 पाकिसान का दो विकर किन किसाम पिए दोस्तों सीरीज जो है वो रीजे कि एक स्विर से आगे चली जाएगि यानि कि जो बट्क की जिते हैं वो यसि इस स्फषर के बरतरी अपने नाम कर लेगी डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा 132 पाकिसान का दो विकर्ट के नुक्रसाम पी 15 शरीय ती नुमर्स का खेल जहाब अब तक मुकमल हो चुका है एवी में पीड़ीवी स्पोर्स के उपर ये मैच आ रहा है अंगरेज सिंग भाई बहुत शुक्रिया वैसे आपका साथ आने के लिए और अब वेडियो के उपर लाइक्स होने में 23 की बलके 21 की मजीज जरूरत है हजार का टार्गेट अचीफ होने में पार्ट पर आथे हुए गेंग को फ्लिक कर दिया है लेक्सार के जानेब सिंगल आएगी सिंगल के उपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा एक्स तो तैंट इस दो विकर को नुक्सांपी कल को दो मैच्चेश खेले जाएगे पाकिसान वर्सिज जिंबावे दिल्ली वर्सिज हैदरबाद पर सो को कोई भी मैच नहीं होगा ना एपिल का ना पाकिसान का और उसके बाद 10 तारीख को पाकिसान और जिंबावे का मैच 10 तारीख को जो है वो मुंबई वर्सिज कल को जो भी टीम जीतेगे उनका मैच खेला जाएगा और उसके बाद 14 तारीख को PSL के 2 play-off matches खेले जाएंगे 15 तारीख को PSL का 1 play-off match खेला जाएगा जबके final match जो है वो PSL का 17 तारीख को खेला जाएगा पार्स पर आते हुई गेन को फ्लिक कर दिया है LXR के जानिब सिंगल आएगी स्केन को पर रॉडर दूस्ट्रे रॉन के लिए वापिस आते हुए बाबराजम उम्दा और बेहतरीन रॉनिंग बटनों मेगेट्स 133 रहेगा स्कोर दो विकर के नुक सामपी कप्तानी इनिंग्स खेलते हुए यहाँ पर बाबराजम क्या ही बात है प्रूव करते हुए कि यहाँ पर नमबर वन ये T20 के प्लेयर ही यहाँ इसकेन को फ्लिक कर दिया था लेक साट की जानिब दो रॉन्स दिये और अब 133 रहेगा स्कोर दो विकर के नुक सामपी इसकेन को स्मेश कर दिया है एक श्रा कवर की जानिब स्वीपर कवर की पॉजिशन पर फिल्टर हेंगे माजूद करेंगे इसकेन को फिर सिंगल आएगे स्केन के अपर और सिंगल की चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैश के अंदर अब 133 पाकिस्तान का दू विकर के नुकस्तान पर 15 शरीय चारों के बाद 26 गेने और 24 रंस की बलके कह लीजिए कि 25 गेने और 22 रंस की जहाँ मजीश जरूरो थे बाबराजम 77 पर मौजूद मौम्मध हफीज 29 पर मौजूद ब्लेसिंग मुजरबबानी जो है वो अब तीन अवर्स करवा चुक है इस मैश कंदर एक अच्छी क्रिगट खेलते हुए टीम जिंबाभवे वाले जिन्होंने फर्स्ट फॉब तो इस मैश के अंदर अच्छे रंस को बनाया लाइक आप कह सकते हैं कि जिंबाभवे के टी चेस तो कर लेगी 24 के नेक किस रंस की रोड थे यहां आपने अवल खेली गेन लेकर बॉलर जो है वो गाइस रही गया तया यार 136 रहते हो टीम पाकिस्तान का स्कोर दो वेकर कुनिक सामते 16 अवर्स का खेल जह अब अब तक मुकमल हो चुका है बाबर आजम इस बाटिंग उन 78 जो इस तवर के लिगेन का सामना करेंगे चितारा की एगें दो वेकर दो वेकर आते बिगेन इसकेन को खेलिया लॉंग उन की जानिब सिंगल आए की स्केन के उपर अर रहा सिंगल के जलते हुए स्कोर रहेगा 136,37 दो वेकर की नुकसान पी अजी बिट्टू क्रिकट भाई ऐसा ही है 137 रहते वो टीम बाकसान का स्कोर दो वेकर की नुकसान पी मुहम्मद हफीस करेंगे इस सबर के लिगेन का सामना जो माजोधिया 29 की स्कोर पर रहा रहा रहने 28 स्केनों का सामना करका जाहां बॉल रहेंगे तैयार दोना शुक्या थेज़ हुए अमपार को प्रोस का अगेन का चीतारा का अगेन दो विगेट विगेट अथा बाई स्केन को खेल दिया है लॉंगन की जाने बर सिंगल के साथ बरतावा स्कोर होईगा इस मैच के अंदर 137 का दो विगेट की नुकसान पी पाकस्तान नीड अनदर 19 रंस विन दिस मैच इन 22 डिलिबरेज जच चीतारा इस बैटिंग बॉलिंग प्रेटी नाइस लिन दिस मैच लेकिन अभी तक को जो है वो कोई भी विगेट नहीं मिली चीतारा को क्योंकि बाबराजम जो है इस स्ट्राइक पर मौझूद ही है जो करेंगी सबर के लिगे इनका सामना बॉलर रहेंगा तयार दरना शू क्या तेज हुए अमपार को क्रोस के अगेन क्या लेक्षम परादाव अगेन इस के इन को खेल दिया है मिड विकेट की जानेब एक रना आएगा इस के इन के उपर और दूस्ट्रों के लिए दोनों प्लेव रापिस आएंगे बाबराजम जाते हुए सेवन्टीज में कमाल क्रिकेट खेलते हुए इस मैच के अंदर और अपनी अबरिज को खुब बढ़ाते हुए बाबराजम जिन्होंने तीन के अवरिज जो है वो लगबग बढ़ा ली है इस मैच के अंदर और अच्छी क्रिकेट जो है वो दोस्तों चलते हुए बाबराजम के बली से जहां पर रब सिच्वेशन कुछ यूँ है कि 130 होते हुए स्कोर दो वेकर किनुक साम पे 138 रहते वो टीम पाकिसान का स्कोर दो वेकर किनुक साम पे 16.2 वर्स के बाद जहां अपने अवर के रिगेन लेकर बॉलर तयार आस्रों के बाद जाता वगेन इस किन को स्कोर कर दिया है कवरोड पॉंट की जाने सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा यहां पर 142 वेकर किनुक साम पे 16.4 वर के बाद संदीप शर्मा आया मैं कमेंटेटर सो दैस्ट वाइए विल नॉट आंसर यूर डाट कांड आफ पजूल किसम के बाद से लाट इट गो ब्रो तो मैं नहीं चाहता कि मेरी वज़ा से किसी की दिल जारी हो तो भाई मेरे यह यह मेरी जुह हो नेचर में नहीं है बाकि यह है कि अगर मेरे कलकों दोस्त मौझूद होगे तो आपको जो है वो कह लीजिए कि जरूर इसके जवाब देंगे लाजमी तोर पर देंगे लाइव चाट के अंदर क्योंकि मैं जो हुए एक रिजेंटेटर हूँ यानि के तमाम दोस्तों के सामने बात कर रहा हूँ वेक हदा के उपर दोस्त मौझूद है मैं 1-1 आपके साथ बात नहीं कर रहा है इस सिंगल के लिए खेलेंगे बाबर आजम और 82 पर जाते हुए 82 पर जाते हुए बाबर आजम चबवन गे नोकियों पर अमनिस के ने 15 रंस के जड़ूरत है मुहमद अफीज नौन स्वाइकर रंड पर मौझूद बाबर आजम 82 पर मौझूद है प्रेक्टिंग सवाल है तो मेरा भी आपकी आपसे जो है वो सवाल होगा लेकिन अभी नहीं अभी मुझे जो है वो मैच को कवर करने दें क्यूद के यहां पर एक अच्छा मैच चल रहा है इन दोनों टीम्स के बीच इसी बीच हावा में खेला इस गेन को और बाबर आजम हो जाएंगे आउट जी हां दोस्तों बड़ा शॉर्ट खेलां चाहते थे मिडविगट की जानिब लेकिन गेंद उनके बले का आउटसाइड एच लेने के बाद जाएगी सिधा फिल्डर के पास जो मौझूद थे जो मौझूद थे मिडविगट की जानिब करेंगी स्किन को फिल्ड और इसी के साथ हजार दोस्तों का वीडियो को लाइक कर तुम्हें बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का वीडियो को लाइक और चैनल को जानिब सब्सक्राइब करने के लिए थैंक्यू सो मच गाईज आप तमाम दोस्तों का सिंगल कह दीजे के दि जुड़ू, लाइक गेमप्ले की वीडियो कर लेंगे हम लाइव अगर मेरा दिल किया थो, वस्वीडियो के अंदर हम गेम खेल लेंगे कल के मैच की, और हारी लाल सर, हां जी हां जी बिलकुल, मेरा जो है वो ये काम ही नहीं है, क्योंकि एक बंदे को मैं रिप्लाइ नहीं ह कर रहा, मैं सबके साथ इंट्राक कर रहा हूं, so that's why I will not say anything related to that kind of questions here, जी तो दोस्तों, आब जो है वो सिच्वेशन कुछ यू है, क्या थारा गेने, 15 ग्रंस की मजीद जरूर थैटीम पाक्स्तान को ये मैच, क्या लिजे के विन करने के लिए महमध अफिजा कर तीस पर मौ का दूसरा मैच है और रन को हो, कम से कम ये करना होगा कि इस मैच को जो है वो फिनिश करना होगा, इस मैच को जो है वो फिनिश करना होगा इनको, and let's see कि वो इस मैच को जो है वो यहां पर फिनिश कर पाएंगी या नहीं, so guys score रहते हो 143 विकेट के नुकसान पर 18 गेने, 15 और रन की जो है वो मजीद जरूरत है, हसी भाई बढ़ाशो कर यह आपका, मजीब अली बढ़ाशो कर यह आपका, अली गेन दासन के बाह जाते होगें दौर सिंगल आई यह सिंगल के साथ बरता हुआ सक और हो जाएगा, यहां पर 112 पाकिसान का थीन बिकेट के नुकसान पुष्दिल शाह इस ए यंग प्लियर और लेट सी विल एबल तो फिनिश दिस मैच और नॉट नागरावा इस बॉल प्रेटी निसली एकन बॉन मुकेटर और गिवन अबे 27 रंस इन दिस मैच यह तो होगा इस बगत कौन सा पीपर है लेजंड गीमर्ज आपका बॉलर रहेंगे तयार रहा नागरावा की गेन दपल कर दिया इसकेन को मिट विकट की जानिव सिंगल आएगी सिंगल के साथ जो है बुबरता हुआ स्कूर्ट हो जाएगे इस मैच के अंदर अब 143 विकट के नुकसां जाहीर सयाल भाई जो है हमार साथ मोजद हैं वल्कम तो इस लाइश्रीम है दोस्तों हाइस्ट स्ट्राइक रेट इन नैशनल ट्वंटी कप खुश्दिल शाह का स्ट्राइक रेट 177 का रहा आजम का स्ट्राइक 179 का रहा और बहुत इम्दा बैटिंग के यह आजम खान की जान सी जो के मौहिंद खान की बेटी है और चक्का लगाएंगे बलके चौका लगाएंगे इसी बेच खुश्दिल शाह जिन्होंने पुल कर दिया स्किन को मिड़ विकट की जानी बैंड गेंड जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चाह के के लिए वाट लवली हिट बाइ ये कौन सा पेपर होता है अंजी विन्याक बाई मुझे नहीं आती और कुछ बाई जो कुछ बोलना चाहिए आप बोल सकते हैं बिट्टू क्रिकेट बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका ठीक हो गया जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका होस्लावजाई करने के लिए जो भी दोस्त मौझूद है दिल से शुक्रिया जो भी होस्लावजाई कर रही है और आपकी स्पोर्ट का बहुत शुक्रिया चैनल को सब्स्क्राइब और वीडियो का लाई करने का बहुत शुक्रिया बादर तयार यॉर्क अलैंट के इनको स्मेश कर दिया मिड़ विकट क पबजी गेमर हां जी हां जी बोलिए और इस वगत 1043 के बलके 60 के क्रीब दोस्त मौझूद हैं बहुत शुक्रिया आपका अंग्रेश सिंग भाई बोलते हुए कि आपका चैनल टीवी में नहीं चल आरे भाई बस कर दीजे यह यूटीब है और यूटीब के उपर कुछ ऐ वाया करूँ आपके साथ तो कि यार दो बंदे जब वो हो जाए तो इजी रहता है कुमेंटरी करना इसी बीच इसके उनको स्मैश कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जाने बेका और चौका मिलेगा और मुहमध हफीज चले जाएंगे 35 के स्कोर पार रहा ब्रिलियंट पीस ओ बैटिंग बाइ मुहमध हफीज जिन होने इसकेन को हावा हमें खेला मिड़ाफ के फिल्डर के सर के उपर से जाएगी ये इंदेका और चाह की के लिए आई मीन मंडे को पेपर है मेरा जी ठीक हो गया मैं समझ गया लेडिंग लेजंड गीमर्स एक हजार बतीस के गरीब दोस्यों हमार साथ मों जोने हैं वल्कम इंट इस लाइश्ट्रीम 147 रहते हो डीम भाक्स्तान का स्कोर तीन मिगट के नुकसान पी आजी हाँजी संदीब सिंग जैसे आपको याद होगा न इस साल के अंदर हुई थी एक और टीम हुई थी निउजिलैंड के अंदर जाकर अश्टेक वाइश्ट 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 निउजिफाराथ ही विगें को फिल्ग कर दिया है लक्साग कि जाने सिंगल आईगी सिंक पर और सिंगल के साथ बरतावर्स कर रहीगा यहां पर आपढ़े सबावन पीम लिगेट के नुकसान पी और आप इस मेंच के बार आगे ने पांच रंस्की जरूरत है परीद हमद भाई बहुत शुक्रिया आपका दिल से शुक्रिया दीपक कुमार भाई हमार साथ महजूद है वल्कम तो दिस लाइश्ट्रीम 152 रहेगा टीम पाकिसान का स्कोर 3 मिटेश्ट के निकसान पर जहां पर मुहमत हफीज जो है वो 35 पर माजूद है और अब जो है वो कह लिजुए कि कोश्दिल शाह नौन पर माजूद मौहमत हफीज जो है में रहे है假 pass न ने जो है वो इससे पहले सीरी सिरी टीटी टीटिटी इसीरीस लाइक इसेम आपर हराय तो कि यहाँ पांच सीफट से मुझे याद यहाँ है ऑसीरिस तो पाकस्तान नीमails तो न्यूजिलैंड को T20 मैचेस के अंदर 2-1 से, 3 T20 मैचेस के सीरिस, तो भाई ये मेरे ऐसा ही है, बाहर जाकर न्यूजिलैंड के अंदर जाकर एक्षिन टीम्स के लिए जितना इतना असान नहीं होता, पैट्स पारादी हुगे इन को फ्लिक कर दिया है, फाइनल लेकी जा चौकी के लिए, चौका मिलेगा इस गिन के उपर और चौकी के चलती हुए स्कोर हो जाएगा, इस मैच के अंदर 152 बिकर के नुक्रसान पे तालिया होनी चाहिए, टीम पाक्सान के लिए जिन होने अपनी 150 रंस को मकमल कर दिया है, ओ खुदाया मेरी मजबूरी के, मैं इस वकत बोल रहा हूँ, मैं सबसे इंट्रेक्ट कर रहा हूँ, अदर्वाइस आपके हर बात का मेरे पास जवाब है, तो छोड़िए इस चीज को, अंदर आती हुए गेंद और ये बोल्ट हो जाएंगे मुहम्मध हफीस, मुहम्मध हफीस जो दोस्तों बोल्ट हो जाएंगे जहाँ अंदर आती हुए गेंद को खेलना चाहते थे दर्मैन की जानी लेकिन रहेंगे नाकामर गेंद, अंदर आती हुए गेंद जो है बल्ले का इंसाइड आज चुने के बाद जाका टकराएगी विक्टो से और मुहम्मध हफीस, तो डे दिसपॉंटेड देखाई देत जानी हुए क्योंकि वो इस गेंद के उपर बिना रिस्क लिए हुए सिंगल लेना चाहते थे और मैच को फिनिश करना चाहते थे लेकिन ये गेंद पड़ी और गुड्लेंग की गेंद जो है वो इन स्विंग हुए इन स्विंग होने के बाद गेंद बल्ले के इंसाइड लेने के बाद जाएगी विक्टो में और इस तरह मुहमद अफीज शप्तिस रंस के एक उंदा इनिंग्स खेल कर आउट हो जाएंगे सीनियर प्लेयर जो है वो दोस्तों अच्छा खेलते हुए सीनियर प्लेयर इन फॉर्म हैं इंग्लैंड के खिलाफ भी इन्होंने बहु हैं स्टीम के अंदर हां जी दोस्तों सीनियर प्लेयर जो हैं वो इस्टीम के यहीं है हां जी हां जी हां जी हां जी हारी लाल सर्थ बिल्कुल खीक बोला आपने हैं और आई विल नॉट दॉट अट एक सचपन रहते वे स्कोर चार बेकट के निकसान पी अठारा अशर यह दोबर का खिल मुकबन हुआ बॉल अफ्ट यार ऑस्टों के बाद जाद अवगे इन इसकिन को डिफ्रेंट कर दिया हैं असाट के ही जाने बेक अडर डिलेवरी मुझे इस त्वेर की बिलकुल समय नहीं है तेट Dos Veaux के अंडर मुखके आपके एंडर महमार रिज्वान की जगाह मेरे हिसाफसे नहीं बनती यह नहीं यह आपने बता दी नहीं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मुखमार रिज्वान जो है वह आप कह सकते हैं कि क्यास में जिसके अंदर अच्छा खेल सकते ही हैं बलके सर्फराज जो है वह दोस्तों इंसे कद्रे बेहतर प्लेयर हैं सवाई इसके के सर्फराज जो है ना उनकी विकट कीपिंग स्किल्स इतनी अच्छी नहीं है लेकिन यह है कि यहां पर जो यह प्लेयर है ना मुहमर विगें लगभा इसके सुरुत में पाकिस्तान की टीम करेगी सिंगल को मुकमल और पहला टी-20 मैच अपने नाम करेगी और रिव्यू लेते हुए टीम जिंबाब्बे कि 3 अमपार के पास जा जाएगा और अब देखना होगा की 3 अमपार के पास जाकर को नहीं समय सकते तो you have no rush to stay here bro यह तो दोस्तों यहां पर अल्ट राइज के मदद से इंसाइज को चेक किया जा रहा है और इंसाइज जो है वो यह गें नहीं होगी और सनाव दोस्तों की हाल चाला वैसे आप तमान दोस्त कहां कहां से हमार साथ मौजूद हैं लाइक किस हित्से से आप नमार साथ मौजूद ही और पाकस्तान की टीम इस पहले 80-20 मैच को जो है वो विन करेगी चीहां गाइस पहले 80-20 मैच को विन करेगी टीम पाकस्तान और इस तरह सीडिस के अंदर एक सिफर की बरतरी को अपने नाम कर लेगी पीम पाक्स्तान आहब रिजबी हमार साथ मंबई से माजो थी लाजन गेबर लाहोर से माजो थी और वेलकम एवरीवन टो दिस लाइब स्ट्रीम इम्पाक्ट आउट साइड ओफ और रिस तरह नोट आउट का डिसीन दिया जाएगा हम पार की जान से और नोट आउट का इटिशारा देते हुए पाक्स्तान की डीम इस मैच को विन कर लेगी है और दोस्तों अब मैं आपके साथ मैं आपके साथ शेयर कर दूँगा इस मैच का मुकमल पॉइंट सेबल और मैच के मुकमल सूर्थ हाल तो जानने के लिए तमाम दोस्तों को हमारे साथ ही रहना चाहिए क्या हुआ इस मैच के अंदर यकीनी तोर पर आप भी जानना चाहते होंगे और मैं भी आपके आपको बतानी के लिए उत्सुक हुए यह ठीक है क्या हिंदी का लफज है उत्सुक है वैसे आई पेल करके मेरी जो है वो कह लीजिए के हिंदी स्किल्स थोड़ी सी इंप्रू वर रहे क्या कह सकते हैं आप समाप तो होता ही है और भी कई की लफज है अगे में चुक्रिया तमामदोस्तों नहीं साथ रहनी के लिए इस राइम के आपके साथ मैं स्कूर कार्ट को शेर करूँ जी हाँ गाइस स्कूर कार्ट की सिचुएशन को जहाँ मैं आपके साथ शेर कर दूँ कि मैच के अंदर क्या हुआ अब जो है वो होच का है मुकमल जहाँ पाकिस्तान के टीम ने इस मैच को विन किया है गाइस और पाकिस्तान के टीम ने इस मैच को छे विकेट से विन कर लिया है और 6 विकट का विन करते हुए पाकिस्तान की टीम सीरिस के अंदर एक सिफट से आगे जा चुकी है और इस विडियो के अंदर आप जान सकेंगे मैच का मुकमल एहवाल तो विडियो के पूरा साथ देखिए आप तमान दोस्ति यानिके हमारे साथ ही मौझूद रहीएगा जहां पर अगर हम बात कर लेती हैं गाइस इस मैच के तो यह मैच रावल पिंडी इंटरनेस्टल क्रिकेटर स्टेडियम से खिला गया जहां पर आज जिमबाबवे के टीम ने इस मैच के टॉस को विन किया और जिमबाबवे के टीम जो है वो टॉस को विन करते हुए इस मैच के अंदर अच्छे अंदास है आगे बढ़ी और उन्होंने 156 रंस का एक फाइटिंग टोटल बना दिया टीम पाकिसान के खिलाफ और पाकिस्तान ने यह टोटल जो है वो कह लीजे के एक अवर और एक गेन पहले हासिल कर लिया जहां थे विकिटर उससे जो है वो पाकिस्तान के कीम काम्याब रही ब्रैंडन टेलर ने 20 रंस बनाए 13 गेनों के उपर 34 की जानिब से लगाए आज के इस मैच के अंदर रही बात चिमूच अबाबा की इन्होंने कोई रंदी बनाया दो गेनों के गजले मदबी रखी तो उन्होंने सत्तर रंस बनाया और तालिस के उपर नौ चौके उनकी जानिब से लगाए गया आज के इसमें अंदर रंड एक चका जो है वो लगाने में काम्याब है इस सिकंदर रदा बटने साथ रंस बनाया पांच गेनों का उन्होंने सामना किया चौका उनकी जानिब से लगाया गया गया और यान वर्डल ने आठ रंस बनाए 15 गेनों के उपर रही बात तक्स अब आपने नाम किया हारिस राओफ ने चार अबर्स में 25 देते हुए दो विकट को अपने नाम किया फाहीम अश्रफ ने चार अबर्स में पार रहा है अगर हम बात कर लेते हैं था आपर के अदर 7 रंस दिये है आज की समयाच के अंदर तो दोस्तों ये हवाल रहा टीम पाकिस्तान की बाइटिंग का और अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिस्तान की बाटिंग की गाईज तो पाकिस्तान की टीम ने 157 रंज बनाए चार विकट के नुकसां पे फख़ड जमान ने 19 रंज बनाए 12 गेनों के उपर 2 चौके और एक नहीं है ICC T20 ranking के अंदर जहां इस मैच के पहले उनकी आवरिज उन्चास की थी दोस्तों और लेकिन इस मैच के बाद उनकी आवरिज बावन की होचकी है कमाल क्रिकेट केलती हुए बाबर आजम और फिर से नंबर वन बैट्समें बनते हुए इस मैच के बाद अगर हम बात का आजा है वो उनकी जानिव से लगाया गया और अगर हम दिख लेती है है दर ली को गाइस तो थोड़ा बहुत टाइम लेना चाहिए क्रीज के उपर वह आते ही बड़ी शोर्स तो खेलती है माना कि यह हम की नेचर है लेकिन क्रिकेट जो हो किसी का भी कह लिए साथी नही पाकिस्तान की जान से और उनको मजीद मौका देना चाहिए वरहल अब देखने है कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर टीम जिंबाबवे की बॉलिंग की तो जिंबाबवे की बॉलिंग जो है वो इस मैंच के अंदर इतनी ख अगर रावा ने जो है वो 37 रंस के वज़ एक विगट को अपने नाम की एंड रही बात सीन विलियम्स की टिंडी चेसारों की टिंटाई चेसारों की और सिकंदर रदा की तो उन्होंने कोई भी विगट जो है वो दोस्त अपने नाम नहीं की सीरीज का पहला मैच जो है जिमबावी के टीम जीती है मैच को गाइस तो जिमबावी के टीम जीते हुए सीरीज के अंदर जो है वो कह लीजे के बराबरी जो है वो हासल कर लेगी बरहल देखना होगा कल को क्या बनता है इस मैच का जहां पर अब पाकस्तान की टीम ने फाइनली इस मैच को 6 विकट से जो है वो गाइज विन कर लिया है यह तो दोस्तों एक बढ़िया मैच एक अच्छा मैच चला इन दोनों टीम्स के भी जहां पाकिस्तान के टीम ने छे विकट से इस मैच को जहां विन कर लिया है अच्छी के रिकट के लिगे टीम पाकिस्तान के जान से आज किस मैच के अंद हेलो यंड ụड़õलकल गाईज डाए पाकिस्तान वर्षेज जिंबाभवे पहला टी-20 मैच अब जो है वो होचका है मुकंमल जहां पाकिस्तान की टीम ने इस मैच को विन किया है गाइज और बाकिस्तान की टीम ने इस मैच को 6 मियोइत से विन कर लिया है और 6 विकट का विन करते हुए पाकिस्तान की टीम सीरिस के अंदर एक सिफर से आगे जा चुकी है और इस विडियो के अंदर आप जान सकेंगे मैच का मुकमल एहवाल तो विडियो के पूरा साथ देखिए आप तमान दोस्ति यानिके हमारे साथ ही मौझूद रहीएगा जहां पर अगर हम बात कर लेती है गाइस इस मैच के तो यह मैच रावल पिंडी इंटरनेस्टल क्रिकेटर स्टेडियम से खिला गया जहां पर आज जिमबाबवे के टीम ने इस मैच के टॉस को विन किया और जिमबाबवे के टीम जो है वो टॉस को विन करते हुए इस मैच के अंदर अच्छे अंदास है आगे बढ़ी और रंधोने 156 बंस का एक फॉइटिंग टोटल बना दिया टीम पाकिसान के खिलाफ और पाकिस्तान ने यह टोटल जो है वो कह लीजे के एक अवर और एक गेन पहले हासिल कर लिया जहां थे विकटर उसे जो है वो पाकिस्तान के कीम काम याब रही ब्रैंडन टेलर ने 20 रंज बनाये 13 गेनों के उपर 34 की जानिब से लगाए आज के इस मैच के अंदर रही बात चिमूच अबाबा की इन्होंने कोई रंदी बनाया दो गेनों के पर सीन विलियम्स ने 25 रंज बनाये 14 के नों के उपर 4 चौके उनकी जानिब से लगाए गे और उस्मान कादिर की गेन पर जो के अपना डेब्यू मैच किर रहे थे वो कह लीजे के बोल्ड हो गे एंड इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं वैसले मदा भी रखी तो उन्हों उन्हें 70 रंज बनाये 48 के नों के उपर 9 चौके उनकी जानिब से लगाए गे आज किस मैस के अंदर एक चका जो हो लगाने में काम्याब है इस सिकंदर रदा बट ने 7 रंज बनाये 5 गेनों का उन्होंने सामना किया एक चौका उनकी जानिब से लगाया गया तो रियान टनॉकि तो पाकिस्तान की जान से मोहमध हसलिया ने आज जो है वह अच्छी गिन बाधी करवाइं चार गारज में 25 रंज में अन्होंने 27 रंज देते हुए दो लिगाट को अपने μέश का जो यह ठीक ऑपने नाम किया जहां पार रहा है अगर हम बात करलेते मोहमध हम रद कि तो उन्हें एक अवर के अंदर साथ रंज दिया है आज कि समयाथ के अंदर तो दोस्तों यह आख वाल रहा टीम पाकिस्तान की बालिंग का और अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिस्तान की बैटिंग की गाइस तो पाकिस्तान की टीम ने 157 रंज बनाए चाफ बिकट के न हम इस मैच के बाद फिर से नंबर वन की पॉजिशन पर चले गई हैं ICC T20 रंकिंग के अंदर जहां इस मैच के पहले उनकी आवरिज उन्चास की थी दोस्तों लेकिन इस मैच के बाद उनकी आवरिज बावन की होचकी है कमाल क्रिकेट केलती हुए बाबर आजम और फिर से वाली इनिंग्स खेली हुए उनने 32 गिनों का सामना की तीन चौक है और एक चक्का आजा है वो उनकी जानिव से लगाया गया और अगर हम दिख लेती है है तो उनको थोड़ा बहुत टाइम लेना चाहिए क्रीज के उपर वो आते ही बड़ी शोर्स को खेलती है माना कि यह अच्छी नहीं हुए पाकिस्तान की जान से और उनको मजीद मौका देना चाहिए बरहल अब देखने है कि उनकी पर्फॉर्मस कैसी रहती है जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर टीम जिंबाभवे की बॉलिंग की तो जिंबाभवे की बॉलिंग जो है वो इस मैं अच्छी में 25 रंज एदे हुए एक विगट के अपने नाम की रिचर्ड नगा रावाने जो है वो 37 रंज के वज एक विगट के अपने नाम की एंड रही बात सिंबियम्स की टिंडी चेसारो की टिंटाई चेसारो की और सिकंदर लाकी तो उन्होंने कोई भी विकेट जो ह अपने नाम नहीं की सीरीज का पहला मैच जो है बब होच का है मुकमल कल को खेला जाएगा सीरीज का दूसरा मैच आठ तारीख संडे वाली दिन दूसरा मैच जो है वो सीरीज का खेला जाएगा आपके ख्याल से कौन से टीम उस मैच को विन करेगी पाकस्तान की टीम याद को क्या बनता है इस मैच का जहाँ पर अब पाकिस्तान की टीम ने फाइनली इस मैच को छे विकट से जो है वो गाइस विन कर लिया है हょलो and welcome guys, आई पाकिस्तान versus Zimbabwe पहला T20 वाउटी मैच, अब जवह और मुकमल जहाँ पाकिस्तान के टीम ने इस मैच को वियन किया है guys और पाकिस्तान के टीम ने इस मैच को 6 विकेट से वियन कर लिया है और 6 विकट का विन करते हुए पाकिस्तान की टीम सीरिस के अंदर एक सिफर से आगे जा चुकी है और इस वीडियो के अंदर आप जान सकेंगे मैच का मुकमल एहवाल तो वीडियो के पूरा साथ देखिए आप तमान दोस्ति यानि के हमारे साथ ही मौझूद रहीएगा जहां पर अगर हम बात कर लेती है गाइस इस मैच के तो यह मैच रावल पिंडी इंटरनेस्टल क्रिकेटर स्टेडियम से खिला गया यहां पर आज जिमबाबवे के टीम ने इस मैच के टॉस को विन किया और जिमबाबवे के टीम जो है वो टॉस को विन करते हुए इस मैच के अंदर अच्छे अंदास है आगे बढ़ी और उन्थ ने 156 रंज का एक फाइटिंग टोटल बना दिया टीम पाकिसान के खिलाफ और पाकिस्तान ने यह टोटल जो है वो कह लीजे के एक अवर और एक गेन पहले हासिल कर लिया जहां छे विकिटर उसे जो है वो पाकिस्तान की कीम काम वियाब रही ब्रेंडन टेलर ने 20 रंज बनाये 13 गेनों के उपर 3 चौकियम की जानिब से लगाए आज के इस मैच के अंदर रही बात चिमूच अवाबा की इन्होंने कोई रंडी बनाया 2 गेनों के उपर सीन विलियम्स ने 25 रंज बनाये 14 गेनों के उपर 4 चौकियम की जानिब से लगाए गे और उस्मान कादिर की गेन पर जो के अपना डेब्यू मैच के रहे थे वो कह लीजे के बोल्ड होगे अगर हम बात कर लेते हैं वैजले मदा वी रखी तो उन्होंने 70 रंज बनाया 48 गेनों के उपर 9 चौकियम की जानिब से लगाए गे अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिसान की बालिंग की तो पाकिसान की जान से मुहमद हसने आज जो है वो अच्छी गेन बादी करवाई अगर हम बात कर लेते हैं मुहमद हफीज की तो उन्हें एक अबर के अंदर साथ रंज दिया है आज किस मैच के अंदर तो दोस्तो यह हमाल रहा टीम पाकिसान की बालिंग का और अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिसान की बाटिंग की गाईस तो पाकिसान की टीम ने 157 रंज बनाए नहीं है आई सी सी टी ट्वंटी रंकिंग के अंदर जहां इस मैच के पहले उनकी आवरिज उन्चास की थी दोस्तों लेकिन इस मैच के बाद उनकी आवरिज बावन की होचकी है कमाल क्रिकेट केलती हुए बाबर आजम और फिर से नंबर वन बैट्समेंट बनते हुए इस मैच के बाद अगर हम बात कर लेते हैं खुश दिल शाकी उन्होंने 5 रंज बना है और अगर हम दिख लेती हैं है दर ली को गाईस तो उनको थोड़ा बहुत टाइम लेना चाहिए क्रीज के उपर वो आते ही बड़ी शोर्स को खेलती है बाना कि यह उनकी नेचर है लेकिन क्रिकेट जो हो किसी का भी कह लीजे के साथ ही नहीं रहता क्रिकेट के अंदर आप का मिन पर अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर टीम जिमबाभवे की बॉलिंग की तो जिमबाभवे की बॉलिंग जो है वह वह मैच के अंदर इतनी खास नहीं हुई जहां पर वेजले में दा वीरा ने एक अवर के अनदर आत रंस दे बेस्सिंग मिजरबानी ने तीन आशर सारो की तिंटाइस वाली दिन वैघार दूसरा मैच آठ तारिए संडे वाले दिन दूसरा मैच स्टारि चेलाद से कौुन शेटिम है उस मैच को विन खरेगी पाकिस्तान के टीम याद रहेैं अगर मैच को विन करेंगी तो वह सीरीज को विन कर लेगी लेकिन अगर जिम्बावी के टीम जीती है मैच को गाइस तो जिम्बावी के टीम जीते हुए सीरीज के अंदर जो है कि लीजे के बराबरी जो है वह हासल कर लेगी अगरहल देखना होगा QUEL को क्या बनता है इस मैच का जहाँ पर पाकस्तान की टीम ने फाइनली इस मैच को छे विकेट से जो है वो गाईज विन कर लिया है Hello and welcome गाईज आई Pakistan versus Zimbabwee पहला T20 मैच अब जो है वो होचका है मुकमल जहां Pakistan की टीम ने इस मैच को विन किया है गाईज और Pakistan की टीम ने इस मैच को 6 विकेट से विन कर लिया है और 6 विकेट को विन करते हुए पाकिस्तान की टीम सीरिस के अंदर एक सिफट से आगे जा चुकी है और इस विडियो के अंदर आप जान सकेंगे मैच का मुकमल एहवाल तो विडियो के पूरा साथ देखिए आप तमान दोस्ति यानिके हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा जहां पर अगर हम बाग कर लेती है इस मैच के तो यह मैच रावल पिंडी इंटरनेस्टल क्रिकेटर स्टेडियम से खिला गया यहां पर आज जिम्बाबवे के टीम ने इस मैच के टॉस को विंद करते हुए इस मैच के अंदर अच्छे अंदास है आगे बढ़ी और रंधने 156 का एक फाइट इंटोटल बना 13 गेनों के उपर 34 की जानिब से लगाए आज के इस मैच के अंदर रही बात चिमूच अबाबा कि इन्होंने कोई रंडी बनाया दो गेनों के उपर सीन विलियम्स ने 25 रंज बनाये 24 के नों के उपर 24 की जानिब से लगाए गे और उस्मान कादिर की गेन पर जो के अपना डेब्यू मैच के रहे थे वो कह लिजे के बोल्ड हो गे एंड इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं वैसले मदा भी रखी तो उन्होंने 70 रंज बनाया 48 गेनों के उपर 9 चौके उनकी जानिब से लगाए गे आज के इस मैच के अंदर रंड एक चका जो है वो लगाने में का चका जो है वो उनके जानिब से लगाया गया गया और इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिसान के बॉलिंग की तो पाकिसान की जान से मुहमद हसने आज जो है वो अच्छी गेन बादी करवाई चार अबर्स में 25 अपने नाम किया हारिस राउफ ने चार अबर्स म किया उस्मान कादिर ने तीन अवर्स में 24 रंज देते हुए एक विकट को जहा है वो दोस्तो अपने नाम किया जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं मुहमद हफीस की तो उने एक अवर के अंदर 7 रंज दिया है आज की स्मयाच के अंदर तो दोस्तो यह आखवाल रहा टीम पाकिस्तान की बॉलिंग का और अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिस्तान की बैटिंग की गाई तो पाकिस्तान की टीम ने 157 रंज बनाए चाब विकट के नुकसाम पर फखर जमान ने 19 रंज बनाए 12 गेनों के उपर 24 और एक चक्का लगाया गया उनकी जान से बाबर मैच के बाद फिर से नंबर वन की पॉजिशन पर चले गई हैं ICC T20 रंकिंग के अंदर जहां इस मैच के पहले उनकी आवरिज उन्चास की थी दोस्तों लेकिन इस मैच के बाद उनकी आवरिज बावन की होचकी है कमाल क्रिकेट केलती हुए बाबर आजम और फिर से नंब 30 गिनों का सामना किया तीन चौक है और एक चक्का आजा है वो उनकी जानिव से लगाया गया और अगर हम दिख लेती है हैदर ली को गाईस तो उनको थोड़ा बहुत टाइम लेना चाहिए क्रीज के उपर वो आते ही बड़ी शोर्स को खेलती है माना कि यह उनकी नेचर है लेकिन क्रिक्ट जो है वो किसी का भी कह लिजे के साथ ही नहीं रहता क्रिक्ट के अंदर आपको अच्छा खेलेंगे तो आपको फल मिलेगा तो हैदर ली को थोड़ा टाइम लेना चाहिए क्रीज के ओपर रफखर जमान ने उननीस रन्स बनाएं मुहमद अफीज ने अच बाबे की बॉलिंग जो है वो इस मैंस के अंदर इतनी खास नहीं हुई जहां पर वेजले में दवीरा ने एक अवर के अंदर आट रंस दे ब्लेसिंग मिजरबानी ने तीन आशर या पांच अवर के अंदर 26 रंस देते हुए दो विगट के अपने नाम क्या चिंडाई चि और सिकंदर रदा की तो उन्होंने कोई भी विगट जो है वो दोस्त अपने नाम नहीं की सीरीज का पहला मैच जो है वो अब होच का मुकमल कल को खेला जाएगा सीरीज का दूसरा मैच आठ तारीख संडे वाली दिन दूसरा मैच जो है वो सीरीज का खेला जाएगा आपक कल को क्या बनता है इस मैच का जहां पर अब पाकिस्तान की टीम ने फाइनली इस मैच को छे विकेट से जो है वो गाईज विन कर लिया है हेलो एंड वलकम गाईज आई पाकिस्तान वर्से जिंबाबवे पहला टी 20 मैच अब जो है वो होच का है मुकमल जहां पाकिस्तान की टीम ने इस मैच को विन किया है गाईज और पाकिस्तान की टीम ने इस मैच को छे विकेट से विन कर लिया है और छे विकेट का विन करते सिफट से आगे जा चुकी है और इस वीडियो के अंदर आप जान सकेंगे मैच का मुकमल एहवाल तो वीडियो के पूरा साथ देखिए आप तमान दोस्ति यानिके हमारे साथ ही मौजूद रहीएगा जहां पर अगर हम बात कर लेती हैं गाइस इस मैच के तो यह मैच रावल पिंडी इंटरनेस्टल क्रिकेटर स्टेडियम से खिला गया यहां पर आज जिंबाबवे के टीम ने इस मैच के टॉस को विन किया और जिंबाबवे के टीम जो है वो टॉस को विन करते हुए इस मैच के अंदर अच्छे अंदास है आगे बढ़ी और रंधोने 156 रंज का एक फाइटिंग टोटल बना दिया टीम पाकिसान के खिलाफ और पाकिस्तान ने यह टोटल जो है वो कह लिजे के एक अवर और एक गेन पहले हासिल कर लिया जहां छे विकटरों से जो है वो पाकिस्तान की कीम काम्याब रही ब्रैंडन टेलर ने 20 रंज बनाए 13 गेनों के उपर 34 की जानिब से लगाए आज के इस मैच के अंदर रही बात चीमुच अबाबा की इन्होंने कोई रंडी बनाया दो गेनों के उपर सीन विल्यम्स ने 25 रंज बनाए 24 के उपर चार चौके उनकी जानिब से लगाए गे और उस्मान कादिर की गेन पर जो के अपना डेब्यू मैच किर रहे थे वो कह लीजे के बोल्ड हो गे एंड इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं वैसले मदा भी रखी तो उन्होंन की जानिब से लगाया गया तो र्यान बॉर्ल ने आच रंज बनाए 15 गिनों के ऊपर रही बात एल्टन चिकम बुरा की तो इन्होंने किस रंज बनाया तिरा गिनों के उपर दो चौके और एक चखका जब उनकी जानिब से लगाया गया गाई जर इसी तरह अगर हम बात कर फाही माश्राइन चार रर्ज में 35 रंस जो हो गाइस देते हुए कोई भी विकाट अपने नाम कि Sarovar कर भाई उफने उन्हें 37 रंस देते हुए श्मान कादीर तीन वर्ज में 24 रंस देते हुए एक विकट को जो है वह… अगर हम बात कर लेते हैं मुहमद हफीस की तो उन्हें एक अबर के अंदर साथ रंज दिया है आज की समयाच के अंदर तो दोस्तो यह अख़ाल रहा टीम पाकिस्तान की बाटिंग की गाई तो पाकिस्तान की टीम ने 157 रंज बनाए चाब विकट के नुकसां पे फकर जमान ने 19 रंज बनाए 12 गेनों के उपर 24 और एक चक्का लगाया गया उनकी जान से बाबर आजम ने 82 रंज बनाए कप्तानी वाली इनिंग्स खेली और लाजवाब क्रिकेट खेली गया आज बाबर आजम की जान से 55 गेनों के उपर 9 चके और एक चक्का लगाया उन्होंने 150 के स कि है कमाल क्रिकेट खेलती हुए बाबर आजम और फिर से नंबर वन बैट्समेंट बनते हुए इस मैज के बाद अगर हम बात कर लेते हैं उन्होंने पांच रंज बना है है अगर हम देख लेती है है अगर हम देख लेती है है थो थोड़ा बहुत टाइम लेना चाहिए माना कि यह उनकी नेचर है लेकिन क्रिकेट किसी का भी कहलेजे के साथ ही नहीं रहता क्रिकेट के अंदर आपको अच्छा खेलेंगे तो आपको फल मिलेगा तो है दर ली को थोड़ा टाइम लेना चाहिए क्रीज के ओपर रफखर जमान ने 19 रंज बनाएं मुहमद देते हैं यहां पर टीम जिंबाभवे की बॉलिंग की तो जिंबाभवे की बॉलिंग जो है वो इस मैंज कंदर इतनी खास नहीं हुई जहां पर वेजले में दवीरा ने कवर के अंदर आट रंज दे ब्लेसिंग मिजरबानी ने तीन आशर या पांच अवर के अंदर 26 रं कोई भी विकेट जो है वो दोस्त अपने नाम नहीं की सीरीज का पहला मैच जो है वो अब होच का है मुकमल कल को खेला जाएगा सीरीज का दूसरा मैच आठ तारीक संडे वाले दिन दूसरा मैच जो है वो सीरीज का खेला जाएगा आपके ख्याल से कौन से टीम उस मैच को विन करेगी पाकिस्तान की टीम याद रहे अगर मैच को विन करेगी तो वो सीरीज को विन कर लेगी लेकिन अगर जिम्बावी के टीम जीती है मैच को गाइस तो जिम्बावी के टीम जीते हुए सीरिज के अंदर जो है वो कह लीजे के बराबरी जो है वो हासल कर लेगी बरहल देखना होगा कल को क्या बन